I guess हम आ चुके हैं लाइव। एक बार आप सब कंफर्म करोगे क्या कि हमारा ऑडियो वीडियो सब कुछ प्रॉपर है क्या? यस, मेरे ख्याल से लाइव तो आ चुके हैं भाई साहब, लाइव दिख रहे हैं। ठीक है, स्क्रीन तुमको दिखेगी एक सेकंड के अंदर। टड़ा, नहीं रुको, टड़ा, अरे नहीं दिख रही है, टड़ा। <laughs> चलो, so good morning everyone, good morning Sanket, Rahul, Tejal, Aarti, Pavitra, Lakhan, Rahul, Shamli, Prasad, hello Rohit, hello Swati, hello Deepika, hello Abdullah, hello Raj, Raj नाम तो सुना होगा सर। चलो, hello Ritika, hello Sonali, hello Divya, hello Divesh. चलो ओके, खुल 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 खुल, अमूल खुल। चलो शुरू करेंगे हीरो लोग? Yes, hello Harsh, hello Anushka, good morning everyone, good morning, good morning, good morning everyone. ठीक है, मैं सेशन कर रहा हूं शुरू। So welcome, welcome, welcome everyone to yet another amazing session on CA Final FinancialReporting, and I hope हमारा audio video video audio audio video video audio audio video video audio is absolutely amazing, right? तो मैं क्या कह रहा था, सुनो तो सही। कल अपन ने बैच की कर दी बढ़िया शुरुआत। आज अपन करने वाले ये एक प्यारा प्यारा मीठा मीठा IND AS, जिसका नाम मैंने क्या रखा है प्यार से, मैंने नहीं रखा है, ठीक है, मैंने नहीं रखा है, सॉरी। <laughs> इसका नाम है IND AS 16 PPE, पे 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 P P E E E E E E, हाँ, P P property plant and equipment. तो अपन ये IND AS आज शुरू करेंगे, ठीक है, मजा आएगा। ये IND AS काफी इंपॉर्टेंट IND AS है भाई, कभी भी ये प्रकट हो सकता है, और ये IND AS अच्छे से करने से आपके आगे के 2 से 3 IND AS शॉर्ट हो जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो करते क्या शुरुआत गाइस, करते शुरुआत। अच्छा मैं बता दूं, मैं जब भी अभी से कोई भी चैप्टर पढ़ाऊंगा तो मैं एक चार्ट बना के लेकर आता हूं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ये चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है अपने को, डेफिनेशन है, रिकग्निशन है, मेजरमेंट है। ये चार्ट का बेटर यूजेज स्टार्टिंग में मजा नहीं आता इसका। जब आप चैप्टर पूरा पढ़ लोगे ना, पूरा पढ़ने के बाद जब रिवाइज वगैरह करोगे तभी काम आता है कि चैप्टर में था क्या, अब उसमें भी क्या क्या इंपॉर्टेंट था वो भी मैं मार्क करके आता हूं, तुम समझ रहे हो। तो वो सब तुम्हारे लिए मैंने करके रखा है। ये चार्ट तुमको बोर्ड नोट्स के अंदर मिल जाएगा। तुम if you wish to copy this in a notebook तो जगह छोड़ दिया करो, क्लास के बाद जब बोर्ड नोट्स डालूंगा तो कॉपी कर लिया करो। अगर कॉपी नहीं भी करोगे, प्रिंट ले लोगे तो भी चल जाएगा इसका, ठीक है। तो ऐसे चैप्टर वाइज जो भी चैप्टर के बोर्ड नोट्स है उसके स्टार्टिंग में आपको चार्ट दिखा दूंगा मैं, ठीक है। चलो तो शुरू करेंगे guys. Are you ready guys? Are you ready guys? Yes, चलो आ, शुरू करते हैं मेरे ख्याल से, वी शुड स्टार्ट। ओके चलो let's start the discussion on Ind AS 16 in 3 2 1 and go. सबसे पहला IND AS 16 नाम है प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट। पहला पॉइंट है डेफिनेशन। अब डेफिनेशन में क्या बोलता है, मेरी बात ध्यान से सुनना। वो बोलता है डेफिनेशन, सबसे पहले किसका डेफिनेशन डिस्कस किया है, we have discuss the definition of PPE. अब ये पीपीई का मतलब क्या होता है पहले वो बताने का ट्राई करता है। तो एक बार डेफिनेशन पे आ जाओ। वो बोलता है these are tangible items, ठीक है। तुमको पता है ना व्हाट इज टेंजिबल इंटेंजिबल, है ना, वो फील कर सकता है ये ऐसा टेंजिबल है, है ना। हेल्ड फॉर यूज मतलब अगर आप इसको यूज करने वाले हो तो ही 16 में आना। क्या करने वाले हो तो यूज करने वाले हो तो ही IND AS 16 में आना, हेल्ड फॉर यूज होना चाहिए। सर बेचने वाले तो कहां जाएंगे? अगर बेचने वाले हो, बेचना आपका बिजनेस है तो इन्वेंट्री में जाएंगे, वो सब बातें बाद में। अभी अपन यूज करने का प्लान कर रहे हैं। कहां यूज करेंगे सर, कहां यूज करेंगे सर? इन प्रोडक्शन और सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज। जैसे अभी मैं आपको गुड्स, मैं आपको सर्विस सप्लाई कर रहा हूं, तो सर्विस सप्लाई करने में क्या यूज कर रहा हूं मैं? आईपैड यूज कर रहा हूं, कंप्यूटर यूज कर रहा हूं, कैमरा यूज कर रहा हूं, बराबर। तो ये मेरे लिए हेल्ड फॉर यूज हो गए सारे PPE, because I am holding it for production और supply of goods and services. यहां मेरे केस में गुड्स नहीं आया, मेरे केस में सर्विस है। कुछ कंपनी के केस में गुड्स भी हो सकता है, ठीक है। Held for use in rental to others. Suppose है ना, मैं एक कार गराज का मालिक हूं, तो मेरा धंधा क्या है, मैं सबको कार रेंट पे देता हूं, ठीक है, मेरा बिजनेस है ये। Held for use in rental to others. जैसे होता है ना, आपने देखा रहेगा बहुत ऐसे टैक्सी ड्राइवर्स जो होते हैं उनकी खुद की टैक्सी नहीं होती है, वो किसी मालिक से लेते हैं टैक्सी डेली बेसिस पे, है ना। तो वो जो ओनर होता है ना मालिक बहुत सारे टैक्सीज का, उसके लिए वो सारी टैक्सीज पीपीई हो गई। क्यों? Held for use in rental to others. उसके अलावा held for use for admin purpose. What is the meaning of admin purpose? Suppose मैंने एक स्टाफ रखा मेरे पास, वो स्टाफ क्या करता है, वो स्टाफ आपका जो एडमिशन है उसका प्रोसेसिंग करता है। तो वो स्टाफ जो पीसी यूज करता है, कंप्यूटर यूज करता है, लैपटॉप यूज करता है, उसको बोलते हैं फॉर एडमिन पर्पस। तुम समझ रहे हो? तो अगर ऐसा कोई भी एसेट प्रोडक्शन सप्लाई में यूज हो रहा है या रेंटल में यूज हो रहा है या फिर एडमिन पर्पस के लिए यूज हो रहा है, तो it is going to be Ind AS 16 PPE. And of course it should be expected to be used for more than one period. देखो कभी भी किसी चीज का use case more than one year होगा तभी तो वो असेट बनेगा ना। सपोज अभी मेरे पास एक मार्कर है, ये मार्कर का अगर use case less than one year है तो ये मेरे लिए प्रिंटिंग स्टेशनरी हो गया, ये असेट नहीं हुआ, ये स्टेशनरी बोल के एक्सपेंस आउट कर देते हैं अपन। लेकिन यही जो एप्पल की पेंसिल है, ये जो एप्पल की पेंसिल है भाई, ये महंगी आती है, समझ रहे हो तुम? तो इसका यूज केस 2 3 4 साल है कम से कम, तो this is expected to be use for more than one year, तो ये असेट हो गया मेरे लिए। तुम समझ रहे हो? एक्सपेंस और असेट में यही फर्क होता है। कोई भी एक्सपेंस का बेनिफिट मिलता है एक साल तक, असेट का बेनिफिट मिलता है मोर देन वन पीरियड। तुम समझ रहे हो क्या? यस सर। तो ये था आपका पीपीई का डेफिनेशन। अच्छा ध्यान रखना, सुबह सुबह जब आते हो तो अटेंशन 100%, ये नहीं कि सर हल्की सी नींद मिल जाती तो मजा आ जाती सर। भाई साहब सुबह मस्त नहा धो के एकदम गरम गरम चाय मुंह पे मार के बैठने का, ठीक है। नींद आ रहा तो गरम चाय ऐसा लेने का, मुंह पे मारने का। हाँ वेरी गुड, चलो ध्यान दो इधर, हो गया पीपीई। अब ये पीपीई का डेफिनेशन था। अब एक और डेफिनेशन डिस्कस्ड है आपके केस में, and that is a definition of bearer plants. That is a definition of bearer plant. अब ये बेरर प्लांट क्या होता है समझने का ट्राई करते हैं, आ जाओ। तो इसके लिए अपन लिखेंगे <coughs> फटाफट से, आ जाओ। What is the meaning of bearer plants? पहले मैं आपको हेडिंग दे देता हूं, बेरर प्लांट्स। नाउ इसका सोर्स कहां से होता है समझाने का ट्राई करता हूं मैं आपको। There is something known as biological assets. There is something known as biological assets. Now what is the meaning of biological assets? ये बायोलॉजिकल एसेट्स एक्चुअली पता है कहां कवर्ड है? ये कवर्ड है IND AS 41 एग्रीकल्चर के अंदर। कहां कवर्ड है? IND AS 41 एग्रीकल्चर के अंदर कवर्ड है, खेती बाड़ी एग्रीकल्चर, ठीक है ना। What is the meaning of biological assets? तो बायोलॉजिकल एसेट्स के अंदर दो चीजें कवर्ड है, एक है लिविंग प्लांट्स और दूसरा है जो अपन सब लोग हैं। सर हम लोग सब लोग हैं, अरे एनिमल्स, अपने घर वालों के लिए अपन तो यही है ना, समझ रहे हो, घर वालों के लिए एनिमल है, रोज गाली खाते हैं। हाँ, तो बायोलॉजिकल एसेट का मतलब क्या है? या तो लिविंग प्लांट्स या फिर एनिमल्स। अगर आपके एग्रीकल्चर में इस, इसमें से कोई भी कुछ है तो उसको हम बायोलॉजिकल एसेट कहते हैं, ठीक है। अब लिविंग प्लांट्स के दो बाइफर्केशन होता है, ठीक है। एक होता है बेरर प्लांट, एक होता है बेरर प्लांट और एक होता है non bearer plant. Non bearer plant. Now what is the meaning of bearer plant? Bearer plant मतलब ऐसा प्लांट होता है जिसका life is more than 1 year, ऐसा समझ लो, आसान भाषा में समझाऊं तो जिसका life is more than 1 year उसको बोलते हैं बेरर प्लांट। सर एग्जांपल दो, अरे तुम मुझे दो ना कोई ऐसा एग्जांपल, कोई ऐसा एग्जांपल जिसका लाइफ मोर देन 1 ईयर है, ऐसा plant. Very good, mango tree. अरे आ गया आम का मौसम, हाँ रसिया नहीं, ठीक है सुन लो, एग्जाम्पल मैंगो ट्री। तो स्टैंडर्ड बोलता है अगर ऐसा कोई भी प्लांट है जिसका लाइफ मोर देन 1 ईयर है तो ये प्लांट को हम बोलेंगे बेरर प्लांट। और ये बेरर प्लांट कहाँ कवर्ड रहेगा? ये IND AS 16 में कवर हो जाएगा, है ना। कोकोनट ट्री भी हो सकता है, good good answer, coconut tree हो सकता है। बाकी तुम अभी पूरा सब्जी मंडी मत खुल के बैठना, एलोवेरा ये वो सब सब खुल के बैठोगे अभी। एनीवेज तुम समझ गए ना, ठीक है। तो मैंगो ट्री को बोलते हैं बेरर प्लांट। तो ये अब ये IND AS 16 में क्यों कवर्ड है? Why is this covered in Ind AS 16? समझने का ट्राई करते हैं। जैसे किसी भी कंपनी के लिए एक मशीन होती है, सपोज फॉर एग्जांपल एक कंपनी है जो मार्कर बनाती है, तो उसके लिए जो मार्कर बनाने वाली मशीन है वो क्या हो जाएगी? वो मार्कर बनाने वाली मशीन उसके लिए पीपीई हो जाती है। सिमिलरली फार्मर के लिए ये जो मैंगो ट्री है ये एक मशीन की तरह ही है। क्यों? हमको नॉर्मली मशीन से क्या मिलता है? आउटपुट मिलता है। तो मैं बोलूं फार्मर को भी तो मैंगो ट्री से हर साल मैंगोज मिल रहा है ना, फार्मर को भी हर साल मैंगो ट्री से क्या मिल रहा है? मैंगोस। तो जैसे किसी नॉर्मल कंपनी के लिए मशीन से प्रोडक्शन करने के बाद उनको आउटपुट मिलता है, वैसे फार्मर के लिए मैंगो ट्री से उसको हर साल आउटपुट मिलता है। वो पानी देगा, वो उसका ख्याल रखेगा, तो उसको आउटपुट मिलेगा ना। तो फार्मर के लिए, फार्मर के लिए ये उसकी मशीन की तरह ही तो हुआ, और क्या हुआ, बराबर। तो मैं लिख देता हूं फॉर फार्मर, फार्मर के लिए ये एक मशीन की तरह ही तो हुआ, क्योंकि इस मशीन से उसको एवरी ईयर क्या आउटपुट मिलेगा? आउटपुट मिलेगा in the form of mango. तुम समझ रहे हो? ध्यान रखना, यहां मैंगो कवर्ड नहीं है। देखो mango is not your PP, mango tree is your PP. जैसे ये जो मार्कर है, ये मार्कर मेरा पीपी नहीं है, मार्कर बनाने वाली मशीन मेरा पीपीई है। सिमिलरली फार्मर के लिए मशीन जो मैंगो ट्री है ये पीपीई है, ध्यान रखना। तुमको समझ में आया मैंने क्या बोला? यस। तो इसको बोलते हैं bearer plant. Sir what is the meaning of non bearer plant? उसका लाइफ लेस देन वन ईयर होता है। ये नॉन बेरर के बारे में, एनिमल्स के बारे में हम अलग से IND AS 41 में पढ़ेंगे। तो यहाँ आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है बेरर प्लांट का मतलब क्या होता है, जिसका लाइफ एक साल से ज्यादा है, एग्जाम्पल मैंगो ट्री। क्लियर है वाला पार्ट क्या? यस। चलो आगे बढ़ू हीरो लोग, चलो आगे बढ़ जाते हैं सर जी। इधर देखो लिखा हुआ है what is the meaning of bearer plant. It is a living plant used in the production और सप्लाई ऑफ एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। सर इसका मतलब क्या होता है? मैंगो ट्री से क्या मिल रहा है? मैंगो। वो मैंगो को हम प्यार से एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बोलते हैं। मैंगो को प्यार से क्या बोलते हैं? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, बराबर। तो that plant is used in the production of agriculture agriculture produce, expected to bear produce for more than one period. Of course क्योंकि लाइफ एक साल से ज्यादा है तो वो मैंगोस एक साल से ज्यादा समय तक देगा आपको। एंड लास्ट पॉइंट क्या बोलता है? Has a remote likelihood of being sold as agriculture produce. What is the meaning of this? इसका मतलब आसान भाषा में यह है कि आपका बिजनेस, मेरा बिजनेस मैंगो ट्री को सेल करना नहीं है। मेरा बिजनेस मैंगो ट्री को सेल करना नहीं है। सर ऐसा मैंने क्यों बोला? अब समझो, जिस मशीन से मैं मार्कर बना रहा हूं, अगर वो मशीन बेचना खरीदना मेरा बिजनेस है तो वो मशीन मेरे लिए बेरर प्लांट नहीं, वो मशीन मेरे लिए क्या बन जाएगी? इन्वेंट्री बन जाएगी। या मशीन मेरे लिए पीपी नहीं, वो मशीन मेरे लिए इन्वेंट्री बन जाएगी, क्योंकि मशीन बेचना खरीदना मेरा बिजनेस था। सिमिलरली अगर मैंगो ट्री बेचना खरीदना मेरा बिजनेस है तो उस केस में फिर ये बेरर प्लांट आपके लिए पीपी नहीं होगा, क्योंकि आपका बिजनेस क्या है? मैंगो ट्री बेचना खरीदना। अगर ये बेचना खरीदना बिजनेस है तब तो ये इन्वेंट्री बन जाएगा। तो आपका बिजनेस मैंगो ट्री बेचना खरीदना नहीं होना चाहिए। हाँ, मैंगो ट्री से मिलने वाला मैंगो आप बेचो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैंगो ट्री तो आप यूज करोगे ना टू प्रोड्यूस मैंगोस, तो ये बात ध्यान रखना। तो इसलिए वो बोलता है has a remote likelihood of being sold as agriculture produce, has a remote likelihood of being sold as agriculture produce. Mango tree को सेल करना आपका बिजनेस नहीं होना चाहिए।
तुम समझे मैंने क्या बोला? अरे मेरे हीरो लोग, अरे मेरे राजा बेटा लोग, तुमको समझ में आ रहा है क्या? ये सर समझ में आ रहा है ना, चलो ठीक है आगे। हाँ ऑफकोर्स मैंगो ट्री को आप कब बेच सकते हो? जब उसकी लाइफ खत्म हो जाए, जब उसका सिर्फ सूखा लकड़ी बाकी है, तो अगर स्क्रैप उसको बेच सकते हो, वहां दिक्कत नहीं है। बट एवरी ईयर उसको बेचना खरीदना बिजनेस नहीं होना चाहिए आपका, ठीक है। तो ये बेरर प्लांट के बारे में था, not very critical but yes two definitions have been discussed here. आगे बढ़ जाता हूं, अब आता है recognition criteria. Next point is recognition criteria. What is the meaning of recognition criteria? Recognition ये समझाता है कि उस असेट को मैं अपने बुक्स में रिकॉर्ड करूं कि नहीं करूं, उसको बोलते हैं रिकॉग्निशन। रिकॉग्नाइज करूं कि नहीं करूं। अब आप स्टैंडर्ड का फ्लो समझने का ट्राई करना। फ्लो क्या होता है देखो, पहले वो डिफाइन करता है कि what is the definition of PPE, है ना। उसके बाद बोलता है चलो पीपीई है तो रिकॉर्ड करूं कि नहीं करूं। फिर बोलता है अच्छा रिकॉर्ड करने वाले हो तो कौन से वैल्यू पे रिकॉर्ड करूंगा सर, कौन से वैल्यू पे, उसको बोलते हैं मेजरमेंट। तो फ्लो समझ रहे हो, पहले डिफाइन करता है, फिर बोलता है रिकॉर्ड करे कि नहीं करे, अच्छा रिकॉर्ड करने वाले हो तो कौन से वैल्यू पे रिकॉर्ड करेंगे, उसको बोलते हैं मेजरमेंट, बराबर। तो अभी मैं क्या पढ़ा रहा हूँ, रिकग्निशन, रिकॉर्ड करूँ कि नहीं करूँ। तो वो दो एकदम दो सिंपल से पॉइंट है, बचपन से अपन यही पढ़ते आ रहे हैं। रिकॉर्ड कब करना, जब आपको सर्टेन है कि आपको मिलेगा future economic benefit. Future economic benefit कब मिलता है सर, जब आपको लाइफ एक साल से ज्यादा है तो आपको मिलेगा फ्यूचर का इकोनॉमिक बेनिफिट। इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में एफ ई बी बोलता हूँ, ठीक है, एफ ई बी। अगर फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट मिलने वाला है तो वो पीपीई होगा। उसके अलावा cost should be measurable reliably. क्यों ऐसा बोला है? देखो रिकॉर्ड करने के लिए किसी अमाउंट पे रिकॉर्ड करना पड़ेगा ना, तो उसकी कॉस्ट मेजरेबल होनी चाहिए, तभी तो रिकॉर्ड कर पाओगे, तभी तो रिकॉग्नाइज कर पाओगे। तो बोलता है एक तो फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट होना चाहिए और एक cost can be measured reliably होना चाहिए, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, दो सिंपल सा पॉइंट है। <coughs> अच्छा, किसी ने चैट बॉक्स में लिखा है सर ये तो ए एस टेन की तरह है, काफी काफी सेम सेम है। मैं बोलूं काफी हद तक ए एस टेन जैसा ही है, लेकिन मैं क्या मानता हूं, आपको ए एस टेन नहीं आता है, क्योंकि मुझे पता है तुमको कितना याद होगा ए एस टेन, ठीक है। तो हम मानते हैं आपको ए एस टेन नहीं आता है। आगे बढ़ जाते हैं। अब एक गाइडेंस दिया हुआ है, ठीक है, ये गाइडेंस के बारे में बातें मैं बाद में करूंगा, तो इसलिए मैं लिख देता हूं इधर पी। पी का मतलब क्या होता है सर? पेंडिंग, पेंडिंग, हाँ पेंडिंग, तो पी। आ जाओ, अब आता है मेजरमेंट, ठीक है, अब आता है मेजरमेंट। अब मेजरमेंट का क्या सुन लो, मेजरमेंट दो प्रकार का होता है, एक होता है इनिशियल मेजरमेंट, एक होता है subsequent measurement. Sir initial subsequent का मतलब क्या होता है? इनिशियल का मतलब आप डे वन पे कौन से वैल्यू पे रिकॉर्ड करोगे। क्या होता है इसका मतलब? आप डे वन पे कौन से वैल्यू पे रिकॉर्ड करोगे, इनिशियल मेजरमेंट। सब्सीक्वेंट मेजरमेंट मतलब क्या? देखो एक बार आपने पीपी खरीद लिया तो हर साल के एंड पे दिखेगा ना पीपी आपके बुक्स में, तो एवरी ईयर के एंड पे आप कौन से वैल्यू पे दिखाओगे, उसको बोलते हैं सब्सीक्वेंट मेजरमेंट। तो इनिशियल मतलब डे वन पे कौन से वैल्यू पे दिखाओगे, सब्सीक्वेंट मतलब एवरी ईयर एंड पे कौन से वैल्यू पे दिखाओगे, समझा? ठीक है, तो पहले हम किसकी बात करेंगे, पहले हम डे वन की बात करेंगे। अब ऐसे कसम खाओ, देखो ऐसे कसम खाओ, ऐसे ऐसे कि मैं कसम खाता हूं कि पीपीई को इनिशियली एक ही अमाउंट पे रिकॉर्ड करूंगा, वो क्या है? Always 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 at cost. किस पे रिकॉर्ड करेगा? Always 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 at cost. हम उसको कॉस्ट पर रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। अब कॉस्ट क्या होता है, कॉस्ट का मतलब क्या होता है? तो सबसे पहले कॉस्ट डिटरमाइन करने के लिए यह देखना पड़ेगा असेट को एक्वायर कैसे किया है। सर असेट को एक्वायर करने के बहुत तरीके होते हैं क्या? हाँ, बहुत सारे तरीके होते हैं। या तो आप असेट को जाके बाजार से खरीद सकते हो, या तो आप असेट को जाके खुद बना सकते हो, सेल्फ कंस्ट्रक्ट कर सकते हो, या फिर आप असेट को एक्सचेंज में एक्वायर कर सकते हो। सर एक्सचेंज में एक्वायर कर सकते हैं? हाँ, ऐसा मान लो सपोज मेरे पास है ना एक गरीब सा फोन था वन प्लस का, या आईफोन था मेरे पास, नहीं मेरे पास कैलकुलेटर था, कैलकुलेटर, ठीक है, तो मैंने कैलकुलेटर दिया और बदले में ऐसा मान लो मुझे राजकुमार ने क्या दिया, मुझे राजकुमार ने आईफोन दे दिया, उसका एक्सचेंज। तो यहां मैं उसको पैसा नहीं दे रहा, यहां मैं उसको एक असेट दे रहा हूं, बदले में दूसरा असेट ले रहा हूं। सर ये स्कीम हमको भी चाहिए सर, हाँ आईफोन देके कैलकुलेटर। <laughs> चलो एनीवेज, <coughs> तो एक्सचेंज में एक्वायर किया। या फिर कभी कभी आपको असेट गवर्नमेंट ग्रांट में मिल जाता है। किस में मिल जाता है? गवर्नमेंट ग्रांट में। मतलब गवर्नमेंट बोलता है ना, अरे बेचारा अच्छा काम कर रहा है, लो ग्रांट रख लो, है ना, फ्री में रख लो या सस्ते में रख लो, गवर्नमेंट ग्रांट, ठीक है। तो आपको इनिशियल मेजरमेंट के पहले यह देखना पड़ेगा असेट को एक्वायर कैसे किया है, है ना, खरीदा है, खुद बनाया है, एक्सचेंज में एक्वायर किया है या गवर्नमेंट ग्रांट में एक्वायर किया है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे अगर आपने असेट खुद परचेज किया है तो किस वैल्यू पे रिकॉर्ड होगा। ऑफकोर्स कॉस्ट पे रिकॉर्ड होगा, लेकिन कॉस्ट में क्या क्या चीजें आएगी, कॉस्ट में क्या क्या चीजें आएगी, तुम समझ रहे हो। कल को फॉर एग्जांपल मैं ये आईपैड खरीद के ले आया, है ना, तो खरीद के लाया हूं तो आईपैड मेरे लिए हो गया परचेज असेट। तो अब ये इसके कॉस्ट में क्या क्या आएगा वो वो डिसाइड करेंगे। तो उसके लिए बोलता है refer note number one and two. तो पहला नोट नंबर वन क्या बोलता है, components of cost if the asset is purchased. देखो जिधर जिधर जरूरत लगती है वहां किताब में लिखेंगे, जहां अपने किताब अच्छी बनी हुई वहां पर यहाँ यहीं डिस्कस करेंगे इसको, ठीक है, ध्यान रखना। तो components of cost if the asset is purchased, सबसे पहले क्या आएगा, जो भी इसका परचेज प्राइस है वो आएगा, लेस अगर कोई ट्रेड डिस्काउंट वगैरह मिला है तो वो माइनस कर देना, ट्रेड डिस्काउंट रिबेट्स वगैरह मिला है तो माइनस कर देना। उसके अलावा add non refundable taxes, what is the meaning of this. Suppose मैंने ये आईपैड के ऊपर आईपैड के ऊपर मैंने जीएसटी भरा, ठीक है। अब अगर मुझे जीएसटी का, आपको पता है ना जीएसटी का क्रेडिट क्रेडिट मिल जाता है अपने को बिजनेस में, तो अगर मुझे जीएसटी का क्रेडिट मिलने वाला है, मिलेगा, मैंने बोला हाँ मिलेगा, तो फिर ये जीएसटी आपके कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा। लेकिन अगर मुझे जीएसटी का क्रेडिट नहीं मिलने वाला था, उसको बोलते हैं नॉन रिफंडेबल टैक्सेस, जो टैक्स भरा उसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो अगर क्रेडिट नहीं मिलने वाला था तो वो जीएसटी आपके कॉस्ट का पार्ट बन जाएगा, जीएसटी आपके कॉस्ट का पार्ट बन जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। तो इसलिए बोलता है अगर कोई भी नॉन रिफंडेबल टैक्सेस है तो ही वो कॉस्ट का पार्ट बनेगा, ध्यान रखना। <coughs> उसके अलावा बोलता है All the directly attributable expenses भी आपके कॉस्ट का पार्ट बनेंगे। Sir what is the meaning of directly attributable expenses? Sir what is the meaning of directly attributable expenses? ऐसे खर्चे जो असेट को परचेस करके यूज करने के कंडीशन में लाने के लिए रेलिवेंट थे, जो असेट को परचेस करने के बाद यूज करने वाले कंडीशन में लाने के लिए रेलिवेंट थे। उसमें इंप्लॉय कॉस्ट आ सकता है, कॉस्ट ऑफ साइट आ सकता है। सर ये कॉस्ट ऑफ साइट वगैरह क्या होता है? सपोज आपने एक मशीन खरीदी, तो मशीन आप कोई साइट पे इंस्टॉल करोगे तो वो जो साइट आपने परचेज की है इंस्टॉल करने के लिए, वो कॉस्ट ऑफ साइट होता है उसका। या डिलीवरी वाला खर्चा आ सकता है, या इंस्टॉलेशन का खर्चा आ सकता है, कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग आ सकता है, है ना। तो ये सारे जो भी खर्चे हैं, देखो ये सब रट्टा मत मारने बैठना, इंप्लॉय कॉस्ट ऐसे रट्टा मत मारना, आपको सिर्फ इतना समझना है अगर कोई भी डायरेक्ट कॉस्ट है जो आपके असेट के खरीदने में या असेट को खरीदने से लेकर यूज करने के लिए रेडी करने में जरूरी है, उसको बोलते हैं डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस। बराबर आपकी शादी होने वाली है, आपको दूल्हा बनाने में जो भी खर्चा लग रहा है, आपको बारात में रेडी करने के लिए जो भी खर्चा लग रहा है, सेहरा लगाया, दुपट्टा लगाया है, सब सर डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस। आ समझ में आया सर? हाँ, डिलीवरी वाला खर्चा, घोड़ी पे बिठाया, चलो एनीवेज ठीक है। तो इसमें ये सब आता है। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मुझे डिस्कस करना है, ठीक है। मेकअप वगैरह किया है, देखो मेकअप पे पहुंच गया, ध्यान दो इधर। हाँ, एक खर्चा इंपॉर्टेंट कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग। हाँ, आशीष ने एकदम सही समराइज किया है, रेडी टू यूज होने तक का एक्सपेंस, वेरी गुड, ठीक है। सुन लो अभी कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग। अब कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग का मतलब क्या होता है, एग्जांपल समझने का ट्राई करते हैं। सपोज अभी जैसे मैं मुंबई में रहता हूँ, तो मुंबई में ना हर जगह ऐसे मेट्रो बनते जा रही है, ठीक है। दिल्ली में तो बहुत पहले से ही है, काफी जगह पे है पहले से। मुंबई गरीब है, Mumbai we are we are poor people hungry people, है ना। तो अभी मेट्रो बन रहा है इधर। तो आप बताओ जब गवर्नमेंट मेट्रो बनाएगा तो डायरेक्टली बोलेगा कि पैसेंजर को आओ बैठो चालू हो गई, टेस्टिंग करेगा ना पहले, ऐसा वो एक डेढ़ महीने तक चलाएगा अकेले अकेले में, है ना। तो उसको बोलते हैं टेस्टिंग का खर्चा। तो टेस्टिंग का खर्चा मैं कैपिटलाइज करूं कि नहीं करूं? कैपिटलाइज का करने का मतलब क्या होता है, असेट की कॉस्ट में ऐड करूं कि नहीं करूं, है ना। तो <coughs> करना पड़ेगा ना भाई, क्योंकि <coughs> टेस्टिंग के बाद ही तो मालूम पड़ेगा असेट बनाई रेडी हुआ है कि नहीं हुआ है। तो सपोज आपका जो टेस्टिंग का खर्चा है वाया एक लाख रुपया, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है। टेस्टिंग एक्सपेंस आई एक लाख रुपया, तो ये आपको कैपिटलाइज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? करना चाहिए सर, ठीक है। अब इसमें एक और चीज है, कभी-कभी क्या होता है टेस्टिंग करते समय आपको कोई मिसलेनियस इनकम जनरेट हो जाती है। सर एग्जांपल दो, एग्जांपल देता हूं। सपोज गवर्नमेंट ने मेट्रो का टेस्ट रन कर रहा था, तो गवर्नमेंट ने एक स्कीम अनाउंस की, ठीक है, कि हम मेट्रो का टेस्ट रन कर रहे हैं, लेकिन पब्लिक के फन के लिए हमने ऐसे एक बहुत सब्सिडाइज रेट पे ऐसे फ्री राइड जैसा चालू किया है, जहां हम एक रुपए के अंदर मेट्रो की राइड पैसेंजर को देंगे। बस ये है फर्क कि हम आपसे एक फॉर्म पे साइन करवाएंगे कि अगर इस राइड के दौरान कुछ हुआ आपको तो आपकी जिम्मेदारी, क्योंकि टेस्ट रन चालू है, है ना। तो मुंबई मेट्रो ने ये किया, बोला कि चलो आओ हम टेस्ट रन कर रहे हैं, बट जिस पब्लिक को अपने लाइफ का मजा उठाना है आओ बैठो एक रुपए के अंदर, ठीक है। तो अपने पास कौन था, अपने पास इधर था आशीष थे अपने पास, ठीक है, आशीष थे। आशीष पता है क्या बोलते हैं? आशीष अपनी गर्लफ्रेंड को फोन करते बोलते हैं, अरे सुनना, गवर्नमेंट ने ना अपने लिए एकदम मेट्रो फ्री राइड चालू की है, वैसे ही अपने जब मिलते हैं तो कहाँ मिले इसकी बड़ी दिक्कत होती है, तो सस्ते में बढ़िया मेट्रो में पूरा दिन बैठे रहेंगे, एसी के अंदर गप्पा गोष्ठी करेंगे, है ना। तो आशीष पहुँच गया अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर मेट्रो राइड के लिए, तुम समझ रहे हो क्या? तो ऐसे आशीष जैसे कितने सारे निब्बा निब्बी आई रहेंगे ना उधर मेट्रो का फ्री राइड लेने के लिए। तो ऐसा जब फ्री राइड का मजा उठाने जा रहे, उससे गवर्नमेंट को इनकम होएगा कि नहीं होएगा? अरे उससे गवर्नमेंट को इनकम होएगा कि नहीं होएगा? हंड्रेड परसेंट होएगा सर। बस तो अगर ऐसी जो भी ऐ, कोई बोलता है मेरी पाँच गर्लफ्रेंड है मैं पाँच बार जाऊँगा, हाँ हाँ ये ये कर, ये कर लो तुम पहले, ठीक है, वेरी गुड। आशीष खुश हो गया, बोलता है सर चलो आपके एग्जाम्पल में ही सही, मेरी गर्लफ्रेंड तो बनी सर, वेरी गुड। चलो सुन लो, तो टेस्टिंग की अगर कुछ इनकम होती है, सपोज आपकी इनकम हुई टेन थाउजेंड रुपीज की, ठीक है, तो नेट खर्चा कितना हुआ आपका, net cost, net cost is ninety thousand. तो ये करना आप कैपिटलाइज। तुमको समझता ना what is the meaning of capitalise? Capitalise का मतलब होता है असेट की कॉस्ट में ऐड करना, ठीक है। दुख, दुखती नस पे हाथ रख दिया सर आपने, अरे ठीक है ना यार <laughs> तुम सीए बनने पे ध्यान दो, ठीक है सब लोग। हाँ, तो ये कैपिटलाइज करना होता है, ध्यान रखना, ठीक है, ओके। तो इसलिए बोलते हैं cost of testing less proceeds from sale of product arising from test production, मतलब cost of testing less testing के समय जो इनकम कमाई वो लेस कर देना, सिंपल, ठीक है। हाँ, एक रुपए में मौत का झूला, हाँ वेरी गुड। आगे बढ़ो, ठीक है। अब एक क्लैरिफिकेशन इधर आया है, अमेंडमेंट क्लैरिफिकेशन जो बोलना है बोल दो, वो क्लैरिफिकेशन क्या है सुनना। देखो जैसे अगर आपका खर्चा ज्यादा था तो आपने क्या क्या कैपिटलाइज किया, अब ऐसा मान लो ऐसा भी तो पॉसिबल है, सुन लो आपकी टेस्टिंग की जो एक्सपेंस है let's say it is one lakh, लेकिन आशीष जैसे बहुत निब्बा निब्बी है पहुँच गया उधर, है ना, तो टेस्टिंग की इनकम ही बढ़ गई, टेस्टिंग की इनकम खर्चे से ज्यादा थी, है ना। टेस्टिंग की इनकम आप मान लो इट वाज 1.3 लैक्स, तो टेस्टिंग का खर्चा है 1 लाख, टेस्टिंग की इनकम है 1.3 लाख, इनकम खर्चे से ज्यादा पॉसिबल है, 100% पॉसिबल है सर। तो ये जो भी एक्सेस इनकम है, ये जो भी नेट इनकम है, अब मैं इसका क्या करूँगा, नेट इनकम कितनी, 30,000 की। तो जैसे नेट खर्चा था तो मैं एसेट की कॉस्ट में ऐड कर रहा था, तो जब इनकम ज्यादा हो जाएगी ना तो एसेट की कॉस्ट से माइनस कर देना। सर लेस क्यों करूँगा? अरे जब खर्चा ज्यादा था तो ऐड कर रहे थे ना, तो जब इनकम ज्यादा है तो लेस करना है इसको, इस नेट इनकम को प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करना। ये क्लैरिफिकेशन है कि जब आपकी इनकम ज्यादा हो जाती है बाय चांस तो इसको आप प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं, it will be deducted from the cost of PP, less from the cost of PP, है ना। तो कॉस्ट से लेस कर देना, ऐड मत करना, मतलब मेरा ये कहने का मतलब था ऐड नहीं, कॉस्ट से लेस कर देना, तुम समझे? यस।
चलो आगे बढ़ू, आगे बढ़ते हैं sir. Sir if testing product discontinued और फेल्ड तो फिर पीपी रेडी नहीं होएगा, फिर आपको वापस उसका कंस्ट्रक्शन वगैरह करना पड़ेगा, डजेंट मैटर को कैपिटलाइज तो करोगे आप। चलो अब क्या क्या चीजें इंक्लूड नहीं करेगी, ये इलस्ट्रेटिव पर्पस के लिए काम का आता है, ठीक है, इलस्ट्रेटिव पर्पस के लिए। बट एक बार देख लेते हैं क्या क्या चीजें इंक्लूड नहीं करेगा। इंक्लूड नहीं करेगा मतलब ये सारे खर्चे कभी भी असेट की कॉस्ट में ऐड मत करना। पहला है inauguration expense. Suppose metro ready वगैरह हो गई, फिर आपने बुलाया मेरे प्यारे राहुल गांधी जी को और बोला आके रिबन काटो, तो उन, उन्होंने जो इनॉग्रेशन किया वो फ्री में तो करेंगे नहीं, वो रोकड़ा लेंगे कुछ तो, समझ गए ना तुम, है ना, लिटिल लिटिल तो लेंगे ना, तो वो जो इनॉग्रेशन का पैसा लेंगे भाई वो कैपिटलाइज मत करना, तुम समझ रहे हो क्या। सपोज तुमने कोई स्टोर खोला, और स्टोर खोलने के लिए तुमने तुषार को बुलाया, तुषार को बोला आके रिबन काटो, है ना, तो वो रिबन काटने का पैसा जो भी भर रहे हो तुम वो नहीं आएगा उसके अंदर, ठीक है। उसके अलावा जो एडवर्टाइजिंग करोगे, प्रमोशन करोगे, वो भी नहीं आएगा। ट्रेनिंग का खर्चा वो भी नहीं आएगा, एडमिन खर्चा वो भी नहीं आएगा। इनिशियल ऑपरेटिंग लॉसेस, कल को मेट्रो चालू हो गई तो इनिशियली मेट्रो को लॉस होएगा, तो वो जो लॉस है वो कॉस्ट में ऐड मत करना भाई, वो तो तुम्हारा असेट के रेडी होने के बाद के खर्चे है, है ना। Cost of relocating entities operations, इसका मतलब क्या होता है, कभी कभी आप है ना अपना जो ऑपरेशंस है, सपोज कोलकाता से उठाकर आपने अहमदाबाद में शिफ्ट कर दिया, तो ये जो रीलोकेशन खर्चा होता है ये कभी कैपिटलाइज मत करना ऐसा, ठीक है। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट पार्ट, पार्ट ये वाला है, कार पार्किंग की इनकम। इसका मतलब क्या है समझने का ट्राई करना इधर, ये, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। The income and related expense of using under construction PP, इसका मतलब क्या है, आपको पता है, आपने देखा रहेगा बहुत सारे कंस्ट्रक्शन साइट्स पे जब वो सिर्फ लैंड होती है और वहां कंस्ट्रक्शन शुरू होने वाला होता है, तो जब तक वो शुरू नहीं होता ना, तो उन लोग लैंड को एक पार्किंग साइट की तरह यूज करते हैं, जहां कार पार्किंग साइट की तरह यूज करते हैं। देखा है आपने कभी? वो ऐसे कार पार्किंग ऐसे खंडर जगह पे होता है जहां वो काम चालू होने वाला होता है, हुआ नहीं होता है, बराबर। तो वो पार्किंग साइट को यूज करते हैं, पार्किंग साइट की तरह यूज करते हैं, और इस पार्किंग साइट को यूज करेंगे तो कुछ इनकम कमाएंगे, बराबर। अब मुझे बताओ, वो लेता है ना बीस रुपया बीस रुपया बीस रुपया ऐसा करके, है ना। अब मुझे बताओ, ये जो इनकम इन्होंने कमाई पार्किंग साइट की तरह यूज करके, क्या ये इनकम को भी इनको असेट की कॉस्ट से एडजस्ट करना चाहिए क्या? The answer is no. ये टेस्टिंग की इनकम है क्या? अबे टेस्टिंग वगैरह नहीं कर रहा है वो, ये एक तरीके से मिसलेनियस इनकम हो गई, मिसलेनियस इनकम। ये टेस्टिंग ऐसा नहीं है कि टेस्टिंग का खर्चा कंसिडर करो तो इनकम हो गई, नहीं, ये मिसलेनियस इनकम हो गई आपके लिए। तो ये कहां जानी चाहिए? ये सीधा सीधा आपके प्रॉफिट एंड लॉस में जानी चाहिए। ये असेट के कंस्ट्रक्शन को लेकर कोई भी रिलेशन में नहीं है। जैसे टेस्टिंग में क्या था, टेस्टिंग आप कर रहे कि वो चेक करने के लिए कि भाई उसका असेट रेडी हुआ है कि नहीं हुआ है, तो टेस्टिंग का खर्चा कंसिडर कर रहे थे एक्सपेंस में, तो इसलिए इनकम लेस कर दिया करते थे एक्सपेंस से। यहां जो इनकम हो रही है कार पार्किंग की, ये कोई टेस्टिंग की इनकम नहीं है, ये मिसलेनियस इनकम है, तो ये जाएगी आपकी प्रॉफिट एंड लॉस में। ध्यान रखना। सबको समझ में आया मैंने क्या बोला? Yes sir. <coughs> उसके अलावा अगर कोई भी कैश डिस्काउंट मिलता है तो it will be transfer to profit and loss. एक बात सुन लो, ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट में फर्क क्या होता है? ट्रेड डिस्काउंट क्या होता है जो सबको हम देते हैं कि आप आओगे आज फाइव परसेंट ऑफ, है ना। एवरी हम, हमने सबको दिया फाइव परसेंट ऑफ, उसको बोलते हैं ट्रेड डिस्काउंट। पूरे गांव बसेर को दे रहे, ये नहीं कि तू अच्छा दिखता तो तेरे को दिया, तू कैश आज दे रहा तेरे को दिया, ऐसा नहीं, भेदभाव नहीं, सबको दे रहे, तो ट्रेड डिस्काउंट। कैश डिस्काउंट क्या होता है, जल्दी रोकड़ा बढ़ेगा तो डिस्काउंट मिलेगा, तो वो डिस्काउंट कंसिडर मत करना, उसको डालना प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सारे आपके खर्चे हो गए। अच्छा, किसी ने पूछा है कि इंप्लॉय कॉस्ट में क्या क्या आएगा। सपोज आप जो इंस्टॉल करवा रहे हो वो आपका खुद का इंप्लॉय बैठ के इंस्टॉल कर रहा है, तो वो जो इंप्लॉय इन्वॉल्व है इंस्टॉलेशन में उसका खर्चा आ सकता है। और ये मेनली रेलिवेंट होता है एम्प्लॉय कॉस्ट जब आप असेट खुद कंस्ट्रक्ट कर रहे हो, तो आपके जो कंपनी के एम्प्लॉयज है जो लगे पड़े खुद असेट बनाने में, वो खर्चा आ जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो सर ये परचेज वाले में क्यों लिखा है आपने? अरे सेल्फ कंस्ट्रक्ट के लिए भी ये सेम चीजें रिफर करनी है, समझेगा आपको बाद में। चलो, तो ये बेसिक बेसिक समझा, मैं एक बार वापस रिवाइज करवा दूं, क्योंकि देखो जब फर्स्ट टाइम पढ़ते हैं ना तो अपन क्या करते हैं, अपन चीजों को एक एक करके समझते हैं। रिवाइज कराऊंगा तो कंसाइज हो जाएगी चीजें। सुन लो फटाफट से। सबसे पहला जो परचेज प्राइस है वो आएगा, less trade discount rebates, add all the non refundable taxes, add all the directly attributable expenses, ठीक है। अब डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस में हम क्या कंसिडर करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट वो है कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग। तो टेस्टिंग का खर्चा है वो हम कंसिडर करेंगे, ठीक है। इनकम लेस कर लेना उसमें से। उसके अलावा क्या क्या इंक्लूड नहीं करेंगे, जो भी ऐसे खर्चे हैं जो असेट को बनाने में नेसेसरी नहीं है तो उसको कंसिडर नहीं करेंगे, बराबर। ये सारे खर्चे में से कोई भी खर्चा असेट को बनाने में रेलिवेंट नहीं है तो कंसिडर नहीं करेंगे। और कैश डिस्काउंट मिला तो वो भी जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, ठीक है। अच्छा, अकी ने पूछा है why training cost not included. सुबह सुबह दूध के बदले कुछ और मत पी के आया करो। अरे इधर ही तो गाना गाया कि ट्रेनिंग कॉस्ट इंक्लूड करना है, अब वो पूछते सर इंक्लूड क्यों नहीं करेंगे? मेरे को सुबह सुबह अटैक आ जाएगा भाई, तुम कहां ध्यान दे ले हो। अपने प्याले बाबू चोना को बोलो मैं तेरे से बाद में चैटिंग करता हूं, इधर मेरा दिल बैठा जा रहा है, इधर सर जो बोल रहे हैं मेरे, मेरे को ध्यान ही नहीं आ रहा है, तो चैटिंग बाद में करो किसी और से, या ध्यान दो। हाँ वेरी गुड। चलो अब इसमें एक और चीज इंपॉर्टेंट है, वो है डीकमीशनिंग का खर्चा, कॉस्ट ऑफ डीकमीशनिंग डिसमेंटलिंग। अब ये क्या होता है, तो इसको डिस्कस करने के लिए हम क्या डिस्कस करेंगे, एक एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। ये भी आपके कॉस्ट का पार्ट बनता है, डीकमीशनिंग वाला खर्चा, ध्यान रखना, ठीक है। आ जाओ, कॉस्ट ऑफ डीकमीशनिंग हेडिंग दे दो, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, हेडिंग दो डीकमीशनिंग। मैं इसका मतलब क्या होता है समझाता हूं मैं आपको। डीकमीशनिंग, डिसमेंटलिंग या साइट रिस्टोरेशन, बहुत सारे तरह तरह के नाम है इसके, ठीक है। अब सुन लो ये क्या होता है। ऐसा मान लो आपने एक मशीन एक मशीन है जिससे आप ऑयल एक्सट्रैक्ट करते हो। ऑयल या मिनरल पता ना, वो मिनरल एक्सट्रैक्ट कैसे करते हैं अपन, कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं मिनरल अपन? वो एक मशीन को अपन अंडरग्राउंड गाड़ते हैं और वहां से मिनरल निकालते रहते हैं। तो सपोज एक मशीन है जो मिनरल एक्सट्रैक्शन में काम आती है, ठीक है। अब इसको आपने किसी साइट पे इंस्टॉल किया फॉर टेन ईयर्स, लेकिन जहां भी आपने इंस्टॉल किया ना वो साइट आपकी नहीं थी, वो गवर्नमेंट की साइट थी। तो गवर्नमेंट ने आपको बोला कि भाई जब आपका काम खत्म हो जाएगा दस साल के बाद, तो ये जो भी आपने साइट खराब किया ना, जो छेद वगैरह किया साइड में आपने, साइट में आपने, वो छेद को भर के जाना है ना। होता है ना, आपने सपोज मशीन इंस्टॉल कर दी, अब वो जो छेद क्रिएट हुआ है दस साल के बाद आपको वो छेद को भर के जाने का है, उसको बोलते हैं साइट रिस्टोरेशन या डीकमीशनिंग। तुम समझ रहे हो क्या? तो आपको दस साल के बाद क्या करना है, साइट को रिस्टोर करके जाना है, site restore after ten years. अब जब मतलब अगर आपने साइट रिस्टोर करने से रिफ्यूज किया तो आप क्या ये मशीन आज इंस्टॉल कर पाओगे? The answer is no. ये मशीन आज इंस्टॉल करने के लिए एक पिंकी प्रॉमिस करना पड़ेगा कि हाँ भाई हाँ, दस साल के बाद साइट को ठीक करके जाऊंगा, चिंता मत कर। तुमको समझा मैंने क्या बोला? <coughs> यस। तो अब ये जो खर्चा है, क्या ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल खर्चा हुआ? ये जो साइट रिस्टोर करने का खर्चा है, क्या ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस हुआ? The answer is yes, it is a directly attributable expense, it is a directly attributable expense, बराबर। तो जब ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस है तो क्या मैं इसको कैपिटलाइज करूंगा? The answer is yes. इसको भी आप असेट की कॉस्ट में ऐड करोगे। लेकिन एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है? ये जो खर्चा है क्या ये मैं आज इंकर करूंगा या दस साल के बाद इंकर करूंगा? सर ये तो खर्चा आप दस साल के बाद इंकर करोगे। अरे दस साल के बाद इंकर करेंगे ना यार, बराबर। तो अगर दस साल के बाद आप खर्चा इंकर करने वाले हो तो आज की कॉस्ट में कैसे ऐड करोगे? कोई मुझे आंसर दे सकता है इसका क्या, कि अगर मुझे कोई खर्चा दस साल के बाद ऐड करना है तो मैं आज की कॉस्ट में कैसे ऐड करूंगा? इसका अगर आंसर दे दोगे तो मजा आ जाएगा, बताओ ना। वेरी गुड आंसर सर, अगर दस साल के बाद खर्चा करने वाले हो लेकिन कॉस्ट में आज ऐड करना है। हाँ, तन्वी ने, सूरज ने, ओमकार ने मुझे क्या बोला कि सर प्रेजेंट वैल्यू पे कंसिडर कर लो, टाइम वैल्यू अपने तो सीखे है ना अपन। हाँ very good, very good Sumit, very good Bhalla, very good Nikita, very good. तो अपन किस पे कंसिडर करेंगे? प्रेजेंट वैल्यू पे। समझदार तो है मेरे स्टूडेंट लोग, हाँ तो प्रेजेंट वैल्यू पे कंसिडर करेंगे। अब ये सब कैसे कंप्यूट करेंगे, क्या करेंगे, उसके बारे में बात करता हूँ, चिंता मत करना, ठीक है। चलो तो इधर लिख दो, एग्जाम्पल लेके, एग्जाम्पल ले लेता जाओ। Asset purchased, asset purchased for rupees ten lakhs, एक बढ़िया एग्जाम्पल लिखो, asset purchased for rupees ten lakhs, okay. इस पे डीकमीशनिंग इंकर करना है after five years, decommissioning after five years incur करना है अपने को फाइव लैक्स, ठीक है। डिस्काउंटिंग फैक्टर है at the rate ten percent, okay.
बस इतना ही क्वेश्चन है। खरीदा दस लाख में, दस लाख के अलावा पांच लाख और इंकर करना है पांच साल के बाद, डिस्काउंट फैक्टर टेन परसेंट है, तो असेट की कॉस्ट में क्या क्या आएगा डे वन पे? तो डे वन पे आपकी पीपी की कॉस्ट क्या होगी? एक तो देखो ये दस लाख होगी वो तो होगी, है ना, यहां तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, टेन लाख तो होगा, प्लस और क्या होगा कॉस्ट के अंदर? इसको मैं कौन से वैल्यू पे लूंगा? इसको मैं प्रेजेंट वैल्यू पे कंसिडर करूंगा। क्या मुझे इसका कोई प्रेजेंट वैल्यू दे सकता है क्या? क्या कोई है माइका लाल जो मुझे इसका प्रेजेंट वैल्यू देगा? देंगे ना सर, काहे नहीं देंगे, देंगे। तो हम बोलेंगे फाइव लैक्स, अरे निकालना आता है ना present value, five lakhs divide by one point one zero, एक दो तीन चार पांच, तो आता है three one zero four six one, three one zero four six one. Yes Lakhan वो आएगा बाद में, टेंशन मत ले। तो इसको बोलते हैं हम प्रेजेंट वैल्यू ऑफ डीकमीशनिंग। किस पे लिया अपन ने इसको? प्रेजेंट वैल्यू पे लिया, बराबर। अच्छा कैसे कंप्यूट किया सर, लिखा के दो हमको। तो आप लिखो हमने कंप्यूट किया five lakhs divide by one point one zero raise to five, okay <coughs> ठीक है, yes Anzar it is visible. चलो तो कितना होगा टोटल कॉस्ट? टोटल हो गया ten lakhs plus three lakh ten four sixty one, हो गया thirteen ten four sixty one. आपको पता है जर्नल एंट्री वाइज कैसे आएगा ये? जर्नल एंट्री मार के दिखाओ इसकी, आ जाओ जर्नल एंट्री मार के दिखाता हूँ। सपोज पीपी अकाउंट डेबिट, हम बोलेंगे PP account debit thirteen ten four sixty one to to cash bank. आपने कैश कितना पे किया आज? टेन लाख से पे किया है, तो बाकी क्या क्रिएट होएगा सर? आपने कैश तो पूरा थोड़ा पूरा थर्टीन तो ना पे किया है, कैश तो आपने इतना ही पे किया है ना, तो बाकी क्या क्रिएट होएगा सर? बाकी आप बोलोगे टू प्रोविजन फॉर डीकमीशनिंग। मतलब सर प्रोविजन क्यों बना? क्योंकि ये अमाउंट आपने आज पे नहीं किया है, तो एक लाइबिलिटी की तरह क्रिएट हो गया आपके लिए थ्री टेन फोर सिक्सटी वन। तुमको समझ में आई मेरी बात? यस सर। तो ये लाइबिलिटी क्रिएट आपके लिए हो जाती है। तो एंट्री भी आपको दिखा दी मैंने, क्लियर? चलो आ जाओ आगे बात करूं, आगे बात करूं सर। अब मेरी बात ध्यान से सुनना। आपने चलो डे वन पे पीपी में रिकॉर्ड तो कर लिया, आपने डे वन पे सब कुछ ऐड कर लिया प्रेजेंट वैल्यू वगैरह पे, प्रेजेंट वैल्यू निकालते कैसे वो भी हमने सीख ली। अब मुझे बताओ, ऐसे दिल पे हाथ रखो, ऐसे दिल पे, दिल पे हाथ रख के मुझे बताना, मुझे पांच साल के बाद कितना खर्चा रियल में इंकर करना है? मुझे थ्री लाख टेन थाउजेंड इंकर करना है फाइव ईयर्स के बाद, या मुझे फाइव लैक्स इंकर करना है फाइव ईयर्स के बाद? सोच समझ के बताना। मुझे फाइव ईयर्स के बाद थ्री लाख टेन थाउजेंड इंकर करना है या फाइव लैक्स इंकर करना है? सर आपको फाइव ईयर्स के बाद तो फाइव लैक्स इंकर करना है, लेकिन लायबिलिटी तो हमने इतने भी बुक करके रखी है सिर्फ, है ना। तो अब मेरी, हाँ फाइव लैक्स इंकर करना ना फाइव ईयर्स के बाद, तो तो अब होता क्या है, आपने जो प्रोविजन क्रिएट किया है वो प्रेजेंट वैल्यू पे क्रिएट किया है डे वन पे, That is three lakh ten four sixty one पे क्रिएट किया है। लेकिन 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 फ्यूचर पेमेंट कितने का करना है अपने को? फ्यूचर पेमेंट अपने को करना है आफ्टर फाइव ईयर्स, हमको करना है फाइव लैक्स का। तो इसका मतलब आपने जिस वैल्यू पे बुक किया है पेमेंट तो ज्यादा करना है कंपेरेटिवली, तो हमको प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर वैल्यू पे जाना होता है। हमको क्या करना होता है? प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर वैल्यू पे जाना होता है। तो ये कैसे जाएंगे, इसको हम प्यार से बोलते हैं आपको अनवाइंडिंग करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा? आपको अनवाइंडिंग करना पड़ेगा। सर ये अनवाइंडिंग कैसे करते हैं, मैं सिखाऊंगा, चिंता मत करो। काफी लोगों ने ऑलरेडी आंसर किया है, वो शायद थोड़ा पहले, पहले पढ़ा हुआ रहेगा, बट मैं मानता हूं कि आपको नहीं आता ये चीज, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा, आपको अनवाइंडिंग करना पड़ेगा। सर ये अनवाइंडिंग कैसे करेंगे? कुछ नहीं, the process of taking present value towards your future value is called unwinding, ठीक है। कैसे होएगा देख लो, एक वर्किंग नोट प्रिपेयर कर रहा हूं, unwinding of interest, unwinding of interest. सुन लो मेरी बात। <coughs> सबसे पहले ईयर वन, ओपनिंग बैलेंस क्या था आपका? थ्री टेन फोर सिक्सटी वन। जितना भी डिस्काउंटिंग फैक्टर था उतना इंटरेस्ट निकालने का, तो interest at the rate ten percent कितना आएगा? थ्री टेन फोर सिक्स। अबे टेन परसेंट करने को आता ना, एक निकाल देना बाजू से, हाँ। आगे फिर आएगा क्लोजिंग, तो ये ओपनिंग में बस ये इंटरेस्ट वाला अमाउंट ऐड कर देना तो क्लोजिंग मिलेगा आपको। तो कितना मिलेगा? Three ten four six one plus three ten four six, कितना हो गया हीरो लोग? मेरे ख्याल से it is three forty one five zero seven, it is three forty one five zero seven. तो ये जो आपने इंटरेस्ट बुक किया, ये क्यों बुक किया आपने? बेसिकली आपका जैसे आपने फ्यूचर वैल्यू से लाया था प्रेजेंट वैल्यू पे, है ना, कैसे लाया था आपने? डिवाइड करके। तो वैसे अनवाइंडिंग का मतलब क्या होता है, जैसे जैसे आपका पैसा नजदीक आता है, साल नजदीक आते हैं, वैसे वैसे उतना टाइम वैल्यू ऑफ मनी बढ़ता हुआ चलता है, उतना टाइम वैल्यू ऑफ मनी बढ़ता हुआ चलता है, ऐसा। नेक्स्ट का कैसे निकालोगे? तो नेक्स्ट ईयर सपोज यहाँ का क्लोजिंग बनेगा, इधर का ओपनिंग, तो आप बोलोगे three four one five zero seven, फिर लगाओगे ten percent interest three four one five one, add करोगे तो आंसर मिलेगा, कितना मिलेगा? Three seven five six five eight हो जाएगा। तो थर्ड ईयर में three seven five six five eight, फिर आएगा थ्री सेवन फाइव सिक्स सिक्स, तो ये हो जाएगा four one three two two three, फिर आएगा four one three two two three, ये आएगा four one three two two plus ten percent करोगे तो four five four five four six हो जाएगा, फिर फोर फाइव फोर फाइव, इधर मैं फोर भूल गया ना, फोर सिक्स, इसका ten percent four five four five four ले लो, चलो तो टोटल करोगे तो पाँच लाख आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली। एक दो रुपए का फर्क आएगा, उसका रोना धोना मत, ठीक है। एक रुपए का फर्क चुभ रहा है तो मुझे उतना पैसा जीपे कर देना। हाँ, तो ये जो आपने हर साल इंटरेस्ट निकाला ना, इसी को बोलते हैं अनवाइंडिंग करना।
तो बेसिकली आप देखो प्रेजेंट वैल्यू से कैसे फटाक से पहुंच गए फ्यूचर वैल्यू पे, आप कैसे पहुंच गए प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर वैल्यू पे, इसको बोलते हैं अनवाइंडिंग करना, ठीक है। अब इसकी अपने को एंट्री मारनी पड़ती है ना, क्या मारनी पड़ती है इसको राजा बेटा लोग, एंट्री मारनी पड़ती है अपने को, तो एंट्री मारेंगे। आ जाओ, आओ मुन्ना आओ। जर्नल एंट्री, ईयर वन के एंड पे क्या एंट्री मारोगे, जैसे अनवाइंडिंग ईयर के एंड पे होती है, तो फर्स्ट ईयर के एंड पे आप क्या एंट्री मारोगे, आपको इस इंटरेस्ट की एंट्री मारनी है। देखो ये ओपनिंग तो अपने पास ऑलरेडी रिकॉर्डेड है, ये तो अपन ऑलरेडी रिकॉर्ड किया हुआ प्रोविजन के नाम से, अब इसकी एंट्री मारनी है। तो interest is like expense, तो आप बोलोगे interest expense account debit to provision. एक तरफ आपको प्रोविजन इंक्रीज करना पड़ेगा ना, लायबिलिटी इंक्रीज करने के लिए क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं, और डेबिट करेंगे आपका इंटरेस्ट एक्सपेंस। ये इंटरेस्ट एक्सपेंस आपका जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। क्या अमाउंट रहेगा, three ten four six, three ten four six. तुम समझ रहे हो क्या? ऐसे आपको ईयर वन के एंड पे आप एंट्री मारोगे, ऐसे आप ईयर टू के एंड पे सेम एंट्री मारोगे, सेम एंट्री आएगी ईयर टू के एंड पे, बस अमाउंट बदल जाएगा। आपका अमाउंट क्या रहेगा, ये अमाउंट रहेगा आपका जो आपको आया इधर थ्री फोर वन फाइव वन। तुम समझ रहे हो क्या? ईयर टू के एंड पे थ्री फोर वन फाइव वन, फिर ईयर थ्री के एंड पे वापस से सेम एंट्री रहेगी, अमाउंट क्या रहेगा आपका, बस अमाउंट यहां से मैं कॉपी कर रहा हूं थ्री थ्री सेवन फाइव डबल सिक्स। फिर ईयर फोर का एंड आएगा, ईयर फोर के एंड पे सेम एंट्री रहेगी, बस अमाउंट चेंज हो जाएगा, it will be four one three double two, बराबर। फिर ईयर फाइव के एंड पे सेम एंट्री रहेगी, बराबर। आपका ईयर फाइव के एंड पे अमाउंट कितना हो जाएगा, फोर फाइव फोर फाइव फोर। जब आप ये सब करोगे ना तो आपका प्रोविजन का अमाउंट फाइव लैक्स पहुंच चुका है। सर ऐसे कैसे पहुंच गया फाइव लैक्स? अरे देखो ना, पहुंच गया ना फाइव लैक्स। ओपनिंग इतना रिकॉर्डेड था, आपने हर साल इतना अनवाइंडिंग किया तो वो फाइव लैक्स पहुंच चुका है। तो ईयर फाइव के एंड पे बस एक एक्स्ट्रा एंट्री और आएगी। हमने क्या बोला था, फाइव ईयर्स के बाद पांच लाख पे ऑफ करना है ना, फाइव ईयर्स के बाद पांच लाख पे ऑफ करना है ना, तो पे ऑफ करो। तो पे ऑफ करना तो क्या बोलेंगे, टू कैश बैंक अकाउंट, और डेबिट क्या करेंगे, क्योंकि पे ऑफ कर रहे हो तो प्रोविजन आपका हो जाएगा खत्म, प्रोविजन आपके बुक से हो जाएगा बाहर, तो आप बोलोगे five lakhs and five lakhs. This is how it is done, this is how it is done. तुमको समझ पड़ा मैंने क्या बोला? यस सर। तो एकदम सिंपल है, मैं एक बार वापस रिवाइज करवा दूं आपको, ठीक है। देखो अच्छा, लिखने का अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि मेरे को लिखा नहीं जा रहा सर के साथ साथ में, तो पहले समझने पे फोकस करो। घर पे जब सेल्फ रिवीजन करोगे तब लिख सकते हो, अगर साथ में स्पीड कैचअप कर पा रहे हो लिखने के तो, तो बेस्ट हो जाएगा, ठीक है। सुन लो फटाफट से, ये क्या है डीकमीशनिंग, बड़ा सिंपल फंडामेंटल है। कुछ साल के बाद कुछ खर्चा इंकर करना है तो आज बुक करेंगे प्रेजेंट वैल्यू पे, ठीक है। तो प्रेजेंट वैल्यू पे बुक करेंगे, बट पैसा तो आज नहीं दे रहे, तो आज प्रोविजन क्रिएट करेंगे। अब बुक तो प्रेजेंट वैल्यू पे किया है, लेकिन पे तो फाइव लैक्स करना है ना, तो क्या करना पड़ेगा, अनवाइंडिंग करना पड़ेगा। अनवाइंडिंग का कुछ इफेक्ट नहीं है, ओपनिंग उस पर जो भी डिस्काउंट फैक्टर है वो लगाओ, क्लोजिंग मिलेगा, फिर क्लोजिंग बनेगा यहाँ का ओपनिंग, फिर वापस लगाओ, आपको मिलेगा क्लोजिंग। ऐसा करके निकालना है आपको, इसी को बोलते हैं अनवाइंडिंग। अनवाइंडिंग का एंट्री क्या रहेगा? अनवाइंडिंग का एंट्री रहेगा इंटरेस्ट एक्सपेंस टू प्रोविजन। एकदम सिंपल सा एंट्री। हर साल ये एंट्री मारते हुए चलना, जब हर साल ये एंट्री मारोगे तो आपका प्रोविजन 5 लाख पहुंच चुका है, मुबारक हो। तो जब 5 लाख पहुंच चुका है तो बस पे ऑफ कर दो अभी, provision to cash bank, simple. एक बात ध्यान रखना, एक सवाल पूछो आपसे, क्या अनवाइंडिंग का इंपैक्ट मेरे पीपी के कॉस्ट में आता है क्या? जैसे देखो मैंने जितना प्रेजेंट वैल्यू है, जितना प्रेजेंट वैल्यू है वो तो कॉस्ट में ऐड किया पीपी के, लेकिन क्या अनवाइंडिंग का इंपैक्ट <coughs> क्या अनवाइंडिंग का इंपैक्ट मेरे पीपी के कॉस्ट में आता है क्या? सोच समझ के बताओ। नहीं आता है। परफेक्ट आंसर। जो अनवाइंडिंग है उसका इंपैक्ट तो जा रहा है प्रॉफिट एंड लॉस में और जा रहा है प्रोविजन में, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। तो सबसे पहले मेरे को आरती ने आंसर किया कि नहीं आता सर, उसमें पीपी में कोई इंपैक्ट नहीं आता, no effect of unwinding to PP, very good answer. सबको समझ में आया ये वाला पार्ट? यस, ठीक है। चलो अच्छा, एक और सवाल आ सकता है, सर हमको लग रहा था कि 5 लाख इंकर करना है, 2-3 साल के बाद मालूम पड़ा 5 नहीं 8 लाख इंकर करना है। फिर इसके बारे में बात आगे करूंगा, एक अलग कंसेप्ट है अपने पास, point number 13, changes in decommissioning. तो इसकी बातें यहां नहीं कर रहा हूं। तो यहां मैं जो एग्जाम्पल लिया है, मैं ऐसा मानता हूं कि जो मेरे को अमाउंट लगा था उतना ही अमाउंट अराइज हुआ है। मेरे को 5 लैक्स लगा था, रियल में 5 लैक्स ही पे किया है मैंने। ऐसा एस्टिमेट में चेंज हुआ, क्या करेंगे उसकी बातें बाद में करूंगा मैं। क्लियर है वाला पार्ट क्या? यस सर, आगे बढ़ो सर, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो सर, आगे बढ़ो। तो ये क्या हो गया अपना, ये हो गया अगर आपने एसेट परचेज किया तो क्या क्या आएगा। अब देखो परचेज वाला पॉइंट पूरा हो गया, ये सब ए बी सी और डी भी हो गया मेरा, ठीक है, ये भी हो गया मेरा डी कमिश्निंग वाला पॉइंट। तो डी कमिश्निंग अपन लेंगे प्रेजेंट वैल्यू पे और बाद में क्या करेंगे, unwinding at each year end. तुम समझे? यस। अब है ना, अगर आप देखोगे ध्यान से, अगर आपने एसेट परचेज किया है तो क्या क्या आना चाहिए परचेज के अंदर, है ना। तो उसमें क्या बोलते हैं, refer note number 1 and 2। मेरा नोट नंबर 1 तो रिफर हो गया, मेरा नोट नंबर 1 तो हो गया, अभी नोट नंबर 2 पढ़ना है अपने को। Note number 2 talks about deferred consideration, it talks about deferred consideration. अब इसका मतलब क्या है, समझने का ट्राई करते हैं, ठीक है। सपोज मेरा है ना, सपोज ऐसा मान लो लैपटॉप खराब हो गया, तो मेरे को लैपटॉप लेने का था, तो मैं गया एक शॉप में जिसका नाम है क्रोमा। तुमको पता है Croma? Croma is a electronic shop जहाँ इलेक्ट्रॉनिक सामान मिलता है। तो क्रोमा में ना मेरा स्टूडेंट काम करता था, ऐसा मान लेते चलो अपना कौन है, ऐसा मान लेते हैं अपन कि चलो वहां लखन काम करते हैं, है ना, राम लखन, है ना, 1 2 का 4, 4 2 का 1, माय नेम इज लखन, तो वहां लखन काम करते हैं। Lakhan was the manager, I am a manager, ठीक है। तो मैंने लखन, लखन आया मेरे पास, बोला अरे सर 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 क्या लेने आए हो? मैंने बोला मैकबुक, मैंने बोला लैपटॉप दिखाओ। तो लखन आया मेरे पास डेल का लैपटॉप लेकर सस्ता सा, बोलता सर ओनली 40,000। मैं बोला ए आकाश कंदोई आया महंगा दिखाओ। तो वो आया मेरे पास डेल का, डेल का नहीं एचपी का लेकर, बोलता सर एचपी का लैपटॉप है एकदम फोल्डेबल है, 1 लाख रुपीज ओनली। मैंने बोला ए आकाश कंदोई आया महंगा दिखाओ, है ना। तो उसके बाद वो आया मैकबुक लेकर, बोलता सर Only and only two lakh rupees. मैंने बोला सबसे महंगा यही है तुम्हारे पास? तो बोलता है हाँ सबसे महंगा यही है। मैंने बोला ठीक है चलो ये सस्ता सा मैकबुक पैक कर दिया जाए। तो उसने मेरे लिए मैकबुक पैक किया, कितने का मैकबुक उसने पैक किया मेरे लिए, उसका प्राइस है two lakh rupees. Very good, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, आगे आगे मैं क्या बोल रहा हूँ, आगे मैं ये कह रहा हूँ आपसे, उसने जैसे उसने मैकबुक पैक किया, मैंने पकड़ा मैकबुक और मैं मैकबुक लेके जाने लग गया, ठीक है। मैं बोला चलो लेके जाता हूँ मैकबुक। तो उसने मेरा ऐसा हाथ थाम लिया। किसने? लखन ने मेरा हाथ थाम लिया। मैंने बोला Lakhan please don't try to be romantic. तो अरे वो बोलता है ओ सर रोमांटिक रोमांटिक नहीं। बताओ उसने मेरे को क्यों रोका, बताओ क्यों रोका उसने मेरे को? हाँ क्योंकि परफेक्ट आंसर, पैसा कौन देगा, है ना। तो लखन ने सर हाथ थाम लिया मेरा, बोला ओ सर पैसा दो। मैंने बोला अरे यार लखन मैं तो पैसे के बारे में बात करना भूल ही गया, मैं भी कितना क्यूट हूं। वो बोलता है सर क्यूट वूट नहीं, पैसा दो। तो मैंने बोला अरे लखन मैं क्या कह रहा था कि थोड़ी कड़की चालू है, थोड़ा है ना, मतलब ऐसे पैसे की कमी है, तंगी चालू है, तो पैसा थोड़े समय बाद तो चलेगा क्या? लखन मन में सोच रहा है, एक तरफ बोलता है महंगा लैपटॉप दिखाओ, एक तरफ पैसा है नहीं, पता नहीं आ जाते कैसे कैसे मुंह उठा के। बताओ लखन मेरे बारे में ऐसा सोच रहा है यार, ऐसा ये कोई बात हुई क्या यार, गाइस समोन कमोन यार, चलो ठीक है। तो है ना, मैंने उसको बोला लखन पैसे की तंगी है, पैसा एक साल के बाद दूंगा चलेगा क्या? तो उसने बोला सर चलेगा ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो after one year when you are making the payment, Lakhan ने बोला सर लेकिन अगर एक साल के बाद पैसा दोगे ना तो दो लाख नहीं लूंगा आपसे, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड लूंगा आपसे। कितना लेगा? टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड लेगा। अब मेरे को बताओ लखन ने मेरे से एक्स्ट्रा ट्वेंटी थाउजेंड क्यों चार्ज किया, बताओ। एक है rocks, Lakhan shock, very good. बताओ। हाँ लखन ने बोला सर इंटरेस्ट का पैसा ले रहा हूं आपसे, तो वेरी गुड आंसर। तो वो इंटरेस्ट का पैसा ले रहा है मेरे से, तुम समझे क्या? तो वो जो इंटरेस्ट मेरे से ले रहा है ट्वेंटी थाउजेंड का, ये इंटरेस्ट आपके कॉस्ट में ऐड नहीं होएगा, बराबर। ये इंटरेस्ट जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। तो आपकी असेट की कॉस्ट कितनी होगी? आपकी असेट की कॉस्ट टू लैक्स ही होगी। इसको बोलते हैं डेफर्ड कंसिडरेशन। जब आप पेमेंट डेफर कर रहे हो तो शायद आप एक्स्ट्रा पे कर रहे रहोगे, तो जो भी एक्स्ट्रा पे कर रहे हो ना वो कॉस्ट में मत ऐड करना, बराबर। वो इंटरेस्ट है आपके लिए। पीपी की कॉस्ट आप दो लाख ही मानोगे, समझ रहे हो क्या? क्यों? ये जो एक्स्ट्रा ट्वेंटी थाउजेंड भर रहे हो या पीपी के लिए नहीं भर रहे हो, या आप एक्स्ट्रा क्रेडिट पीरियड अर्न करने के लिए भर रहे हो, ध्यान रखना, तो कैपिटलाइज नहीं होगा। अच्छा, किसी के मन में सवाल आएगा कि सर वो हमने एक कहीं तो पढ़ा है, एक बोरोइंग कॉस्ट नाम की चीज होती है, वो बोरिंग कॉस्ट तो कैपिटलाइज हम करते हैं ना भाई, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। ऐसा मान लो ये कोई क्वालिफाइंग असेट नहीं है जिसको अगर बोरिंग कॉस्ट को पता है, वहां होता है क्वालिफाइंग असेट वगैरह कुछ, अगर वो कोई क्वालिफाइंग असेट नहीं है बराबर, तो मैं ऐसा मानता हूँ ना ये कोई क्वालिफाइंग असेट है ना कोई मैं ना कोई बोरिंग कॉस्ट की बात कर रहा हूँ, मैं नॉर्मल इंटरेस्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो नॉर्मल इंटरेस्ट तो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, बोरिंग कॉस्ट की बातें मैं उस रिस्पेक्टिव इंडेक्स में करूंगा, ठीक है, ध्यान रखना। तो इंटरेस्ट जो भर रहे हो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, पीपी की कॉस्ट आपके लिए दो लाख रुपया ही रहेगी, simple, done and dusted. This was a deferred consideration. तो इसलिए बोलता है परचेज प्राइस निकालते समय refer note number one and two, दोनों नोट रिफर करना प्लीज, ठीक है। तो ठीक है, हमने रिफर तो कर लिया सर, नोट नोट वन भी रिफर कर लिया, नोट टू भी रिफर कर लिया, वेरी गुड। क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ आप लोग के साथ? Can I proceed further? Yes. अच्छा मैं एक और चीज बोलूंगा, जैसे अपन ने यस्टरडे डिसाइड किया था, अगर कुछ भी ऐसी क्वेरी रह जाती है ना तो मैं अपने चैप्टर के फ्लो के बीच में अगर नहीं टेकअप कर रहा हूँ तो समझ लेना आप उसको लास्ट में पूछ सकते हो, ठीक है। That is a better way ना, क्योंकि मेरा फ्लो टूट जाएगा, फिर अपन पढ़ नहीं पाएंगे ना, आगे आगे प्रोसीड नहीं कर पाएंगे, इसलिए चलो। अब था अगर आपने परचेज किया, ये बात तो हो गया। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, अगर आपने असेट को क्या किया है, अगर आपने असेट को सेल्फ कंस्ट्रक्ट किया, फिर सेल्फ कंस्ट्रक्ट किया मतलब खुद बना रहे बैठ के, खुद मैन्युफैक्चर कर रहे असेट को, तो बोलता है use the same principles as that of purchase asset. तो जो आपने परचेज के लिए डिस्कस किया ना, सेम चीज एप्लीकेबल होगी सेल्फ कंस्ट्रक्ट के लिए, बस फर्क इतना रहेगा वहां परचेज प्राइस नहीं आएगी, वहां जो भी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो आ जाएगा, बाकी सब कुछ सेम है, non refundable taxes, directly attributed expenses, वो सब सेम है, ठीक है। तो सेल्फ कंस्ट्रक्ट कर रहे हो तो use the same principles as that of purchase asset. हाँ, इसमें एक और चीज आ सकती है, जब भी जो जिसकी मैंने बात की बोरिंग कॉस्ट, उसका रिस्पेक्टिव इंडेक्स है IND AS 23, ठीक है, वो मैं रिस्पेक्टिव IND AS में बात कर लूंगा। तो सेल्फ कंस्ट्रक्ट वाले केस में बोरिंग कॉस्ट भी आ सकता है, वो अपन ने IND AS 23 पढ़ा है अब तक नहीं, तो वो अपन IND AS 23 पढ़ेंगे तो समझ जाएगा अपने को, अभी छोड़ दो। <coughs> ये था अगर आपने असेट क्या किया, सेल्फ कंस्ट्रक्ट किया है तो। सब लोग को यहां तक क्लियर है क्या मेरे हीरो लोग? पक्का यहां तक क्लियर है? Very good. अब एक काम कर लो, आप सब लोग एक दो मिनट का ब्रीदर ले लो, है ना, क्योंकि अपन बहुत सारे कंसेप्ट पढ़ रहे हैं ना, तो थोड़ा ऐसे ब्रीदर ले लो, दो मिनट सांस ले लो ऐसा, ठीक है। तब तक मैं जरा पानी पी के आता है, भर के आता हूँ, मैं पानी लाना भूल गया आज, ठीक है। दो मिनट में आया मैं, तब तक तुम ले लो छोटा सा नन्ना सा ब्रेक, आया मैं।
चलो चेतन और कौन है, Saurabh. Next point is asset acquired by way of exchange. Exchange का मतलब समझता है तुम लोग को? बार्टर सिस्टम, बार्टर, एक हाथ दे एक हाथ ले, अरे एक हाथ दे एक हाथ ले मतलब एक असेट दो एक असेट लो, है ना। तो आ जाओ एक्सचेंज को लेकर अपन नोटबुक में एग्जांपल लिखेंगे। तो किधर है मेरा एक्सचेंज वाला कंसेप्ट, ये रहा। तो इधर लिखोगे नोटबुक में एग्जांपल, जहां मैं लिखता हूँ ना एनबी, एनबी मतलब नोटबुक में एग्जांपल। ये मैं पता है क्यों करवा रहा हूँ मार्किंग ऐसा, आपको बाद में समझेगा, उसका रेलिवेंस आपको जब रिवाइज करोगे तो मालूम पड़ेगा। आ जाओ फटाफट से आ जाओ, जल्दी जल्दी रिवाइज करेंगे इसको, बहुत सिंपल है। एक्सचेंज ऑफ असेट्स, ठीक है। तो एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर वन, एक कंपनी है एके लिमिटेड, ठीक है, बड़ा काफी फैला हुआ बिजनेस है, है ना, काफी फैला हुआ बिजनेस है इसका एके लिमिटेड का। अब सुनना इसने क्या किया, इसने किया एक्वायर किया, एक्वायर किया, एक्वायर मतलब समझता है इनकमिंग असेट, इसके लिए इनकमिंग असेट है आईफोन, ठीक है, आईफोन 14 ले लेते हैं, चलो सपने में ही सही आईफोन तो ले ले भाई, रियल में तो वन प्लस से गुजारा कर लेते हैं, सपने में तो आईफोन ले लेते। चलो तो आईफोन मैंने एक्वायर किया, बदले में क्या दिया, तो बदले में मैंने दिया, उसको बोलते हैं असेट गिवन अप। उसको क्या बोलते हैं, asset given up. Given up मतलब आउटगोइंग असेट बोलते हैं प्यार से इसको, ठीक है। आउटगोइंग असेट में दिया मैंने कैलकुलेटर। आप बोलोगे सर जो आपके साथ ऐसे एक्सचेंज कर रहा है उसका माथा खराब है क्या, आईफोन देके कैलकुलेटर ले रहा है। अरे कैलकुलेटर पता है कैसा है, ये कैलकुलेटर एकदम खास है, इसको तुमसे वैसा, ये स्कैनर है इधर स्कैनर, तुम इसको क्वेश्चन दिखाओगे ना सीधा आंसर देगा नहीं निकाल के बिना कैलकुलेशन के। ऐसा क्वेश्चन दिखाया इधर आंसर लिख के आएगा। क्या बात कर रहे हो सर, ये तो हमको भी चाहिए सर, सुन लो। <laughs> तो ऐसा एक्सचेंज हुआ है, ठीक है। आईफोन लिया, कैलकुलेटर दिया। आईफोन का फेयर वैल्यू कितना है बता देता हूं मैं आपको। आईफोन का फेयर वैल्यू इज 1 लाख, और ये जो कैलकुलेटर जो मैं दे रहा हूं, जो मैं कैलकुलेटर दे रहा हूं, इसका फेयर वैल्यू कितना है, इसका फेयर वैल्यू है 90,000, बट जो कैरिंग अमाउंट है, इसका carrying amount, carrying amount is 60,000, ठीक है, कैरिंग अमाउंट इज 60,000। अब मैं इसकी एंट्री कैसे मारूंगा, मेरी बात समझने का ट्राई करना, एकदम शांतिपूर्वक ठंडे दिमाग से एंट्री मारना है ना, यही वाला दिला दो फिर। सुन लो मेरी बात <coughs> सुन लो, व्हेन किसको चाहिए iPhone when you have rocket calculator. हाँ वेरी गुड, चलो एमसीक्यू में 30 में से 30 आएंगे, तुम ये कर लो पहले, ठीक है, तुम खेल लो। बताओ बाबा एमसीक्यू की प्लानिंग कर रहे हैं कि छापूंगा कॉपी करूंगा, ऐसा नहीं कि मेहनत से पास होऊंगा। सुन लो एंट्री क्या आएगी आपके लिए, कौन सा असेट अंदर आ रहा है, विच असेट इज इनकमिंग। मैं बोलूं आईफोन इज इनकमिंग असेट, तो आप बोलोगे आईफोन अकाउंट डेबिट, और क्या बाहर जा रहा है, कैलकुलेटर बाहर जा रहा है, तो बोलने का to calculator, to calculator account. Okay sir, अब है ना एक प्रण ले लो, इस दुनिया में कोई भी चीज बाहर जाएगी, इस दुनिया में कोई भी चीज बाहर जाएगी तो कौन से वैल्यू पे जाएगी, बाहर जाने वाली चीज हमेशा जाएगी बाहर एट कैरिंग अमाउंट, बराबर। तो बाहर क्या जा रहा है, कैलकुलेटर, कैरिंग अमाउंट है, है ना sir, 60,000। Perfect answer, very good Prashant, Nikita, Krishna, Prateek. एक अपने पास प्रतीक गांधी नाम का स्टूडेंट भी है, वो पता है स्कैम 1992 वाला हीरो है। चलो तो बाहर जाएगा कैरिंग अमाउंट पे। अब द क्वेश्चन इज आईफोन को कौन से वैल्यू पे रिकॉर्ड करेंगे, इसको बोलते हैं इनकमिंग असेट। तो इनकमिंग असेट को रिकॉर्ड करने के लिए अपने पास तीन प्रेफरेंसेस दिए हुए हैं, ठीक है, वो पढ़ लेते हैं अपन। इधर आ जाओ, तो इधर मैं लिखा देता हूँ, वी हैव बीन गिवन तीन three preferences. First preference is fair value of asset, fair value of asset given up, plus cash paid if any. First preference मतलब अगर ये अवेलेबल है तो पहले ये यूज करना, उसके बाद आता है सेकंड प्रेफरेंस। अगर पहला वाला अवेलेबल नहीं है तो फिर क्या यूज करेंगे? Fair value of asset acquired. अगर ये भी अवेलेबल नहीं है तो तीसरा प्रेफरेंस क्या यूज करेंगे? Carrying amount of asset given up plus cash paid if any. Okay, cash paid if any, ध्यान रखना। तो तीन प्रेफरेंस है। Okay, first preference is fair value of asset given up plus cash paid if any. Second preference is fair value of asset acquired and third preference is carrying amount of asset given up plus cash paid if any. अब सबसे पहले देखते हैं अपने पास क्या फर्स्ट प्रेफरेंस है क्या। Do we have the fair value of asset given up? हमने कौन सा असेट दिया है? गिवन अप तो है कैलकुलेटर, क्या हमारे पास इसका फेयर वैल्यू है? 90,000 है सर। कैश तो आपने कुछ भी नहीं दिया तो इग्नोर करो, तो इसका फेयर वैल्यू 90,000 है। तो अब जो इनकमिंग असेट है उसके लिए मैं इसकी फेयर वैल्यू यूज करूंगा। जो इनकमिंग असेट है उसके लिए मैं पहला क्या यूज करता हूं? Fair value of asset given up. तो इनकमिंग असेट जो आईफोन है उसको रिकॉर्ड करने के लिए I will record at 90,000। अगर ये फेयर वैल्यू नहीं होती तो, तो मैं देता second preference fair value of asset acquired. ये भी नहीं होता तो, तो third preference carrying amount of asset given up. ऐसा तो आपने आईफोन को रिकॉर्ड किया 90 पे, कैलकुलेटर गया 60 पे, डिफरेंस आएगा, that is the difference on exchange, profit, profit है आपके लिए, टू प्रॉफिट, एक्सचेंज पे गेन हो गया आपको, और ये रियलाइज्ड गेन है, समझ रहे हो, तो इसलिए जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। तो आप बोलते हो profit on exchange 30,000, simple. Pranay उसकी बात मैं क्वेश्चन में करूंगा, ठीक है, थोड़ा पेशेंस। ये नोशनल नहीं है, ये रियलाइज प्रॉफिट है भाई, बकायदा कैलकुलेटर बाहर गया ना मेरा। ऐसा मान लो 60,000 का कैलकुलेटर देकर आपने 90,000 का आईफोन ले लिया तो मजा आ गया आपको, प्रॉफिट हो गया, सिंपल। अब आपके मन में सवाल आएगा सर ऐसा क्यों है, fair value of given up को पहला प्रेफरेंस क्यों दिया है, फेयर वैल्यू ऑफ एक्वायर्ड को दूसरा प्रेफरेंस क्यों दिया है, है ना। आइडियली ये जो प्रेफरेंस है ये आईसीएआई के सोल्यूशन में यूज हुआ है। आपको पता है बेयर एक्ट में क्या लिखा है? बेयर एक्ट में ऐसा लिखा है कुछ, fair value of asset given up और acquired whichever is more clearly evident, whichever is more clearly evident, ऐसा लिखा है बेयर एक्ट में। लेकिन जब दोनों की फेयर वैल्यू अवेलेबल हो तो आईसीएआई ने अपने हर एक क्वेश्चन में गिवन अप को पहला प्रेफरेंस दिया है, गिवन अप को पहला प्रेफरेंस दिया है। तो आईसीएआई के सोल्यूशन के हिसाब से मैंने आपको तीन प्रेफरेंस बताया। रियल में बेयर एक्ट में ऐसा है, बेयर एक्ट में रियल में ऐसा बोला है fair value of asset given up और acquired whichever is more clearly evident, है ना। आप देख लो इधर, यहां लिखा भी है, मैंने बेयर एक्ट ही लिख के दिया इधर। फर्स्ट प्रेफरेंस क्या है, fair value of asset given up और acquired whichever is more clearly evident. अगर ये नहीं है तो फिर सेकंड प्रेफरेंस है carrying amount of asset given up, ऐसा।
सर माइंड रीडर हो क्या आप? कह सकते हो, वेरी गुड। सबको समझ में आया मैंने क्या बोला? यस सर समझ में आ गया। तो ठीक है, आईसीएआई के हिसाब से ये तीन प्रेफरेंस अपने पास है। आईसीएआई माई बाप, बात तो सही है। आईसीएआई ने बोला टू प्लस टू फाइव तो टू प्लस टू फाइव, चुपचाप लिख कर आना। डोंट क्वेश्चन आईसीएआई, है ना। आईसीएआई तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, बीवी की तरह है, कभी क्वेश्चन नहीं करते। तुम समझ रहे हो? हाँ, जैसे मेरी वाइफ कभी कभी क्या करती है, खाना बनाने का होता है ना तो पूछती है आज तेरा क्या खाने का मन है, है ना। तो मैं बोलता हूँ कि आज मेरा सपोज मटर पनीर खाने का मन है, तो बोलते हैं ठीक है आज बैंगन बना देती हूँ, बैंगन बनेगा आज घर पे। <laughs> तो, तो बीवी ने बोला बैंगन तो बैंगन, खत्म कहानी, बस। समझ सकते हैं सर। काफी लोग बोलेंगे सर हमको रिलेटेबल लगा नहीं, हम तो सिंगल है। वेरी गुड, आगे बढ़ू, आगे बढ़ जाते हैं। अब एक एग्जांपल देता हूं दैट यू विल सॉल्व। ओके आ जाओ, एग्जांपल नंबर टू, ए के लिमिटेड। सुन लो, अभी आपको सॉल्व करना है, ठीक है। Asset acquired, asset acquired is iPhone 14। अच्छा कोई बुद्धिमान ये भी बोलेगा सर वो तो पागल ही था, आईफोन जो एक लाख का है उसके बदले नाइन्टी थाउजेंड का कैलकुलेटर एक्सचेंज कर रहा है। अबे वो उसकी मर्जी, वो उसकी मर्जी है भाई, उसको दिख रहा होगा प्रॉफिट उसके अंदर, तुमको क्या है, तुम चुपचाप एक्सचेंज करो ना जो बोला है उसने। हाँ, असेट एक्वायर्ड आईफोन 14 लिया, ठीक है, इसकी फेयर वैल्यू है वन लाख, और गिवन अप असेट कौन सा है? Asset given up is calculator, asset given up is calculator, इसका फेयर वैल्यू था 90, कैरिंग अमाउंट 60। गिवन अप में आपने एक और आइटम दिया है, कैश दिया है, जिसका फेयर वैल्यू बोलो या कैरिंग अमाउंट बोलो, कैश में तो सेम ही होता है ना दोनों। कैश आपने दिया वर्थ ट्वेंटी थाउजेंड का, ठीक है। खुद एंट्री मारोगे, एंट्री तो बड़ा मारना सिंपल है, बराबर। आईफोन जो आ रहा है वो आएगा और ये तो बाहर जाएगा, ठीक है। मेरे को चाहिए प्रॉफिट या लॉस ऑन एक्सचेंज कितना आता है आपको, प्रॉफिट आता है कि लॉस आता है और कितना आता है वो अमाउंट चाहिए मेरे को, ठीक है। खुद से एंट्री मारने का ट्राई करोगे, मैं आपको दे रहा thirty seconds, okay, you will try. Even the recorded students please pause the video and try, time starts now, do it. चलो बताओ। ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मनमोजी। ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मनमोजी, करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। वन टू का फोर, फोर टू का वन, माय नेम इज लक। अरे तुम सॉल्व करो। <coughs> ट्वेंटी थाउजेंड, कोई बोलता है टेन थाउजेंड, कोई बोलता है प्रॉफिट फिफ्टी थाउजेंड। मजा आ रहा है गाइस, मजा आ रहा है, वाह। ट्वेंटी, किसी ने ट्वेंटी बोला, किसी ने फिफ्टी बोला, किसी ने टेन बोला, और, और मजा ही आ गया यार। संकेत, एक संकेत है और एक हर्ष है। चलो ट्राई किया सबने। एक संकेत है और एक हर्ष है और एक गौरंग भी है जिन्होंने मुझे करेक्ट आंसर किया है, है ना। द करेक्ट आंसर इज, वो करके दिखाता हूं ना, बस जिसको भी टेन थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड ऐसा आंसर आया, रॉन्ग है। <laughs> तो करेक्ट आंसर इज थर्टी थाउजेंड है। सर ये कैसे आ गया? सुन लो, एक बेसिक सिली मिस्टेक किया, देखने के बाद तुम खुद ही सर पकड़ोगे अपना। एंट्री क्या आएगी? आप बोलोगे आईफोन अकाउंट डेबिट, है ना, iPhone fourteen account debit to calculator to cash bank, ठीक है, अकाउंट। अब ये टू कैश बैंक क्यों किया सर आपने? अरे बाबा कैश भी तो बाहर जा रहा है ना, तो वो भी तो बाहर करोगे आप, ये भूल गए रह गए कैश बैंक। तो अब जो चीज, चीज बाहर जा रही है, कैलकुलेटर बाहर जा रहा है, बाहर जाएगा कैरिंग अमाउंट पे सिक्सटी थाउजेंड, कैश भी तो बाहर जा रहा है ना, तुम ये भूल जाते हो, बराबर। ये दो आइटम बाहर जा रहा है, तो ये दोनों बाहर जाने वाला आइटम है ऑलवेज एट कैरिंग अमाउंट। अब बात आती है आईफोन को रिकॉर्ड करने की। पहला प्रेफरेंस क्या है? Fair value of asset given up plus cash paid, क्या हमारे पास वो अवेलेबल है? Let's check it out. तो असेट गिवन अप हमारे पास कौन सा है? गिवन अप में हमारे पास है, हमने एक तो दिया है कैलकुलेटर, इसका फेयर वैल्यू नाइंटी थाउजेंड और प्लस कैश पेड क्यों बोला है ये आपको सिर्फ याद रहे इसलिए लिखा है। आइडियली जब मैं कहता हूं ना fair value of asset given up, तो इट इज इंप्लाइड कि कैश भी आएगा, बिकॉज कैश भी दे रहे हो आप, तो ये भी एक असेट गिवन अप की तरह ही तो है। तो आपने यहाँ दो असेट दिया है, एक कैलकुलेटर फेयर वैल्यू नाइंटी, एक कैश फेयर वैल्यू ट्वेंटी, टोटल मिला के वन लाख टेन थाउजेंड। तो आप आईफोन को रिकॉर्ड करोगे किस पे? वन लाख टेन थाउजेंड पे। चाहिए तो लिख दो कैसे आया, fair value of asset given up plus cash paid, bracket में नाइन्टी थाउजेंड प्लस ट्वेंटी थाउजेंड। अब आपको करेक्ट प्रॉफिट आ जाएगा, that is to P N L कितना आता है?
थर्टी थाउजेंड। मजा आ गया सर, परफेक्ट। चलो ये आपका नॉर्मल सेकंड एग्जांपल था जो मैंने कैश वाला पॉइंट भी आपके लिए क्लियर कर दिया, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। देखो एग्जाम्पल से क्लियर होता है, ठीक है, और अपन अच्छे से एग्जाम्पल लिख लिख के कर रहे हैं सब कुछ डिटेल में। आ जाओ आगे बढ़े, आगे बढ़ो सर। अब मेरे को एक और एग्जाम्पल लेना है, एक ऐसा एक्सचेंज, कभी कभी ऐसा बोलते हैं कि exchange lacks commercial substance, exchange which lacks commercial substance. Now what is the meaning of this exchange that lacks commercial substance? इसका मतलब क्या है? अब यहां ध्यान देना, इसका सिंपल सा मतलब ये है कि जब आप सेम नेचर का असेट एक्सचेंज करते हो, सपोज मैंने, अ, आईफोन 14 दिया ब्लैक कलर का, बदले में लिया आईफोन 14 ब्लू कलर का, है ना। तो आप जब सेम नेचर का असेट एक्सचेंज कर रहे हो तो उस केस में फिर इनकमिंग असेट को रिकॉर्ड करने के तीन प्रेफरेंस नहीं है आपके पास, ठीक है। तो कितना प्रेफरेंस है देखते हैं अपन। तो ऐसा मान लेते हैं कि here there is one guy AK, okay, हम इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं, ठीक है, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से। ऐसा मानते हैं इसके पास छोटी गाड़ी थी, कार थी इसके पास, उस कार का नाम था फरारी, फरारी की सवारी, ब्लैक कलर की थी इसके पास, <coughs> ठीक है। ये इसके लिए असेट गिवन अप है, ये वो ब्लैक कलर की फरारी देगा। इसका कैरिंग अमाउंट कितना था? Carrying amount was 1 C R, fair value was 1.2 C R. और दूसरा एक और आदमी है, दूसरा एक और आदमी अपने पास जिसका नाम ऐसा मान लेते हैं, चलो है सौरभ, जिसका नाम है सौरभ। सपोज इसके पास भी कार थी, फरारी ही थी, लेकिन रेड कलर की थी, ठीक है, रेड कलर की थी। तो आकाश के पॉइंट ऑफ व्यू से ये गिवन अप है और आकाश के पॉइंट ऑफ व्यू से ये है एक्वायर्ड, एक्वायर्ड बाय ए के, ठीक है। अब जब सेम नेचर का असेट एक्सचेंज हो रहा है ना, सेम नेचर मतलब देखो ना सेम है, सेम मॉडल, सब कुछ सेम, सिर्फ कलर अलग है, है ना। तो ऐसे केस में स्टैंडर्ड बोलते हैं we don't have multiple preferences, there is only one preference. जो भी इनकमिंग असेट है उसको आप रिकॉर्ड करोगे carrying amount of asset given up plus cash paid if any. ऐसा क्यों है वो भी बताऊंगा, टेंशन मत लो। तो जो आकाश कंदोई है, journal entry for Aakash Kandoi, एक एक क्या एंट्री मारेगा, उसके लिए रेड फरारी अंदर आ रही है तो बोलेगा Ferrari Red account debit. To कौन सी बाहर जा रही है? फरारी ब्लैक वाली, तो बोलेगा फरारी ब्लैक अकाउंट। अच्छा वैल्यू क्या रहेगा? तो जो बाहर जा रहा है वो तो कैरिंग अमाउंट पे बाहर जाएगा, तो हम बोलेंगे वन सी आर, और जो अंदर आ रहा है उसके लिए भी अभी सिर्फ एक ही प्रेफरेंस है, बिकॉज असेट सेम नेचर का था, और वो प्रेफरेंस क्या है? Carrying amount of asset given up. क्या है carrying amount of asset given up? One C R ही है। अब आप बोलोगे सर ऐसा क्यों, why carrying amount sir, why carrying amount, एक ही प्रेफरेंस क्यों दिया सर यहां? ऐसा मान लो जब आप सेम नेचर का असेट एक्सचेंज कर रहे हो ना, when you are exchanging the asset which are of same nature, standard wants you to avoid any profit booking. Standard wants to avoid any profit booking. वो चाहता है क्योंकि प्रॉफिट ना बुक हो एक्सचेंज में। क्यों? जब तुम सेम नेचर का आइटम एक्सचेंज कर रहे हो तो काय का प्रॉफिट? हाँ, तुम आईफोन देके कैलकुलेटर ले रहे हो, समझ में आता है, है ना, तुम कुछ आइटम देके नया असेट ले रहे हो, समझ में आता है। जब सेम नेचर का असेट है तो काय का प्रॉफिट? तो प्रॉफिट बुकिंग अवॉइड करने के लिए इनकमिंग असेट को आप आउटगोइंग वाले पे रिकॉर्ड करोगे, समझे? तो ये लिखा देता हूं, लिखो इधर, why carrying amount, because they want us to avoid booking any profit. They want us to avoid booking any profit on exchange. Simple. A G O जी लो जी सुनो जी, हो गया एक्सचेंज वाला कंसेप्ट भी हो गया, मजा आ गया सर, फील ही आ गया एकदम। क्या मैं आगे बढ़ूं गाइस आप लोग के साथ? बढ़ो ना सर आगे, काहे नहीं बढ़ते हो, बढ़ो। तो ये था note number one on exchange of assets, done and dusted. आगे बढ़ो सर। तो अब देखो, सुनो मेरी बात, अगर आपने असेट को परचेज किया है, अगर आपने देखो ये जो मैंने बात बोली ना आपको सेम नेचर का असेट, ये मेरे लिए बोलना बड़ा आसान है, रियल लाइफ में प्रूफ करना बहुत मुश्किल है। काफी लोग डिफरेंसेस निकाल पाएंगे ना कि भले ही दोनों सेम नेचर है लेकिन शायद ये नया वाला होगा पुराना वाला होगा, जो भी है वो रियल लाइफ की प्रॉब्लम रियल लाइफ में सॉल्व करना। क्वेश्चन में आपको इस तरीके से करना है, सिंपल। <coughs> अब सुन लो, अपन क्या पढ़ रहे हैं पहले। अच्छा कौन सा इंडेक्स पढ़ रहे थे अपन, नंबर क्या है इंडेक्स का? इंडेक्स तो याद है ना, इंडेक्स 16 पढ़ रहे, पीपी प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, ठीक है। अब इसमें मेजरमेंट पढ़ रहे थे, इनिशियल मेजरमेंट कॉस्ट पे, तो परचेज हो गया, सेल्फ कंस्ट्रक्ट हो गया, एक्सचेंज वाला हो गया। चौथा क्या है, अगर आपको असेट मिला है गवर्नमेंट ग्रांट में, फिर है ना, मतलब खैरात में मिला असेट, फिर तो उसकी बात हम इंडेक्स 20 में करेंगे, यहां नहीं करने की जरूरत, इंडेक्स 20 में करेंगे, ठीक है। अब अपन आ जाते हैं, इनिशियल मेजरमेंट हो गया, इनिशियल के बाद क्या है, सबसीक्वेंट मेजरमेंट।
ठीक है, इनिशियल के बाद है सब्सिक्वेंट मेजरमेंट। सब्सिक्वेंटली मेजर करने के लिए मेरे पास दो मॉडल है, दो मॉडल है। ये शायद मैंने आपको कल भी, येस्टरडे भी डिस्कस करवाया था, याद है लैंड वाला एग्जांपल? लैंड में दो मॉडल थे अपने पास, है ना, कॉस्ट या फेयर वैल्यू। तो वो जो कॉस्ट या फेयर वैल्यू है वो ऑप्शन अपने को ईयर एंड से मिलना शुरू होता है। फर्स्ट डे पे आप कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हो, ईयर एंड से ऑप्शन मिलता है कि ईयर एंड पे आप दो मॉडल है, या तो कॉस्ट मॉडल या फिर रीवैल्यूएशन मॉडल। आप जो चाहो वो फॉलो कर लो, मर्जी आपकी है। ओके, या तो कॉस्ट पे रखोगे या फिर रीवैल्यूएशन मॉडल फॉलो करोगे। सर कॉस्ट का मतलब क्या होता है समझाने का ट्राई करता हूँ, इधर ही बाजू में एग्जांपल लिख रहा था कॉस्ट मॉडल का। ठीक है, सपोज आपने पीपीई को एक्वायर किया at a cost of, PPE की बात करो, ठीक है, at a cost of ten lakhs, इसकी लाइफ थी टेन ईयर्स। ठीक है, अब आपने एक साल यूज किया तो आप बोलोगे एक साल यूज करोगे तो लेस क्या करोगे, वन ईयर का डेप्रिसिएशन लेस करोगे। बताओ कितना आएगा वन ईयर का डेप्रिसिएशन? तो बहुत डिफिकल्ट कैलकुलेशन बोल दिया ना मैंने, ten lakhs divide by ten years तो आएगा वन लाख। तो कैरिंग अमाउंट क्या रहेगा आपका at the end of year one? At the end of year one carrying amount will be nine lakhs. बस इसी को आपको, इसी को अपन क्या बोलते हैं, इसी को अपन बोलते हैं कॉस्ट पे रखना, कॉस्ट पे रखना। ठीक है, यस। अब अपन आ जाते हैं रीवैल्यूएशन मॉडल के ऊपर। रीवैल्यूएशन मॉडल में अपन किस तरीके से रखते हैं, बराबर, कंपनी की मर्जी है, कंपनी जो चाहे फॉलो कर सकता है, बट ऑफकोर्स आगे अपन बात करेंगे यूनिफॉर्मिटी को लेकर। <coughs> रीवैल्यूएशन मॉडल, अब इसमें क्या होता है, रीवैल्यूएशन का मतलब होता है फेयर वैल्यू पे रखना। ठीक है, आपको तो लिख दो, फेयर वैल्यू मॉडल भी कहते हैं इसको। यहाँ अपन रखते हैं फेयर वैल्यू पे, बट कैसे रखते हैं, फेयर वैल्यू ईयर एंड से निकालना शुरू करते हैं अपन। तो सपोज आपने सेम चीज, ये सेम असेट आपने एक्वायर किया था at a cost of ten lakhs, life was ten years, तो अपन सबसे पहले एक साल यूज करेंगे तो we will charge depreciation for one year, बराबर, तो वन लैक्स चार्ज करोगे तो कैरिंग अमाउंट कितना बचेगा at the end of year one, nine lakhs बचेगा। अब इसी दिन पे आपको देंगे fair value, fair value at the end of year one. तो सपोज फेयर वैल्यू आपको दिया ट्वेल्व लैक्स, तो रीवैल्यूएशन मॉडल के अंदर सोच समझ के बताओ मैं कौन से वैल्यू पे रखूंगा, मैं नाइन लैक्स पे रखूंगा या मैं ट्वेल्व लैक्स पे रखूंगा? Very good answer sir, revaluation model है ना तो ट्वेल्व लैक्स पे रखोगे आप, वेरी गुड। लेकिन मुझे असेट को नाइन लैक्स से ट्वेल्व लैक्स पे लेके जाना पड़ेगा ना, तो मुझे गेन बुक करना पड़ेगा। उसको मैं प्यार से कहता हूं रीवैल्यूएशन गेन। क्या कहता हूं मैं प्यार से इसको? रीवैल्यूएशन गेन थ्री लैक्स। याद है कहां जाएगा ये गेन? गेन कहां जाएगा? पढ़ा था ना अपन ने, कहां जाएगा? ए हे रहा नहीं जाता सर, ओसीआई में जाएगा।
कहाँ जाएगा ये गेन? ओसीआई में जाएगा, 3 लैक्स, ठीक है। तो गेन की एंट्री किसी को मारना सीखना तो अपन ने कल मारी भी थी यस्टरडे, अगर आपको याद रहेगा तो। आपकी एंट्री ऐसे रहेगी, PP to revaluation gain 3 lakhs 3 lakhs, बराबर, ठीक है। और ये गेन जाएगा आपका ओसीआई के अंदर, उसकी एंट्री मार के दिखा रहा हूँ और कुछ नहीं। अब जैसे ही आपने ये गेन बुक किया ना, मुझे आप बताओगे आपका नया वाला कैरिंग अमाउंट कितना हो जाएगा? पहले आपका कैरिंग अमाउंट दिख रहा था 9 लैक्स पे, अब इसी दिन पे आपने असेट की वैल्यू 3 लाख से बढ़ाई है, इसी दिन पे आपने असेट की वैल्यू 3 लाख से बढ़ाई है, तो वो 12 लाख हो जाएगा ना बाबा। हाँ, तो मेरा रिवाइज्ड, उसको मैं बोलता हूँ revised carrying amount, revised carrying amount at the end of year 1 will be 12 lakhs. अच्छा एक और बात सिखाऊं, very good answer Tejal, Lakhan, Suraj, Anushka, very good Mansi, very good Tushar, सही है, वेरी गुड संकेत। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, एक और बात सिखाऊं आपको, very good Harish, Lakshmi, very good Mahima, सही है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जब आपकी कैरिंग अमाउंट चेंज हुई, अब जब आप निकालोगे नेक्स्ट ईयर का डेप्रीसिएशन, 1 लाख नहीं आएगा वो। क्यों? 1 लाख का डेप्रीसिएशन इसके हिसाब से था जब कॉस्ट 10 थी और लाइफ 10 थी। अब जब कैरिंग अमाउंट चेंज होती है ना, तो your depreciation also changes prospectively, मतलब आने वाले सालों का डेप्रीसिएशन चेंज होएगा। अब वो कितना होएगा तो कैसे करोगे? एक साल के बाद आपकी लाइफ कितनी बची है, what is your remaining life, don't say 10 years, एक साल तो बीत चुका है ना, रिमेनिंग लाइफ इज 9 ईयर्स। तो अब आने वाले सालों का डेप्रीसिएशन, जैसे मैं बोलूँ अगर depreciation for year 2 will be how much, तो आपके ईयर 2 का डेप्रीसिएशन होगा 12 lakhs divide by 9 years, तो कितना आएगा? Very good answer Shubham, it is 1.33। कैसे आया सर मुझे ये? मैं बोलूँ 12 लैक्स डिवाइड बाय 9 ईयर्स, ऐसे। इसके बारे में, इस कैलकुलेशन के बारे में बहुत आगे अपन बात करेंगे बार बार, ये सब बेसिक चीज़ आपको मैंने बताई, ठीक है, ऐसी बेसिक चीज़ आपको मैंने बताई, ओके। तो ये मैंने सब्सिक्वेंट मेजरमेंट की बात शुरू की आपसे। एक आता है कॉस्ट मॉडल, एक आता है रीवैल्यूएशन मॉडल। कॉस्ट पे अपन क्या करते हैं, जिस वैल्यू पे खरीदा लेस डेप्रिसिएशन, इसी वैल्यू पे रखते हैं। रीवैल्यूएशन में क्या करते हैं, पहले कॉस्ट पे खरीदा, डेप्रिशिएट किया, ईयर एंड पे आ गए। ईयर एंड से आप फॉलो कर सकते हो फेयर वैल्यू मॉडल। तो ईयर एंड पे कैरिंग अमाउंट ये थी, ईयर एंड पे फेयर वैल्यू ये था, तो मुझे फेयर वैल्यू पे लाना है, तो एसेट की वैल्यू करी इंक्रीज। जैसे एसेट की वैल्यू इंक्रीज करोगे, कैरिंग अमाउंट अब 9 नहीं 12 हो जाएगा। तो अब आने वाले सालों का डेप्रिसिएशन चेंज होएगा, तो it will be the new carrying amount divide by the remaining life, ऐसा सिंपल, क्लियर वाला पार्ट। तो ये था आपका रीवैल्यूएशन मॉडल। <coughs> अब कॉस्ट मॉडल तो बड़ा सिंपल है, है ना, इस पर तो कुछ है ही नहीं। मेन आता है रीवैल्यूएशन मॉडल। अब इसके अंदर भी बहुत सारी बातें अपने पास करने को, देखो कितने पॉइंटर्स है, 1 2 3 4 5, मेले भैया की चांदी में जलूल जलूल आना, ऐसे 5 पॉइंट है अपने पास, है ना। तो हम क्या करें, अब एक छोटा सा ब्रेक ले ले, फिर करें ब्रेक के बाद, मेरे ख्याल से एक ब्रेक तो बनता है बॉस, तो है ना, अपन छोटा सा ले लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद करते हैं रिज्यूम। व्हाट से गाइस? यस, चलो, सो ब्रेक के बाद अपन ये रीवैल्यूएशन मॉडल से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है हीरो लोग? ओके सर, चलो, see you after the break guys, bye bye.
हाँ तो कितने टाइम में आओगे? It is 8:23 ना, कम बाय 8:38 शार्प पीएम। मैं एएम को पीएम बोलता हूँ, एट कोई तो 8:45 बोलता है। हाँ एक काम करो, कोई 9 बजे बोलता है, एक काम करो तुम आना ही मत, तुम आओ मत ना। 8:45, 9, 10, कोई बोलेगा सर मैं कल ही आता हूँ सीधा अभी, तुम चुपचाप आ जाओ, ठीक है, 38 को 15 मिनट मतलब 15 मिनट। ओके चलो, see you after the break, bye bye.
चलो कंटिन्यू करेगा हीरो लोग, ओ हीरो हीरोइन लोग, लेट्स कंटिन्यू। ओके, तो ये तुम लोग को यहां तक समझ आ रहा है क्या आपने जो पढ़ा? पक्का ना? चलो बहुत ही बढ़िया, शानदार शानदार जानदार मजेदार बिड़ू। चलो स्टार्ट करूं? So guys welcome back, welcome back, welcome back. चलो मैं क्या कह रहा हूं, कंटिन्यू करें क्या? सब समझ रहा है ना तुम लोग को यार? तुम लोग को समझ आ रहा है ना what we are trying to understand, है ना? वापस से बता दूं, अगर नोट्स लिखने में लैकिंग बिहाइंड हो रहा है तो रिवाइज कर तक बना लिया करो, चलेगा। मतलब जैसे दो तरह के होते हैं बच्चे, एक होता है जिनको जम जाता है लिखते लिखते, एक होता है जिनको पहले सुनना है बाद में आराम से लिखना है। वैसे अपने हिसाब से करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। चलो अब मैं आ रहा हूँ इसके ऊपर, we will discuss about revaluation model. अच्छा एक और चीज, जब मैं कोई पॉइंट पढ़ा रहा हूँ ना तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे फोकस करना। डोंट थिंक कि मुझे याद कैसा रहेगा। मेरी गारंटी है जब मैं लेक्चर के एंड में आज आपको रिवाइज कराऊंगा ना, पूरा रिवाइज कराऊंगा जो आपने पढ़ा है, स्टार्ट टू एंड सब याद रहेगा, मेरी गारंटी है वो, बराबर। वो भरोसा मेरे पे रखना, तुमको मेरे पे भरोसा है, मेरे को भगवान पे भरोसा है, है ना, तो अपन कर लेंगे। चलो बिड़ू बिड़ू मेरा बच्चा है तू। <laughs> चलो आ जाओ। <coughs> रिवैल्यूएशन मॉडल, ठीक है। अब क्या क्या है इसके अंदर, थोड़ा पांच पॉइंट है। पहला पॉइंट तो बड़ा सिंपल है, frequency of revaluation. What is the meaning of frequency of revaluation? Frequency of revaluation का मतलब होता है कि हमें जो फेयर वैल्यू है ये कब कब ढूंढे, हर साल में एक बार ढूंढे, हर महीने ढूंढे, दो तीन साल में एक बार ढूंढे, कब ढूंढे, तो उसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ रिवैल्यूएशन। कि अगर आप ये वाला मेथड फॉलो कर रहे हो, अगर आप ये वाला मेथड फॉलो कर रहे हो तो उस केस में हमको फेयर वैल्यू कितने बार, कितने फ्रीक्वेंटली ढूंढनी चाहिए, तो बोलता है डिपेंड्स। अगर असेट के वैल्यू में चेंजेस सिग्निफिकेंट एंड वॉलेटाइल है, मतलब असेट के वैल्यू में चेंजेस बहुत फ्रीक्वेंटली होते हैं, तो साल में एक बार ढूंढ लेना चाहिए। और अगर आपके असेट के वैल्यू में ज्यादा चेंजेस नहीं होते, जैसे होता है लैंड वगैरह, ज्यादा चेंजेस नहीं होता उसके वैल्यू में, तो तीन से पांच साल में एक बार किया तो भी चल जाएगा। मतलब ये तो कंपनी के एस्टिमेट के ऊपर डिपेंड करता है कि कंपनी को उस असेट को लेकर क्या लगता है, ठीक है, उसको बोलते हैं frequency of revaluation. Next point is treatment of accumulated depreciation on date of revaluation. अब ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको मैं स्टार मारूंगा। Treatment of accumulated depreciation on date of revaluation. ठीक है, चलो इसका मतलब क्या समझने का ट्राई करते हैं with the help of one example. एक एग्जाम्पल आओ लिखो, स्वाहा लिखो इधर example, treatment of accumulated depreciation. पहले तो समझने का ट्राई करो what is the meaning of accumulated depreciation, ये समझने का ट्राई करते हैं अपन। ठीक है, आओ आओ मुन्ना आओ। सपोज आपने एक पीपी खरीदा डे वन पे, उसकी कॉस्ट क्या थी, लेट्स से हंड्रेड लैक्स। ठीक है, अब ऐसा मान लो आपने पीपी को दो साल तक यूज किया, कितने साल तक, दो साल तक, लाइफ बता तो लाइफ फाइव इयर्स है, ऐसा मान लेते हैं लाइफ फाइव इयर्स है, तो आपने दो साल तक इसको यूज किया इस पीपी को, तो मतलब टू इयर्स हमने इसको यूज किया, तो हम क्या चार्ज करेंगे, लेस टू इयर्स का डेप्रीसिएशन चार्ज करेंगे। कितना आएगा रे डेप्रीसिएशन दो साल का, कितना आएगा, लाइफ फाइव इयर्स है तो फोर्टी, परफेक्ट आंसर फोर्टी लैक्स आएगा। ठीक है, क्या बचेगा आपका, carrying amount at the end of second year, end of year two, sixty lakhs बचेगा। ठीक है, अगर थोड़ा सा भी अंदाजा है तो इसको, इस हंड्रेड लैक्स को हम प्यार से बोलते हैं ग्रॉस ब्लॉक, है ना, इस फोर्टी लैक्स को हम प्यार से बोलते हैं अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन, और इस सिक्सटी को हम प्यार से बोलते हैं नेट ब्लॉक। तो what is the meaning of accumulated depreciation? जब से असेट खरीदा है तब से लेकर आज तक का डेप्रीसिएशन, उसको हम बोलते हैं अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन। ठीक है, ध्यान रखना। अब ऐसा मान लेते हैं हमने इसी दिन पे किया रीवैल्यूएशन, तो हमने निकाली fair value at the end of year two, year two के एंड पे, ईयर टू के एंड पे कितनी आई मुझे फेयर वैल्यू, तो लेट्स से seventy five lakhs fair value given है, ये तो गिवन रहता है, ठीक है, गिवन है, तो गेन आएगा ना आपको, रीवैल्यूएशन गेन आएगा कितने का, फिफ्टीन लैक्स का गेन आ रहा है मुझे, तो आपको भी आ रहा है क्या उतना गेन, फिफ्टीन लैक्स वन फाइव, यस आ रहा है सर, ठीक है। अब द क्वेश्चन इज, स्टैंडर्ड बोलता है जब आप रीवैल्यू करते हो, when you are doing this revaluation, तो आप पुराने वाले डेप्रीसिएशन का क्या करोगे, what will you do with this forty lakhs, ठीक है, वो समझने का ट्राई करते हैं। अच्छा एक बात और समझ लो, जब बैलेंस शीट दिखाते हैं तो प्रेजेंटेशन कुछ इस प्रकार होता है, Suppose gross block is 100 less accumulated depreciation it is 40, तो दिखता है नेट ब्लॉक 60। मतलब बेसिकली ये वर्किंग अपन नोट्स अकाउंट्स में दिखाते हैं और फिर नेट ब्लॉक आपके बैलेंस शीट में देता है 60 का, जो भी है तुम समझ गया ना कैसा होता है, ठीक है। अब द क्वेश्चन इज इसका क्या करूं, है ना, उसको बोलते हैं treatment of accumulated depreciation on date of revaluation. तो इसके दो ट्रीटमेंट कर सकते हो आप, इसको ट्रीट करने के दो तरीके हैं अपने पास, ठीक है। तो आप हेडिंग दे दो उधर, ये जो अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है कितने का था, रुपीज 40, इसको दो तरीके से ट्रीट किया जा सकता है। पहला, या तो आप इसको एलिमिनेट कर दोगे, निकाल के फेंक दो ये वर्दी, उसको बोलते हैं एलिमिनेट अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। और दूसरा मेथड कहता है आप इसको एलिमिनेट नहीं करोगे, do not eliminate accumulated depreciation. तो दो मेथड है मेरे पास, एलिमिनेट अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन और सेकंड है do not eliminate accumulated depreciation, ठीक है। अब एलिमिनेट करने का मतलब क्या होता है, आपके बुक्स में कैसे दिख रहा है ये 40 लेस करके, ये निकाल देना होता है आपको। कैसे एलिमिनेट करेंगे? तो अब डेप्रीसिएशन का ये जो होता है इसका बैलेंस कैसा होता है, मतलब जैसे पीपीई का डेबिट बैलेंस होता है बिकॉज ये असेट है, वैसे ये जो होता है ना जो अपन ग्रॉस ब्लॉक से लेस करके दिखा रहे हैं, ये आप असेट साइड में नेगेटिव दिखा रहे हो, मतलब it is just like a liability balance, it has just like a liability balance. Asset side में नेगेटिव दिखाना मतलब लायबिलिटी की तरह हो गया ना वो, it has, it has a balance like a liability, मतलब इसका क्रेडिट बैलेंस होता है अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का। तो इसको बाहर निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, लायबिलिटी को बाहर निकालने के लिए हम डेबिट करते हैं, ध्यान रखना। सो आप एंट्री कुछ इस प्रकार मारोगे, सुन लो, मैं पहला वाला पार्ट सिखा रहा हूं जहां मुझे एलिमिनेट करना है। तो एंट्री कुछ इस प्रकार आएगी, accumulated depreciation account debit. Sir debit क्यों, बाहर निकालना ना इसलिए। 40 किसके अगेंस्ट बाहर निकालूंगा, you will eliminate against the gross block. तो आप बोलोगे ग्रॉस ब्लॉक भी कम हो जाएगा आपका, तो आप बोलोगे टू ग्रॉस ब्लॉक पीपीई का। तो ग्रॉस ब्लॉक कम करने के लिए क्रेडिट करना पड़ेगा बिकॉज असेट का डेबिट बैलेंस होता है, तो भ-, कम करने के लिए क्रेडिट किया, ठीक है। तो इसको बोलते हैं एलिमिनेट कर देना। इससे आपने क्या किया, आपका जो पुराना बैलेंस पड़ा था डेप्रिसिएशन के नाम से बाहर हो गया और ग्रॉस ब्लॉक भी कम हो गया। और सेकेंड एंट्री, ये पहली एंट्री है, और सेकेंड एंट्री आपकी आएगी ये गेन को बुक करने की एंट्री। क्या एंट्री मारोगे इसका, 60 से 75 हो गया तो पीपीई का वैल्यू बढ़ गया ना, तो गेन के एंट्री मारोगे। कैसे मारेंगे एंट्री, हम कहेंगे PPE account debit two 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 to revaluation gain.
जाएगा ओसीआई में, फिफ्टीन फिफ्टीन। तुमको समझा क्या हुआ इधर? यस, इसको बोलते हैं एलिमिनेट करना। अब जब एलिमिनेट करोगे तो काफी बच्चे पूछेंगे बैलेंस शीट में क्या इंपैक्ट रहेगा इसका, दिखाता हूँ बैलेंस शीट का इंपैक्ट है इसका, सुन लो। तो ये आपकी बैलेंस शीट रही। पहले आपका कैसा दिख रहा था? पहले आपका ग्रॉस ब्लॉक हंड्रेड पे दिखा करता था, अब आपका ग्रॉस ब्लॉक हंड्रेड पे नहीं दिखेगा, आपने फोर्टी से कम कर दिया उसको। तो अब कुछ इस प्रकार होगी आपकी प्रेजेंटेशन। आप बोलोगे पीपी, पीपी में मेरा ग्रॉस ब्लॉक हो या नेट ब्लॉक हो, वो दोनों सिक्सटी हो चुका था, बराबर। कोई भी डेप्रिसिएशन पुराना वाला नहीं बचा था, ये ग्रॉस ब्लॉक नेट ब्लॉक दोनों सिक्सटी पे आ चुका था, बराबर। पुराना कुछ भी डेप्रिसिएशन नहीं बचा था। और बस अभी मैंने गेन बुक करके इसकी वैल्यू फिफ्टीन से बढ़ाई है, तो अब मेरा पीपी का नेट ब्लॉक और ग्रॉस ब्लॉक दोनों हो चुका है सेवेंटी फाइव, दोनों हो चुका है सेवेंटी फाइव। अब जो भी आप फ्यूचर में चार्ज करोगे डेप्रिसिएशन, उसका एक फ्रेश अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन बनना शुरू होएगा, बराबर। ये पहला मेथड है जिधर आपने क्या किया, एलिमिनेट कर दिया पुराने वाले डेप्रिसिएशन को, उसकी यादें भुला दिया आपने, बराबर। जैसे ही आपने कोई नया जीवन साथी ढूंढ लिया, जैसे ही आपने कोई नया जीवन साथी ढूंढ लिया, नया फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड कर लिया, तो पुराने वाले को भुला दिया, उसके सारे गिफ्ट बाहर निकाल के फेंक दिए सर। अब समझ, अब समझ आए। <laughs> चलो second point is do not eliminate accumulate depreciation. <coughs> एक कोई बच्चा आके बोल सकता है सर मुझे नहीं करना एलिमिनेट, मुझे उसको दिखाना है एज इट इज, तो कैसे दिखाओगे? तो इस केस में तीन स्टेप है। कितने स्टेप्स है? Three steps, there are three steps, ठीक है। सबसे पहला स्टेप है फाइंड द परसेंटेज गेन। आपको क्या हुआ है? आपको हुआ है रिवैल्यूएशन गेन, आपको हुआ है रिवैल्यूएशन गेन, वो परसेंटेज गेन ढूंढो। अनुष्का यस और करेक्ट है ना? तो परसेंटेज गेन कैसे ढूंढते हैं अपन? Revaluation gain divide by the carrying amount into hundred. कितना था आपको रिवैल्यूएशन गेन? आपका गेन का amount was fifteen divide by the carrying amount of sixty, carrying amount sixty था जब गेन हुआ आपको, तो fifteen divide by sixty into hundred. तो मुन्ना लोग कितना आता है तुम लोग? मेरे ख्याल से it comes to twenty five percent, twenty five percent आया आंसर आया। अब जब परसेंटेज गेन ढूंढ लिया ना, इस परसेंटेज गेन को दो अमाउंट पे अप्लाई करना। कितने अमाउंट पे? दो अमाउंट पे। कौन से दो अमाउंट? इस परसेंटेज गेन को आप अप्लाई करोगे एक तो ग्रॉस ब्लॉक के ऊपर और एक अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के ऊपर, बराबर। ये ट्वेंटी फाइव परसेंट को दो अमाउंट पे अप्लाई करना, ग्रॉस ब्लॉक के ऊपर और ये डेप्रिसिएशन के ऊपर। करता हूं, आ जाओ। तो second, apply percentage gain on gross block and accumulated depreciation. कैसे लगाओगे? ग्रॉस ब्लॉक था कितना? इट वाज हंड्रेड, हंड्रेड पे लगाओ ट्वेंटी फाइव परसेंट, अमाउंट आएगा आपका ट्वेंटी फाइव। ये कितना था? ये आपका था फोर्टी, फोर्टी पे लगाओ ट्वेंटी फाइव परसेंट, कितना आएगा? टेन, बराबर ट्वेंटी फाइव और टेन आएगा मेरे ख्याल से। अब जैसे ही आपने ये अमाउंट निकाला ट्वेंटी फाइव टेन, ग्रॉस ब्लॉक और डेप्रिसिएशन दोनों को इतने वैल्यू से इंक्रीज कर दो, दोनों को इतने वैल्यू से इंक्रीज कर दो, तो मैं बोलता हूं दोनों को इंक्रीज कर दो, increase both, increase the gross block by twenty five, increase the net block, increase the depreciation by rupees ten. तो इसके लिए एंट्री मारनी पड़ेगी, सिखाता हूं मैं एंट्री क्या रहेगी। Pass journal entry the step number three. Gross block बढ़ाना है, ग्रॉस ब्लॉक बढ़ाना है, असेट बढ़ाना है तो डेबिट करूंगा, तो gross block PPE account debit कितना? ट्वेंटी फाइव। टू डेप्रीसिएशन भी बढ़ाना है, बढ़ाना है, याद है ये अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन का क्रेडिट बैलेंस होता था, तो इसको बढ़ाने के लिए क्रेडिट करेंगे, तो we will say to accumulated depreciation कितना? टेन। बाकी सर, बाकी कुछ डिफरेंस आ रहा है ना, वो डिफरेंस का अमाउंट बाय डिफॉल्ट आपके रीवैल्यूएशन गेन के अमाउंट से मैच करेगा, बराबर। तो डिफरेंस का अमाउंट आएगा पंद्रह, to revaluation gain OCI fifteen, revaluation gain OCI fifteen, ठीक है। अब इसका इंपैक्ट क्या रहेगा मेरे बैलेंस शीट पे ये भी देख लो। मेरा बैलेंस शीट ये सब करने के बाद कुछ इस प्रकार दिखेगा। जो मेरा ग्रॉस ब्लॉक पहले हंड्रेड पे हुआ करता था, आपने उसको ट्वेंटी फाइव से बढ़ा दिया, तो अब वो हो गया वन ट्वेंटी फाइव, बराबर। जो मेरा डेप्रीसिएशन, मैंने एलिमिनेट नहीं किया इसको, एलिमिनेट नहीं किया इसको, जो फोर्टी पे दिखा करता था उसको आपने टेन से बढ़ा दिया, तो वो हो गया आपका फिफ्टी। तो बचने इस ये करने के बाद बचेगा आपका नेट ब्लॉक, बाय डिफॉल्ट वो सेवेंटी फाइव आ जाता है, बाय डिफॉल्ट वो सेवेंटी फाइव आ जाता है, बाय डिफॉल्ट डायरेक्टली वो उसी वैल्यू पे आता है। कौन सी वैल्यू पे? रिवाइज्ड वैल्यू पे आ जाता है आफ्टर रीवैल्यूएशन, आफ्टर रीवैल्यूएशन, ठीक है, यस। अब है ना आपके मन में एक सवाल आएगा, ये लिखा आपने, अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर ये ये क्यों कर रहा हूं मैं, ये मैंने क्यों दोनों को इंक्रीज किया है ना, ये मैंने क्यों निकाला परसेंटेज गेन, चुपचाप डायरेक्टली सौ और फोर्टी पे रख देते, क्या दिक्कत थी? ऐसा नहीं कर सकते आप। मेरे को बात बताओ, जब आप रीवैल्यू करते हो तो कैरिंग अमाउंट बढ़ता है ना, मतलब अगर आपने यहां रीवैल्यू किया तो आपका नेट ब्लॉक बढ़ा है ना, मुझे बताओ नेट ब्लॉक कितने से इंक्रीज हुआ है? तो पहले आपका नेट ब्लॉक 60 हुआ करता था, आपने 25% से उसको इंक्रीज किया है, अगर परसेंटेज वाइज देखूं तो, क्योंकि 60 से वो 75 हो रहा है ना, तो वो 25% से इंक्रीज हो रहा है। तो जब आपका नेट ब्लॉक 25% से इंक्रीज होता है ना, तो स्टैंडर्ड बोलता है इन दोनों को भी आप 25% से इंक्रीज करो, अगर आपको इन दोनों को अपने बुक्स में रखना है तो। या तो दोनों को सेम वैल्यू से इंक्रीज करो, या फिर इस, इसकी यादों को मिटा दो जो आपने फर्स्ट मेथड में किया था। यूनिफॉर्मिटी मेंटेन रहे इसलिए। तो बोलते हैं नेट ब्लॉक क्योंकि आपका 25% से बढ़ रहा है ना, तो बाय डिफॉल्ट ये दोनों भी बढ़ना चाहिए। तो ये जो मैंने आपको स्टेप्स दिए ना, वो इसीलिए दिए, पहले परसेंटेज गेन निकालो, फिर ये परसेंटेज को दोनों पे अप्लाई करो, ताकि हम दोनों को इतने वैल्यू से बढ़ा सके, दोनों को उसी परसेंटेज से बढ़ा सके। इसलिए तुमको समझ आया। अब अगर मुझे दोनों मेथड को समराइज करना हुआ तो कंपनी के पास दो ऑप्शन है। जब आपका नेट ब्लॉक 60 से 75 हो रहा है तो या तो इसको निकाल दो, एलिमिनेट कर दो, तो सिंपल है, एलिमिनेट करने के लिए इसको डेबिट करो, ग्रॉस ब्लॉक कम कर दो, अभी आपका नेट ब्लॉक ग्रॉस ब्लॉक दोनों सेम हो गया, और बस फिर गेन बुक कर लो अलग से, ठीक है। सेकेंड मेथड है कि अगर आपको दोनों को रखना है अपने बुक्स में, तो भाई जितने परसेंटेज से नेट ब्लॉक बढ़ रहा है उतने ही परसेंटेज से दोनों को बढ़ाओ। उसके तीन स्टेप है, find the percentage gain, apply the percentage gain upon two amounts, और बस पास जर्नल एंट्री। तो जो दो अमाउंट है उतने से इंक्रीज करो, बैलेंसिंग फिगर बाय डिफॉल्ट आपका रीवैल्यूएशन गेन पे ही आना चाहिए। सबको समझा? यस। अब आप कोई भी मेथड करो तो फर्क नहीं पड़ता, कंपनी की मर्जी है, ठीक है। अच्छा, और फ्यूचर में जब, अच्छा एक और चीज पूछूं, फ्यूचर में जब कंपनी डेप्रिसिएशन चार्ज करेगा प्रोस्पेक्टिवली, मतलब नेक्स्ट ईयर थर्ड ईयर से चार्ज करेगा डेप्रिसिएशन, जैसे दो साल बीत चुके थे ना यहाँ, तो जब थर्ड ईयर से व्हेन इट विल डेप्रिशिएट, तो वो किस वैल्यू को डेप्रिशिएट करेगा? मैं बोलूं वो तो रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट 75 पे चार्ज करेगा डेप्रिसिएशन, ध्यान रखना है बात। तो it will charge depreciation upon 75। I hope this is clear to everyone. Yes, किसी ने पूछा इसका पीएनएल पे क्या इंपैक्ट है? नो इंपैक्ट ऑन पीएनएल है सर, ठीक है, चलो <coughs> क्लियर। अब ये आपको मेथड समझ आया कि नहीं आया है, इसके लिए मैं एक क्वेश्चन कर लूँ तो मजा आ जाएगा ना। अभी जब देखो एक बात ध्यान रखना, जब कंसेप्ट पढ़ते हैं ना तो कभी भी अपने आप से ये एक्सपेक्ट मत करना कि मुझे 100% समझना चाहिए। इंसान का दिमाग है, जब आप एक बार पढ़ोगे तो 30-40% समझ में आता है, जब एक बार क्वेश्चन करोगे तो उस अंडरस्टैंडिंग में इंक्रीमेंट होता है। तुम समझ रहे हो? मतलब एक क्वेश्चन करेंगे अभी तो शायद वो 70-80% आएगा, फिर जब घर पे रिवाइज करोगे तब ऑल फुल प्रूफ बनोगे। तो ये बात ध्यान रखना, पहली बार पढ़ रहे हो तो अपने आप से एक्सपेक्ट मत करना कि मुझे एकदम वर्ड टू वर्ड आना चाहिए, नहीं आएगा भाई। तुम, मैं तो बहुत बार पढ़ा चुका हूं ना, ध्यान रखना। तो तुम जब फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो ऐसा बेसिक बेसिक समझा, हाँ सर थोड़ा थोड़ा समझ गया, काफी उतना, ध्यान रखना, ठीक है। किसी ने पूछा एग्जाम में कौन सा करना है, दोनों करके दिखाना होता है एग्जाम में, ठीक है। चलो इसके लिए अपन एक बढ़िया क्वेश्चन कर लेते हैं। मेरे ख्याल से इट इज इलस्ट्रेशन नंबर 23। आ जाओ उधर, पहुंच गया 23 के ऊपर, आ जाओ। क्या बोलता है देख लो, एलडीआर क्वेश्चन है, दिस इज एलडीआर। कल मैंने बताया था ना आपको एलडीआर का मतलब क्या होता है। कुछ हो ना हो इन क्वेश्चन को तो आपको लिख के प्रैक्टिस करना ही चाहिए, बाकी क्वेश्चन आप जस्ट रिफर करोगे तो भी ठीक है। सुन लो, company X performed a revaluation of its plant and machinery at the beginning of 2011। The following information relates to one of the machinery. अच्छा, किसी ने बोला है कि सर डेप्रिसिएशन का तो डेबिट बैलेंस होता है, वो एक्सपेंस होता है। अरे मैं डेप्रिसिएशन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन की बात कर रहा हूँ। आपको अभी बचपन के अकाउंटिंग सिखाओ क्या, जब आप डेप्रिसिएशन बुक करते हो तो आइडियली आप ऐसी एंट्री मारते हो डेप्रिसिएशन। नॉर्मली अपने को ये सिखाया गया है टू पीपी करते हैं, बट टू पीपी नहीं होता है वो, अपन क्रिएट करते हैं टू अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन, ऐसा होता है वो। मैं वो, वो सब में नहीं जा रहा मैं बचपन में तुम्हारे, ठीक है, बस ध्यान रखो इसका क्रेडिट बैलेंस होता है, एक लाइबिलिटी की तरह होता है। जो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस बुक हो रहा है वो डेबिट बैलेंस होता है, बट जो उसका अक्यूमुलेटेड क्रिएट कर रहे हो ना वो लाइबिलिटी की तरह होता है, क्रेडिट बैलेंस। चलो, company X performed a revaluation of its plant and machinery at the beginning of 11. The following information relates to one of the machinery. ठीक है, ग्रॉस कैरिंग अमाउंट दिया हुआ है, अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन दिया हुआ है, इससे आपको आया नेट कैरिंग अमाउंट, फिर आपको दिया हुआ है फेयर वैल्यू। ठीक है, आगे the useful life of the machine is 10 years and company uses SLM method of depreciation. The revaluation was performed after 4 years. मतलब ये जो आपको डेप्रिसिएशन आया है ये 4 इयर्स का अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है, ठीक है, ध्यान रखना। आगे <coughs> how should the company account for revaluation of plant and machinery and depreciation subsequent to revaluation, support your answer with journal entries. जब वो ऐसा बोलता है ना कि आपको अकाउंटिंग दिखानी है, एक तो रीवैल्यूएशन की, तो रीवैल्यूएशन तो अगर गेन है तो वो ओसीआई में जाएगा, और एक दिखानी है डेप्रिसिएशन की, तो वो डेप्रिसिएशन का मतलब वो ये कहना चाहता है कि आपको वो दो मेथड फॉलो करने हैं, two methods of accumulated depreciation on revaluation. Exam में जब क्वेश्चन आता है ना तो वो थोड़ा और क्लैरिटी से आता है, मतलब मॉडल में क्वेश्चन में क्या पूछा है वो इतनी क्लियरली नहीं मेंशन होता है, बट एग्जाम में थोड़ा क्लैरिटी बेटर होती है। Support your answer with journal entries. अब कैसे करेंगे इसको, ठीक है, एक काम करते हैं, साथ में करना शुरू करते हैं, बट बीच बीच में अमाउंट्स आपको ही निकालने बोलूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मेरे को ये बताओ डेप्रीसिएशन को ट्रीट करने के कितने मेथड है मेरे पास? एक मेथड है कि दो मेथड है? दो मेथड है ना मेरे पास, ठीक है। तो इलस्ट्रेशन नंबर 23, ठीक है। सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन लिख दो। ग्रॉस ब्लॉक कितना था? 200, तब लाइफ कितनी थी? 10 इयर्स। अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन कितना है अपना? 80, बचा क्या? नेट ब्लॉक 120, फेयर वैल्यू कितना है? 150, बराबर। ये सब कब निकला है अपना? At the end of fourth year, तो गेन कितने का आया मेरे हीरो लोग? गेन, रीवैल्यूएशन गेन ओसीआई में आया है 30 का, बराबर कि नहीं? यस। अब ट्रीट करने के दो मेथड है ना, है ना। पहला मेथड क्या है? एलिमिनेट कर देने का, मिटा दो उसकी यादों को, भुला दो उसको, है ना। चलो भुला देना मुझे, अलविदा कर दे उसको। चलो तो अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन को ट्रीट करने का दो मेथड। मेथड नंबर वन क्या कर दो? एलिमिनेट कर दो। सर कैसे करेंगे एलिमिनेट? अभी सिखाया था ना, अभी सिखाया था कैसे करेंगे एलिमिनेट सर। अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन को बाहर करना है, सो बोलेंगे accumulated depreciation account debit to, किसके अगेंस्ट बात करेंगे, किसके अगेंस्ट बाहर करेंगे? ग्रॉस ब्लॉक के अगेंस्ट, तो बोलेंगे टू ग्रॉस ब्लॉक पीपी। क्या अमाउंट रहेगा? 80 80, बराबर। फिर बस गेन बुक कर लेना और कुछ करना ही नहीं, फिर गेन बुक कर लो बस। Second PP to revaluation gain, ये मेथड में तो कुछ था ही नहीं, बाहर करो और गेन बुक करो। कितना गेन था? 30 30। ये करने के बाद आपका रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट कितना हो जाएगा? What will be revised carrying amount at the end of fourth year? अपने को है ना नया वाला डेप्रिसिएशन भी निकाल के देना चाहिए इनको, ठीक है। तो रिवाइज कैरिंग अमाउंट आपका हो जाएगा 150। कैसे 150? अरे 120 का वैल्यू था, वो 30 से बढ़ा तो 150 हो जाएगा। लाइफ कितना बचा है अभी? और लाइफ बचा है 6 इयर्स। तो मुझे बताओ ना डेप्रिसिएशन कितना आएगा next year onwards. Depreciation from fifth year will be rupees 25 per annum. कैसे? <coughs> सबसे पहले संकेत ने आंसर किया, very good. 150 divide by 6 years, right? Yes. चलो बहुत ही बढ़िया। मेथड नंबर 2 करना है अभी, मेथड नंबर 2 करना है तुमको, है ना। चलो 30 सेकेंड्स दिया, ट्राई करो, खुद से करो। मेथड नंबर 2, मैं नहीं कर रहा हेल्प, कुछ तो करो खुद से। मेरे को तुम आखिर में क्या बता देना, चलो तुम क्या ही बताओगे, जब हो जाए तब बता देना तुम, क्योंकि कुछ भी बताओगे तो आंसर आ जाएगा। राज थोड़ा पेशेंस, मैं उसकी बात करूंगा अभी थोड़े समय।
पूरे एंट्री वेंट्री मारो, मतलब पता है ना कितने स्टेप, तीन स्टेप करना है, खुद से ट्राई करो। भुला देना मुझे, गाना गा दूं क्या, तुम्हारे कान तरस जाएंगे पूरे। हरिओम ने मुझे आंसर कर दिया, अर्चना ने आंसर किया, राधिका ने आंसर किया, वेरी गुड। यार तुम लोग इतना फटाफट आंसर निकालोगे तो मैं नहीं खेल रहा यार। मेथड नंबर टू, अच्छा कभी भी जो भी रिकॉर्डेड भी देख रहे हैं ना, कभी लगे ना कि मुझे खुद से ट्राई करना है, वीडियो पॉज करके पहले ट्राई कर लिया करो, ठीक है, वो बेटर ऑप्शन रहता है। लाइव वाले भी पहले ट्राई कर लिया करो साइड साइड में। मेथड नंबर टू क्या है, डू नॉट एलिमिनेट। कितना स्टेप्स है अपने पास, थ्री स्टेप्स है। पहला स्टेप क्या है, फाइंड द परसेंटेज गेन। कैसे मिलेगा, Gain divide by net block या कैरिंग अमाउंट इंटू हंड्रेड, 25% आएगा। अब इस 25% को कितने अमाउंट पे अप्लाई करेंगे? अरे सरकार दो अमाउंट पे अप्लाई करेंगे। Apply percentage on gross block. Gross block कितना था, 200, उस पर 25% कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, 50। नेट, नेट ब्लॉक नहीं, अक्यूमुलेट डेप्रिसिएशन कितना था, 80, उस पर 25% कितना आ रहा है, 20। बस। अब थर्ड पार्ट क्या है, पास जर्नल एंट्री। क्या एंट्री मारोगे, दोनों को बढ़ा दो इतने से, तो ग्रॉस ब्लॉक बढ़ेगा 50 से, टू डेप्रिसिएशन बढ़ेगा 30 से, सॉरी 20 से, और बाय डिफॉल्ट आपका बैलेंसिंग फिगर गेन के अमाउंट से मैच करेगा, जो जाएगा आपका ओसीआई में 30। बस। अब रिवाइज कैरिंग अमाउंट क्या हो जाएगी गाइस आपकी, रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट, अरे रिवाइज कैरिंग अमाउंट दोनों केस में सेम ही होएगी भाई, इस केस में भी सेम ही रहेगा, ये कैलकुलेशन सेम ही रहेगा। रिवाइज कैरिंग अमाउंट 150 होएगा बराबर, डेप्रिसिएशन आपका 25 पर एनम ही आएगा, वो सेम ही रहेगा। मैंने तो क्या मत चीटिंग किया ना कॉपी पेस्ट करके, एनीवेज, बट तुमको आया ना ये वाला पार्ट कितना सिंपल। और ये क्यों करते मैंने बताया ना, क्योंकि अगर नेट ब्लॉक बढ़ रहा है 25% से, तो ये दोनों बढ़ना चाहिए 25% से। हो गया। मैं बोलूँ अब जब क्वेश्चन किया तो बेटर कंफर्ट जोन फील हुआ रहेगा ना, थोड़ा ऐसा लगा रहेगा ना अब समझ में आया। मैं बस यही समझाने का ट्राई कर रहा हूँ। पहली बार मैं जब क्लास में कंसेप्ट, सिर्फ कंसेप्ट कंसेप्ट पढ़ रहे हो तो जज मत करना अपने आप को कि मेरे को समझा कि नहीं समझा। It, it requires little practice, little extra revision, तो मजा आ जाता है फिर एकदम ही। <coughs> ठीक है, खत्म हो गया, मजा आ गया। अच्छा, इन्होंने लास्ट में एक ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की एंट्री मारी भी है, वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की आप एंट्री मार सकते हो आगे जाकर, ठीक है, पच्चीस रुपये का एंट्री मार देना आप।
वो मार देना बैठ के, टाइम पास, सेम एंट्री है, ठीक है। वो इसकी एंट्री के लिए आप टेक्स्ट बुक रिफर कर लेना, दैट्स इट। चलो क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ? अरे सर बढ़ो ना आगे, काहे नहीं बढ़ते हो, बढ़ो। तो ये आपने डिस्कस किया treatment of accumulated depreciation on date of revaluation, ये मेरा हो गया पार्ट। अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट बड़ा सिंपल है, बोलता है revaluation to be applied to entire class of asset. इसका मतलब क्या है? बोलता है जब आप एक रीवैल्यूएशन करने का सोचोगे ना, तो सपोज मेरे पास कंप्यूटर्स थे, मेरे पास पाँच कंप्यूटर है, तो अगर आपने किसी भी एक कंप्यूटर को ये मॉडल पर रखा है तो सारे कंप्यूटर को उसी मॉडल पर रखना पड़ेगा। एंटायर क्लास का मतलब क्या होता है? एक कुछ ऐसे असेट्स जिसका सेम नेचर है, सेम कैरेक्टरिस्टिक्स है। सपोज मेरे पास बहुत सारी ऑफिस की बिल्डिंग है, तो अगर एक ऑफिस बिल्डिंग को आपने रखा है फेयर वैल्यू पे, तो सारी ऑफिस बिल्डिंग को रखना पड़ेगा फेयर वैल्यू पे। सपोज आपका बहुत सारे लैंड है, तो एक लैंड को रखा फेयर वैल्यू पे, सबको रखना पड़ेगा फेयर वैल्यू पे, बराबर। उसको बोलते हैं applying the model to entire class. तो हम ऐसा कहते हैं सेम क्लास ऑफ असेट पे सेम मॉडल लगाना पड़ेगा, सेम क्लास ऑफ असेट पे सेम मॉडल लगाना पड़ेगा। अगर बड़े भाई ने लव मैरिज की है तो छोटा भाई भी लव मैरिज ही करेगा। आ समझ <laughs> चल। <laughs> तो बोलते हैं revaluation to be applied to entire class of asset. देखो बोलता भी है, if an item of PP is revalued, entire class to which that asset belongs should be revalued. अच्छा क्लास ऑफ असेट मतलब क्या होता है वो भी लिख दो आप, है ना। क्लास का मतलब क्या होता है? जिसका सेम नेचर है, सेम कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है, ध्यान रखना। हाँ क्लियर, ओके आगे। अच्छा एक और चीज क्लैरिफाई, इसने पहले बाद में बोलते हैं क्लास का मतलब क्या होता है, एग्जांपल दिया हुआ है, ये सब अलग अलग क्लासेस होते हैं। उसके अलावा एक और क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है, सुनना। मुझे बताओ ऑफिस बिल्डिंग और फैक्ट्री बिल्डिंग ये दोनों सेम क्लास होता है क्या? ऑफिस बिल्डिंग फैक्ट्री बिल्डिंग ये दोनों सेम नेचर का असेट है क्या? तो भाई जस्ट बिकॉज दोनों का नाम बिल्डिंग बिल्डिंग है, इसका मतलब ये नहीं कि दोनों सेम नेचर का है। इंडस्ट्रियल बिल्डिंग अलग होती है, फैक्ट्री अलग होती है, और जहाँ ऑफिस में जो स्टाफ बैठता है, जहाँ मस्त एसी का हवा खा रहा है, वो अलग होता है। अरे ऐसा तो आकाश कंदोई और आकाश अंबानी दोनों का नाम आकाश होने से क्या फर्क पड़ता है, तुम समझ रहे हो? ऐसा तो मैं भी बहुत अमीर हो जाएगा फिर। आकाश अंबानी कितना संपत्ति, कंदोई आकाश कंदोई ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ की income, two lakh forty thousand per annum, तुम समझ रहे हो क्या, गरीब आदमी। तो जस्ट बिकॉज दोनों का नाम आकाश है इसका मतलब ही नहीं दोनों सेम है। समझ में आ गया सर। तो industrial building office building can be classified as different classes, खत्म हो गया। इसको बोलते हैं revaluation to be applied to entire class of asset, खत्म। आगे बढ़ रहा हूं मैं। तुमको पता ना अंबानी के बेटे का नाम आकाश है, एक मुकेश अंबानी उसका जो छोटा बेटा है शायद उसका नाम आकाश अंबानी है, मेरे से इंस्पायर होकर रखा है। मुक्कू, मुक, मैं उसको प्यार से मुक्कू बोलता हूँ, मुक्कू मतलब मुकेश अंबानी को मुक्कू बोलता हूँ मैं प्यार से। मुकेश अंबानी को मुकेश अंबानी बनाया कौन? मुझे पता है किसने बनाया। <laughs> चलो ठीक है सर, सब लोग जापान चलेंगे भाई, जापान जाने में मेरे पास नहीं है इतने पैसे जापान जाने के, ठीक है, ध्यान रखो इधर, ध्यान दो। चलो treatment of revaluation gain and loss, treatment of, अभी नेक्स्ट पॉइंट है, अपन कौन से मॉडल में है, हम रीवैल्यूएशन मॉडल में है, ठीक है। अब हम फोर्थ पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं, treatment of reval gain and loss, ठीक है। <coughs> सर स्टैंडर्ड डिडक्शन भी ले लो फिफ्टी थाउजेंड का, हाँ ठीक है, ये कर लो। तो गेन लॉस कहाँ जाएगा? गेन का तो आपको बताया ना मैंने, रीवैल्यूएशन गेन मतलब अनरियलाइज्ड गेन, कहाँ जाएगा? ओसीआई में जाएगा ना, ओसीआई में जाएगा सर, ठीक है। तो इसका, इसके ऊपर ही विस्तार में बातें कर रहा हूँ आपसे, कर लूँ, कर लूँ क्या दो प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें आपसे? करो ना सर, करो। चलो लिखो इधर, इधर एक बढ़िया सी मारो लाइन, ठीक है, और नीचे लिखो इधर ट्रीटमेंट ऑफ, ट्रीटमेंट ऑफ रीवैल्यूएशन। बड़ा बेटा आकाश है क्या? बड़ा बेटा आकाश है, क्या बोले बताओ, क्लियर? ठीक है। अब कैसे ट्रीट करेंगे? अगर सपोज आप फर्स्ट टाइम रिवैल्यू कर रहे हो, पहला प्यार है, फर्स्ट टाइम रिवैल्यू कर रहे हो, सुन लो, पहले समझने पे फोकस करना, बाद में याद भी हो जाएगा। अगर आपने पहला बार फर्स्ट टाइम रिवैल्यू कर रहे हो और गेन आ गया, और गेन आ गया, कहां जाएगा? हमको तो पता है सर ओसीआई में जाएगा, वेरी गुड। अच्छा फर्स्ट टाइम रिवैल्यू कर रहे हो, लॉस आ गया, फर्स्ट टाइम रिवैल्यू कर रहे हो और क्या आ गया? लॉस आ गया, कहां जाएगा? अब लॉस ओसीआई में नहीं जाएगा, वो लॉस आया ना तो वो गाना गाएगा, कंजर्वेटिज्म वाला गाना गाएगा, वो बोलेगा कंजर्वेटिज्म फॉलो करना चाहिए ये वो। तो अगर पहली बार में लॉस आया तो लॉस तो जाएगा पीएनएल में। कितने चीटर कॉक लोग हैं ना, गेन आया तो गेन गेन बोल के ओसीआई में डाल दिया, लॉस आया तो सीधा सीधा बोला कंजर्वेटिज्म नहीं नहीं पीएनएल में डालो, तो पीएनएल में डालना है आपको, ध्यान रखना है वाला बात, ठीक है। चलो, किसी ने मेरे से यस्टरडे ही पूछा था जब मैं वो नॉर्मल स्केड्यूल थ्री वगैरह पढ़ा रहा था कि लॉस आया तो क्या होगा, मैं पता तब मैं चुप था, मैंने अब यहाँ कवर कर दिया। अब मजा आएगा इधर। अगर आप जिंदगी में रिवैल्यूएशन पहली बार नहीं कर रहे हो तब उसको बोलते हैं सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन। मतलब आपने पहले एक बार रिवैल्यू कर रखा है, उसके बाद आप दोबारा रिवैल्यू कर रहे हो, फिर क्या होगा? ठीक है, एक सेकंड, हाँ, फर्स्ट टाइम रिवैल्यूएशन था, अब सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है, ध्यान देना इधर। सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन में सपोज मेरे को गेन आ गया, तुमको समझता सब्सिक्वेंट मतलब क्या है? पहले रिवैल्यू कर चुका हूं। अब देखो एक असेट जिंदगी में एक बार तो रिवैल्यू नहीं होगा ना, अपन ऐसा पॉसिबल है उस असेट के लिए फेयर वैल्यू हर साल ढूंढ रहे हैं तो वो हर साल रिवैल्यू होएगा। ऐसा पॉसिबल है फर्स्ट टाइम क्या तो गेन आया, अगली बार लॉस भी आ सकता है गेन भी आ सकता है नेक्स्ट ईयर, तो इसलिए उसको बोलते सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन। अब सब्सिक्वेंटली रिवैल्यू किया और मुझे आ गया रिवैल्यूएशन गेन, ये कहां जाएगा? तो सिर्फ गेन पढ़ के ओसीआई मत बोल देना ना मुन्ना ना, आपको देखना पड़ेगा पहले क्या आया था। क्या देखना पड़ेगा? फर्स्ट टाइम में आया उसके पहले का क्या बैलेंस पड़ा है आपके पास, ठीक है। तो अगर मैं कहूं अभी गेन आया है और पहले भी गेन था, प्रीवियसली भी गेन था मेरे पास, अभी गेन है पहले भी गेन था, तो ये जो ये वाला गेन है जो अभी आया है, जो ये वाला गेन है जो अभी आया, ये कहां जाएगा? ये ओसीआई में जाएगा। तो मैं बोलूंगा current gain, current gain in OCI. हाँ अच्छा, अगर अ-, अभी गेन आया लेकिन पहले लॉस था, तब प्रीवियसली आपके पास लॉस आया था, फिर क्या करेंगे सर? मुझे बताओ, जब प्रीवियस लॉस था तब तो आपने लॉस लॉस का गाना गाकर प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर किया था ना। बाद में जाकर अगर सेम असेट पे गेन होता है तो इस गेन को पहले प्रीवियस लॉस से एडजस्ट करना, इस गेन को आप पहले प्रीवियस लॉस से एडजस्ट करना। इसका मतलब यह है अगर अभी गेन आया लेकिन पहले लॉस था, तो आज इस गेन को जितना प्रीवियस लॉस था ना उतना अपन प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करेंगे। तो मैं ऐसा लिखता हूं, to the extent, to the extent of previous loss, existing gain, existing gain will be transfer to PNL. इसको बोलते हैं पहले आप प्रीवियस लॉस से सेट ऑफ करोगे, सेट ऑफ करना बोलते हैं बेसिकली। तो अगर आपको अभी गेन आया लेकिन पहले लॉस था ना, तो जितना लॉस था ना उतना गेन आप पीएनएल में सेट ऑफ कर सकते हो, पीएनएल में ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर सर आपका गेन का अमाउंट लॉस से भी ज्यादा आया तो, आपका गेन का अमाउंट प्रीवियस लॉस से भी ज्यादा आया तो, तो जो भी एक्सेस गेन है वो फिर ओसीआई में जाएगा। एक्सेस गेन इफ एनी वो कहां जाएगा? वो ओसीआई में जाएगा। सर जरा नंबर वाले एग्जाम्पल हो जाता तो मजा आ जाता सर, तो बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल ले लूं आपके साथ, आंसर करोगे? सुनना, एग्जाम्पल ले रहा हूं, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर वन, मैंने पहली बार रिवैल्यू किया, मैंने किया फर्स्ट टाइम रिवैल्यूएशन, ठीक है।
एक सेकंड, हाँ। <coughs> मैंने किया फर्स्ट टाइम रिवैल्यूएशन, ऐसा मान लो फर्स्ट टाइम में मुझे आया गेन, फर्स्ट टाइम में गेन आया, बताओ फर्स्ट टाइम का गेन कहाँ जाएगा, जल्दी जल्दी बताना, ठीक है, टाइम नहीं अपने पास। 70 का गेन आया, कहाँ जाएगा, ओसीआई में जाएगा, वेरी गुड। अच्छा, इसी सेम असेट पे सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन किया, दोबारा रिवैल्यूएशन किया और मुझे क्या आया, वापस से गेन आया। पहले भी गेन अभी भी गेन, तो ये वाला गेन कहाँ जाएगा, 20 रुपीज का। पहले भी गेन अभी भी गेन, तो ये वाला गेन अरे ओसीआई में जाएगा सर, सोचने वाली बात ही नहीं है, सिंपल, डन एंड डस्टेड। अच्छा आगे एग्जाम्पल नंबर 2, सपोज पहले फर्स्ट टाइम रिवैल्यू किया, ये नया एग्जाम्पल है, ठीक है, जो मैं यहां लिखूंगा वो फर्स्ट टाइम रिवैल्यू है। फर्स्ट टाइम रिवैल्यू किया, लॉस आया, कितने का, 100 का, बताओ कहां जाएगा। देखते हैं सबसे पहले कौन आंसर करता है। फर्स्ट टाइम रिवैल्यू किया, लॉस आया, बताओ कहां जाएगा। वेरी गुड आंसर, ये जाएगा पीएनएल में, बराबर। सबसे पहले तन्वी ने आंसर किया, ठीक है। अच्छा, अब आपने किया सब्सिक्वेंट रिवैल्यू, सब्सिक्वेंट रिवैल्यू किया और गेन आ गया, तो पहले लॉस आया था, अब गेन आ गया। गेन कितने का आया, 80 रुपीज का आया। बताओ ये गेन कहां जाएगा, बताओ ये गेन कहां जाएगा। तो सबसे पहले मेरे को आंसर किया है, अरे बाप रे अभी तुम्हारा आंसर नहीं दिख रहा मुझे, इतना सारा आंसर कर दिया तुमने। तो ये जो गेन है ये भी जाएगा पीएनएल में, क्यों? अरे भले गेन है लेकिन पहले तो लॉस था ना, तो पहले इस गेन को प्रीवियस लॉस से एडजस्ट करेंगे, तो जितना लॉस था उतना गेन आप पीएनएल में डाल सकते हो, बराबर। तो मेरा गेन तो कम ही आया ना लॉस से, तो मेरा पूरा गेन जाएगा पीएनएल में, ठीक है। चलो एक और एग्जांपल ले लो आपके साथ, कर लो सर, खेला कूदी कर लो हमारे साथ। चलो एग्जाम्पल नंबर 3, सपोज रीवैल्यूएशन लॉस आया था 100 रुपीज का, ये तो गया था प्रॉफिट एंड लॉस में, पहली बार में आया था लॉस। अच्छा गेन आ गया, गेन आ गया, गेन आ गया 130 का। अब आप बताओगे क्या करूंगा, अब मैं नहीं आंसर कर, आप बताओगे। <coughs> पहले लॉस आया 100 रुपीज का, अब गेन आ गया 130 का, बताओ क्या करेंगे। अब भी मजा आएगा ना बीड़ू। सबसे पहले मेरे को तेजल ने आंसर किया है, तेजल ने, राहुल ने, करण ने आंसर किया है, कृष्णा ने आंसर किया है, प्रणय ने आंसर किया है। क्या बात है, क्या जबरदस्त आंसर किया है कि सर अब आपका गेन ज्यादा आया ना प्रीवियस लॉस से, तो पहले 100 का जो गेन है वो आप पीएनएल से एडजस्ट करोगे और जो एक्सेस गेन है ये आप ओसीआई से एडजस्ट करोगे। सर देखो कितना तुमने बढ़िया आंसर दिया, सब समझ तो रहा है तुम लोग को यार, मजा आ गया, कुछ है ही नहीं इसके अंदर। तो जैसे ही नंबर से खेलना शुरू किया, मैं बोलूं बेटर कंफर्ट जोन आया, अच्छा लगा है ना, सुनकर अच्छा लगा। ए हे ए हे रहा नहीं जाता, क्या करे, तड़प ही ऐसी है सर। ओके चलो, तो हो गया ये वाला पार्ट, समझे। अच्छा अब लास्ट पार्ट डिस्कस कर लेते हैं। अगर सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन में लॉस आ गया तो, सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन में आया रीवैल्यूएशन लॉस, तो फिर डायरेक्टली पीएनएल मत बोलना। जब भी सब्सिक्वेंट रिवैल्यू करोगे ना, जो भी आए पहले पूछना प्रीवियसली क्या था। तो अगर आज लॉस आया है तो पूछेगा पहले क्या था, तो मैं बोलता पहले भी लॉस ही था, प्रीवियस भी लॉस ही था, तो करंट लॉस कहाँ जाएगा, आज का भी लॉस जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, सिंपल। अच्छा, अगर आज लॉस आया है, पहले गेन था, प्रीवियसली गेन था, तो फिर क्या करेंगे, तो वही सेट ऑफ करना पड़ेगा। पहले जितना भी गे-, पहले गेन आया था, आज लॉस है, तो इस लॉस को जितना पहले गेन आया था उतना उसे ऐसे एडजस्ट करना पड़ेगा, बराबर। तो मैं लिखता हूं to the extent, to the extent of previous gain existing loss transfer to OCI, okay. और ज्यादा लॉस आया तो balance loss if any transfer to PNL, balance loss if any transfer to PNL. इसका भी एग्जांपल ले ले, एक मजा आ जाएगा। लिखा to the extent of previous gain existing loss transfer to OCI, balance loss if any, balance loss if any transfer to PNL. इसका भी एग्जांपल ले ले, एक मजा, मजा आ जाएगा पूरा। एक आखिरी एग्जांपल ले ही लो, एग्जांपल से बेटर समझता ना अपने को सर। चलो आओ एग्जांपल नंबर 4। ऐसा मान लेते हैं, मान लेते हैं सर पहले गेन था, कितने का गेन था, फर्स्ट टाइम में गेन आया 100 रुपए का, गेन गेन बोल के किधर ट्रांसफर किया ओसीआई में, अब आ गया लॉस 150 का। बताओ क्या किया जाए, मार दिया जाए कि छोड़ दिया जाए, बोल तेरे साथ क्या सलूक किया जाए, बताओ क्या करेंगे इस 150 का। अरे तुम लोग कितना शानदार आंसर करते हो यार। ए तुम लोग अगर सब लोग सही आंसर करोगे तो मैं नहीं खेल रहा, ठीक है यार। तुम लोग को यार मैं नहीं खेल रहा यार ऐसे, कम से कम भी, कम से कम भी यार 500 बच्चे में कम से कम भी 400 तो गलत आंसर मिलने चाहिए ना यार। सर कैसे आदमी हो, एक तो राइट आंसर कर रहे फिर भी सुना रहे <laughs> बट करेक्ट है यार। तो तुम्हारा अगर पहले गेन था बाद में लॉस आया, तो पहले इस लॉस को गेन से एडजस्ट करेंगे, मतलब 100 रुपया जितना है वो लॉस ओसीआई से एडजस्ट होएगा, और जो 50 का लॉस है वो आपका प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, ठीक है यार। देखो तुम्हारा मोटिव है सब राइट आंसर करना, मेरा मोटिव है कि तुम्हारे होता है ना, देखो तुमने देखा कभी रास्ते पे ऐसा झगड़ा वगड़ा करते हैं तो ऐसे लोग घेर के खड़े हो जाते हैं, मजे लेते हैं, वो घेर के खड़े होने वाला मैं एक हूँ, तो मुझे बड़ा मजा आता है ऐसे झगड़ा देखने में, ऐसा रॉन्ग आंसर में। <laughs> आप इतना अच्छा पढ़ा रहे हो, सब समझ आ रहा है, मेरे पे मत डालो, मेरे पे मत डालो भाई, मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा। तुम कल को रॉन्ग आंसर करोगे तो मेरे को बोलोगे आपने खराब पढ़ा तभी रॉन्ग आंसर आया सर। मैं, ना मुझे तुम्हारे सही आंसर का श्रेय चाहिए, ना मुझे तुम्हारे गलत आंसर का कुछ चाहिए, तुम रखो तुम्हारा कर्म है वो, <laughs> ठीक है। मेरे पे डाल दिया सीधा सीधा सर, आपकी वजह, मेरे, मेरे वजह से कुछ नहीं आया भाई, ठीक है, माफ कर दो मेरे को। <laughs> <coughs> चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो सर। ये सिंपल था ना पार्ट, रीवैल्यूएशन गेन लॉस, ठीक है। तो ये सेम चीज़ दी हुई है, अलग से वापस पढ़ने का जरूरत नहीं है। फर्स्ट टाइम आया, सब्सिक्वेंटली या जो भी है, अब आप इसमें एकदम पक्के हो गए हो, मजा आ चुका है मेरे को, ठीक है। अब एक चीज़ और है जिसका मुझे बात करना है, है ना। अब एक चीज़ मुझे और है जिसका बात करना है। आप देखोगे ना, इन्होंने जब यहाँ ओसीआई दिया है तो ओसीआई के बाजू में क्या वर्ड यूज किया है, एनआर। क्या वर्ड यूज किया है, एनआर, ठीक है। तो आपको याद है जब मैंने वो स्केड्यूल थ्री का डिस्कशन किया था तो ओसीआई के दो टाइप थे, एक था ओसीआई आर, एक था ओसीआई एनआर। ऐसे धुंधला धुंधला सा याद आ रहा है, धुंधला धुंधला सा, है ना। हाँ, तो ओसीआई आर था और ओसीआई एनआर था। तो आज उसकी बात कर ही लेते हैं कि आर का मतलब क्या होता है, एनआर का मतलब क्या होता है। और ध्यान रखना पीपी के केस में वो एनआर में जाता है, ठीक है। चलो सर बात कर ही लेते हैं, आओ एग्जाम्पल दे रहा हूं, तो ये लिख दो ना कि ये एनआर को एक्सप्लेन करने के लिए हमारे पास नोटबुक में है ताजा ताजा एग्जाम्पल। आ जाओ, बहुत सिंपल है, कुछ है नहीं इसके अंदर। एक्चुअली उसके फुल फॉर्म में ही आंसर है, आर एन आर के फुल फॉर्म में ही आंसर है, बट मैं एग्जाम्पल से सिखाऊंगा आपको, ठीक है। Example of OCI R and OCI NR. ध्यान रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आगे जाके लोग भूल जाते हैं फिर वापस से कि आर का मतलब क्या था, तो ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। आर का मतलब होता है रिक्लासिफाइड टू पीएनएल, और एनआर का फुल फॉर्म है नॉट रिक्लासिफाइड टू पीएनएल, ठीक है। अब इसका मतलब क्या, चलो समझने का ट्राई करते हैं, एग्जाम्पल लिखते लिखते समझते हैं। सपोज आपके पास एक पीपीई था, सपोज आपके पास एक पीपीई था, ठीक है। ईयर वन के एंड पे इस पे आपको आया गेन, इस पे आपको आया रिवैल्यूएशन गेन। कितने का गेन आया? तो मैं बोलता हूँ रुपीज थर्टी का गेन आया मुझे। कहाँ गया ये गेन? गया रहेगा ओसीआई में, चला गया ओसीआई में, ठीक है। चलो तो ओसीआई से फिर जाएगा अदर इक्विटी में। अदर इक्विटी में पता है ना, ये जो रीवैल्यूएशन गेन है ये रीवैल्यूएशन रिजर्व या रीवैल्यूएशन सरप्लस में जमा होता है। मैं बोलता था चलो रीवैल्यूएशन सरप्लस में जमा हो गया थर्टी, ठीक है, यस। फिर ईयर टू में वापस से मैंने रीवैल्यूएशन परफॉर्म किया, तो फिर मेरे को आया गेन कितने का, रुपीस ट्वेंटी का। फिर ये गया रहेगा क्योंकि पहले भी गेन अभी भी गेन, तो ये वाला गेन भी ओसीआई में जाएगा। <coughs> अब मेरा ईयर टू के एंड पे रीवैल सरप्लस कितना हो जाएगा, एक लाइन नीचे लिखूँगा इसको, बराबर लिख पाऊंगा। तो मेरा अदर इक्विटी में रीवैल सरप्लस अब हो जाएगा फिफ्टी। पता ना वो इसमें एज ऑन डेट दिखता है। वेरी गुड करण, सही है, ठीक है। आगे ईयर थ्री, फिर आया गेन, फिर से गेन आया दस रुपए का, ये गया ओसीआई में। ओसीआई से फिर कहां गया ये? अदर इक्विटी के मेरे प्यारे प्यारे रीवैल सरप्लस में। अब बताओ सरप्लस का बैलेंस कितना हो गया? सिक्सटी हो जाएगा, दस रुपए से और बढ़ जाएगा, सिक्सटी रुपीज हो जाएगा, मजा ही आ गया। ठीक है, तो अभी तक मैं पीपीई होल्ड कर रहा था, यूज कर रहा था पीपीई को। ईयर फोर में क्या किया, ऐसा मान लो या तो मैंने पीपीई बेच दिया, या फिर ऐसा मान लो पीपीई की यूजफुल लाइफ खत्म हो गई, पीपीई की यूजफुल लाइफ हो गई ओवर। तो मतलब या तो मैंने पीपीई बेच दिया या फिर लाइफ खत्म हो गई। इन शॉर्ट पीपीई मेरे बुक से बाहर चला गया, या तो बेचने पे चला गया या उसका उम्र खत्म हो गया इसलिए चला गया। ठीक है, तो पीपीई मेरे बुक से बाहर चला गया। अब ये जो आपका सरप्लस पड़ा है सिक्सटी रुपीज का, इसका क्या होगा, इस सरप्लस का क्या होगा? तो सुन लो, अगर ये ओसीआई आर वाला बैलेंस होता, मतलब ये जो आप थर्टी ट्वेंटी टेन बुक कर रहे हो, अगर ये ओसीआई आर में गया होता, आर का फुल फॉर्म क्या था? रिक्लासीफाइड टू पीएनएल। क्या था फुल फॉर्म आर का? रिक्लासीफाइड टू पीएनएल। तो ये जितना भी सरप्लस आपका पड़ा है ये पूरा का पूरा पीएनएल में ट्रांसफर होता है। ये जितना भी सरप्लस पड़ा है ये पूरा का पूरा पीएनएल में ट्रांसफर होता है। तो मैं लिख देता हूं ओसीआई आर में क्या होता, full balance of revaluation surplus will be reclassified, will be reclassified to PNL। मतलब अब ये सरप्लस का बैलेंस मुझे नील ऑफ करना है, तो ये जो अदर इक्विटी है, अदर इक्विटी का होता है क्रेडिट बैलेंस, इसको मुझे नील ऑफ करने के लिए डेबिट करना पड़ेगा, बराबर। तो मैं बोलूंगा रीवैल्यूएशन सरप्लस अकाउंट डेबिट सिक्सटी, कहां जाएगा? इसके नाम में सोल्यूशन है, क्या बोला था? आर, आर मतलब रिक्लासीफाइड टू पीएनएल, तो पीएनएल में जाएगा सिक्सटी। ठीक है, अगला, अगर ये ओसीआई एनआर होता तो, तो एनआर का फुल फॉर्म क्या था? नॉट रिक्लासीफाइड टू पीएनएल, मतलब वो बोलता है पीएनएल में मत डालना। तो सर कहां जाएगा, पड़ा रहेगा उधर ही क्या? ऐसा नहीं होता है। <coughs> तो उस केस में यहां लिखो full balance of reval surplus not be reclassified to PNL, तो कहां जाएगा sir? It will be directly transferred to retained earnings. RE मतलब रिटेन्ड अर्निंग्स में ट्रांसफर होगा, लिख दो रिटेन्ड earnings. आप उसको डायरेक्टली रिटेन्ड अर्निंग्स में ट्रांसफर करोगे। मतलब आप एंट्री कुछ इस प्रकार मारोगे, your journal entry will be revaluation surplus to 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 retained earnings. मतलब आप directly within other equity transfer करोगे। ऐसा मान लो आपने एक, ये जो रीवैल सरप्लस है ये एक नॉन फ्री रिजर्व होता है, इससे आप डिविडेंड वगैरह नहीं बांट सकते, बराबर। तो आपने एक नॉन फ्री रिजर्व से सीधा एक फ्री रिजर्व में ट्रांसफर कर दिया without impacting your PNL, without impacting your PNL. तो यहां आप क्या करते हो, पहले वाले केस में आप उसको पीएनएल में ट्रांसफर करते हो। ऑफकोर्स पीएनएल में ट्रांसफर होने के बाद फिर वो जाता है रिटेन्ड अर्निंग्स के अंदर, बराबर, क्योंकि जमा तो होगा ना वो रिजर्व के अंदर। इस वाले केस में वो डायरेक्टली जाएगा रिटेन्ड अर्निंग्स के अंदर, मतलब यहां आप पीएनएल को नहीं छेड़ोगे बीच में। तुमको समझ में आया गया? यस। इसको बोलते हैं आर और एनआर। तो आर और एनआर में इतना ही फर्क है बस, मतलब लास्ट डे पे जो एंट्री मारोगे उसमें फर्क आता है। और ये एंट्री कब मारनी है, ये एंट्री कब मारनी है, when the PP is sold और यूजफुल लाइफ इज ओवर। ये एंट्री तब मारना जब पीपी बुक से बाहर चला जाए, ठीक है, ध्यान रखना, that is PPE is out of your books. जब पीपी बाहर चला जाए तब आप ये करोगे, उसके पहले नहीं करना होता ये। अब पीपी के लिए मैं कौन सा वाला फॉलो करूंगा, आर वाला कि एनआर वाला? तो स्टैंडर्ड ने क्या प्रिस्क्राइब किया हमको कि पीपी के लिए हम एनआर वाला प्रिस्क्राइब करते हैं, है ना। तो हम बोलेंगे पीपी के लिए हम ये यूज करेंगे। तो IND AS 16 पीपी, इसके लिए हम क्या यूज करते हैं, ओसीआई एनआर। तो ध्यान रखना, अब मैं आर एनआर को हर IND AS में नहीं सिखाऊंगा, एक बार मैंने सिखा दिया। तो अगर किसी IND AS में कोई आइटम आर वाला होगा तो उसका ये ट्रीटमेंट होगा, जो भी उसका सरप्लस का अमाउंट होगा वो जाएगा पीएनएल में, वैसा ये ध्यान रखना, ठीक है। बस बस इतना सा ख्वाब है। चलो तो मैं एक बात बोलूं क्या, मतलब जिधर मैंने ऊपर वाले कंसेप्ट में ये जो सिखाया था ना मैंने कंसेप्ट, जहां जहां मैंने ओसीआई लिखा है वहां मुझे ब्रैकेट में क्या लिख देना चाहिए साथ में, एनआर, एनआर लिख देना चाहिए ना, इधर एनआर, जहां जहां ओसीआई दिखे वहां एनआर, जहां जहां ओसीआई दिखे वहां एनआर, समझे क्या? तो जहां जहां ओसीआई दिखे वहां एनआर वर्ड भी यूज कर लेना। क्लियर? ठीक है, चलो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ही ध्यान रखना। ओके, कूल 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 हो गया। आपको मैंने पता है जब मैं आपको ये सिखा रहा था शेड्यूल 3, मैंने आपको कहा था कि ओसीआई में आर एन आर होता है, लेकिन क्या होता है उसका मतलब वो डिस्कस करूंगा 16 में, कर लिया।
तो जब मैं ऐसा कहता हूं ना कि मैं बाद में डिस्कस करूंगा, तो ये मत सोचना कि आकाश कंदोई ने गपची मार दिया। गपची नहीं मारा, सिखाऊंगा मैं, आगे सिखाऊंगा, ऐसे भरोसा रखना मेरे ऊपर, ठीक है सर। किसने कहा है सर ऐसे हर स्टैंडर्ड का आर एन आर हमको याद करना पड़ेगा? हाँ, तो अभी इतना लंबा मत सोचो कि मेरे को सबका याद करना पड़ेगा, शिट। अपन एक एक इंडेक्स में समझते हुए चलेंगे, फिर लास्ट में जाके एक समरी तुमको स्केड्यूल थ्री में दिया हुआ ही है कि आर में क्या आता है, एनआर में क्या आता है, वो समरी तब जाके यूज कर लेना, ठीक है। तो उसका इतना टेंशन मत लो। ओके <coughs> यस अर्चना विजिबल, चलो आगे बढ़ जाते हैं। अभी आपका रीवैल्यूएशन मॉडल का है ना डिस्कशन खत्म होने वाला है, एक लास्ट पॉइंट पेंडिंग है, ठीक है। लास्ट पॉइंट क्या है सुन लो, transfer of reval surplus to retained earnings. क्या बोलता है, क्या बोलता है, क्या बोलता है? Transfer of revaluation surplus to retained earnings. वो आपसे पूछ रहा है कि मैं सरप्लस को रिटेन्ड अर्निंग्स में कब ट्रांसफर करूं। वो आपसे पूछ रहा है माय लॉर्ड कि सरप्लस को रिटेन्ड अर्निंग्स में कब ट्रांसफर करूं। अभी तो डिस्कस किया, अरे अभी तो डिस्कस किया कि सरप्लस को मैं आरई में कब ट्रांसफर करूंगा। बताओ कब ट्रांसफर करूंगा? जब पीपीई बाहर हो जाएगा तब। अभी अभी तो डिस्कस किया ना, क्योंकि वो एनआर है, क्योंकि ये एनआर है, तो जब आपके पीपी या तो बिक जाएगा या पीपी का लाइफ खत्म हो जाएगा, तब हम सरप्लस को आरई में ट्रांसफर कर देते हैं ना। अभी तो देखा, अरे अभी तो समोसे के साथ चटनी खाया इसका सर, समोसा चटनी तुम समझ गए ना? हाँ, तो बस एक ये होता है, ठीक है। तो transfer of surplus to RE कब होएगा? तो एक तो होएगा जब आपका पीपी बुक से बाहर चला जाए। इसमें दो केसेस दिया हुआ है, ठीक है। पहला केस ये है when the PPE is disposed और डी रिकॉग्नाइज्ड। डी रिकॉग्नाइज्ड का मतलब होता है बुक से बाहर करना। तो उस केस में हम ट्रांसफर करेंगे transfer full balance of surplus to retained earnings. ध्यान रखना ये ऑप्शनल नहीं है, दिस इज नॉट ऑप्शनल, करना ही पड़ेगा ये आपको, ठीक है। एक आखिरी केस है, that is the case of excess depreciation, ठीक है। अब ये क्या होता है इसको समझने के लिए मैं वापस से क्या डिस्कस करूंगा आपके साथ, नोटबुक में एग्जाम्पल। क्या डिस्कस करेंगे? नोटबुक में एग्जाम्पल। आओ मुन्ना आओ, नोटबुक में एग्जाम्पल डिस्कस करेगा। और मिला बाबू को एग्जाम्पल चाहिए। आ सर ये बीच बीच में हो क्या जाता है आपको? हम तो ऐसे हैं भैया, सुन लो, एक्सेस डेप्रिसिएशन, ठीक है। अच्छा एक और चीज, ये सब चीज रेलिवेंट मोस्टली तब है जब आपको गेन वगैरह आया रहेगा। देखो अगर नेट नेट में आपका ज्यादा लॉस था तो लॉस ज्यादा होगा तो वो वैसे भी गया रहेगा आपके प्रॉफिट एंड लॉस में, तो सरप्लस में कोई बैलेंस बचा भी नहीं होगा आपका। तो ये गेन है तभी रेलिवेंट होता है ये सब चीज, ध्यान रखना, ठीक है। एक्सेस डेप्रिसिएशन, अभी होता क्या है, अच्छा एक और चीज़, हाँ, तुम्हें ना जब ऐसा लिखते हो ना नोटबुक में एग्जाम्पल, तो पेज नंबर रेफरेंसिंग दिया करो। तुमको आता है पेज, मतलब ये मेरे नोटबुक के पेज नंबर थ्री पे है, वरना लिखा तो है नोटबुक एग्जाम्पल, ढूंढते बैठोगे लास्ट डे पे कहाँ है। तुमको आता है ना, बचपन में करते थे ना, जैसे कोई क्वेश्चन किया तो लिखते ना क्वेश्चन के बाजू में ये नोटबुक के पेज नंबर इसमें, नहीं कर रहे हो तो करना शुरू करना। ये बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, कोई करता नहीं है ये। लास्ट डे पे बचाया हुआ एक मिनट भी कीमती है, तुम समझ रहे हो। तो उसके लिए आज जो भी कर सको वो करके रखना। मेरे को पता है, पता सबको होता है, बहुत कम लोग करते हैं और वो कम लोग ही पास हो रहे हैं। तुमको क्या लग रहा है कि सिर्फ ऐसे क्लास अटेंड करने से पास हो रहे हैं क्या? नहीं, स्मॉल स्मॉल चीजें, बुक मार्क बना के रखना, समरी बना के रखना, एग्जाम्पल लिख के रखना, रेफरेंसिंग दे के रखना, इससे भाई बहुत फर्क पड़ जाता है। मेरे को तो फर्क पड़ा है भाई। आई हैव ऑलरेडी गिवन. देखो तुम लोग कितने समझदार लोग हैं, बट नहीं दिया है, कोई था मेरे जैसा तो कर लेना भाई। मैं भी पहले देता नहीं था, फिर मेरे को बाद में रियलाइज हुआ कि देना चाहिए, तो मैंने बाद में फिर बैठ के वो एक पेज नंबर वन टू थ्री फोर ऐसा रोज बैठ के लिखता था रोज, ठीक है। यस, ऑलरेडी गिवन, बिल्कुल करते हैं, बहुत तुम लोग समझदार लोग हैं रे, अच्छे बच्चे, राजा बेटा लोग हैं तुम लोग, ठीक है। आ जाओ इधर, एक्सेस डेप्रिसिएशन एग्जाम्पल के साथ समझने का ट्राई करते हैं। सपोज एक पीपीई था, लाइफ थी टेन ईयर्स, ठीक है, कॉस्ट था टेन लैक्स। अब मान लो एक साल यूज किया तो लेस वन ईयर का डेप्रिसिएशन आएगा, कितना? <laughs> वन लाख। कैरिंग अमाउंट कितना बचा at the end of year one? Nine lakhs. चलो इसी दिन पे आपको दिया fair value, fair value at the end of year one कितना? ट्वेल्व लैक्स। गेन आएगा, बताओ रीवैल्यूएशन गेन कितने का आएगा? थ्री लैक्स का। चलो अब अगर मुझे पहले गेन की एंट्री मारनी पड़ेगी ना, तो एंट्री क्या रहेगी? पीपी का वैल्यू बढ़ रहा है तो PP account debit to revaluation gain three lakhs, three lakhs, ये गेन जाएगा आपका ओसीआई में। फिर आपको पता है ना ये ओसीआई से जाके कहां जमा होएगा, ये ओसीआई से जाके अदर इक्विटी में जमा होएगा, रीवैल्यूएशन सरप्लस के हेड में तीन लाख, बराबर क्या? पहले ओसीआई में बुक होएगा, ओसीआई से जाकर फिर अदर इक्विटी के सरप्लस में बुक होएगा, ठीक है सर। तो ये गेन बुक करने के बाद मेरे पीपीई का नया नवेला वैल्यू कितना हो गया? पहले नाइन था, तीन का गेन बुक किया तो नया नवेला वैल्यू हो गया twelve lakhs, twelve lakhs sir, twelve lakhs. आ जाओ, तो मैं लिखता हूँ revised carrying amount at the end of year one, revised carrying amount at the end of year one कितना है? ट्वेल्व लैक्स। लाइफ कितना बचा है? लाइफ बचा है नाइन ईयर्स, बराबर ना, एक साल तो यूज कर चुके हैं तो नाइन ईयर्स बचा है, है ना? यस।
अब मैं आपसे सवाल पूछा, जवाब दे देना, डेप्रिसिएशन ईयर टू का कितना आएगा? जब मैं कहता हूं डेप्रिसिएशन फॉर ईयर टू कितना आएगा guys? What will be the depreciation for year two? Tell me. Very good answer, it will be 12 divide by 9 sir, so it will be 1.33। Absolutely correct, ठीक है। तो फिर मेरा कैरिंग अमाउंट कितना बचेगा at the end of year two? 10.67। Am I right और am I right? You are right sir, ठीक है। तो ये मेरा हो गया एक्सेस, अब ये मेरा हो गया, अ, डेप्रिसिएशन वगैरह। अब मेरे को एक बात बताओ, पहले आप कितना डेप्रिसिएशन चार्ज कर रहे थे जब आपने रीवैल्यू नहीं किया था? तो सर जब हमने रीवैल्यू नहीं किया था ना, तो मैंने 1 लाख का डेप्रिसिएशन चार्ज किया था। अब जब मैं रीवैल्यू कर चुका हूं, उसको करने के बाद मेरा कितना आया है डेप्रिसिएशन? 1.33। तो पहले 1 आ रहा था, अब 1.33 आ रहा है। ज्यादा क्यों आ रहा है? बिकॉज ऑफ गेन, बिकॉज आपने फेयर वैल्यू पे लाया इसलिए आ रहा है ज्यादा, बराबर। तो अब आपको निकालना है एक्सेस डेप्रिसिएशन। तो पहले और अभी के डेप को कंपेयर करोगे तो आपको मिल जाएगा एक्सेस डेप्रिसिएशन, बराबर। तो what is the amount of your excess depreciation, पहले ये बताओ, इसका करना क्या बाद में बताऊंगा। What is the amount of excess depreciation, मैं बोलूं इट इज 0.33 लैक्स। कैसे आया सर आपको एक्सेस, कैसे आया? मैं बोलूं मैंने बस कंपेयर किया, रीवैल्यू करने के पहले कितना था डेप्रिसिएशन, तो I compare depreciation before revaluation with the depreciation after revaluation, बराबर। तो मैंने ये दो को कंपेयर किया, 1 लाख और 1.33 लैक्स, 1 लाख और 1.33 लैक्स, ये मैंने कंपेयर किया, बराबर। तो मुझे मिला एक्सेस डेप्रिसिएशन 0.33 का। एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल है सर। अब करना क्या है इसका, अब करना क्या है इसका, स्टैंडर्ड ने आपको ऑप्शन दिया है। क्या ऑप्शन दिया है कि जितना भी आपका एक्सेस डेप्रिसिएशन है, आप चाहो तो, आप चाहो तो ऑप्शनल है, इतना अमाउंट रीवैल्यूएशन सरप्लस से निकालकर, सरप्लस से निकालकर, मतलब एक अद-, एक आइटम ऑफ अदर इक्विटी से निकालकर ट्रांसफर कर सकते हो रिटेन्ड अर्निंग्स के अंदर। आप इतना एक्सेस डेप्रिसिएशन चाहो तो एक अदर इक्विटी से निकालकर दूसरे अदर इक्विटी में ट्रांसफर कर सकते हो। इसका मतलब आप चाहो तो उसको अपने सरप्लस से निकालकर आरई रिटेन्ड अर्निंग्स में ट्रांसफर कर सकते हो। मतलब अगर आपने ये ऑप्शन, ये ऑप्शनल है, ठीक है, ये कंपलसरी नहीं है, कंपनी की मर्जी है, चूज करना चाहे तो करेगा, दिस इज ऑप्शनल।
ठीक है, अगर ये ऑप्शन कंपनी ने चूज किया तो बैलेंस शीट में किस तरीके से आपका अदर इक्विटी चेंज हो जाएगा देखना प्लीज। तो पहले आपके अदर इक्विटी में रीवैल सरप्लस दिख रहा था ना 3 का, अब वो घट जाएगा 0.33 से। It will reduce by 0.33 because you are transferring from surplus to RE, so it will reduce by 0.33, it will become 2.67। और वो गिर के आपका कहां जा रहा है, रिटेन्ड अर्निंग्स में जा रहा है 0.33। तुम समझ रहे हो क्या? तो ये एक एडजस्टमेंट एंट्री है जो कंपनी चाहे तो पास कर सकता है। मुझे पता है आपके मन में क्या चल रहा है, मैं एड्रेस करूंगा, बट ये समझा क्या करना है, ठीक है। अब आपके मन में एक ही सवाल चल रहा होगा, सर क्या सेंस बना है इस बात का, क्यों किया ये, हाँ क्यों कोई चूज करेगा ये? बहुत सेंस है इस बात का, लेकिन मैं सेंस देने का कोशिश करता हूं, एक बार ट्राई करता हूं, दो बार ट्राई करता हूं, अगर लॉजिक समझ जाए तो वेल एंड गुड, वरना याद कर लेना, ठीक है। अब लॉजिक क्या सुनो, बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। मुझे बताओ ये एक्सेस डेप्रिसिएशन अराइज क्यों हुआ, व्हाई डिड इट अराइज? तो मैं बोलूं ये अराइज हुआ बिकॉज ऑफ रीवैल्यूएशन गेन। ये गेन की वजह से अराइज हुआ ना, आपको गेन आया इसलिए अराइज हुआ ना ये, ठीक है। ये गेन को हमने कहां ट्रांसफर किया, ये गेन को हमने कहां ट्रांसफर किया, ओसीआई में ट्रांसफर किया, ठीक है। क्योंकि गेन था तो गेन को तो हमको ओसीआई में ट्रांसफर करना है, तो गेन गेन बोल के तुमने ओसीआई में ट्रांसफर करवाया। अब इसी गेन की वजह से जो खर्चा बढ़ा, इसी गेन की वजह से जो खर्चा बढ़ा उसको तुम बराबर प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करवा रहे हो। ये तो भेदभाव हो गया ना, मतलब गेन गेन चिल्लाकर तुमने ओसीआई ओसीआई बोल दिया। अब इसी गेन की वजह से होने वाले जो एक्सेस खर्चा है उसको तुमने पीएनएल में ट्रांसफर करवाया, ये तो भेदभाव हो गया। क्यों? क्योंकि जब तुम गेन को ओसीआई में बुक करते हो तो ओसीआई की वजह से आपका सिर्फ सरप्लस, एक नॉन फ्री रिजर्व बढ़ता है, नॉन फ्री रिजर्व बढ़ता है, बराबर। और जब आप खर्चा ज्यादा बुक करते हो, खर्चा ज्यादा बुक करते हो तो आपका एक फ्री रिजर्व घट जाता है, आपका पीएनएल कम होता है, प्रॉफिट कम होता है, रिटेन अर्निंग्स कम होता है। तो वो बोलता है कि ये तो चीटिंग हो गई ना, गेन का लॉजिक देकर तुम ओसीआई में ट्रांसफर कर रहे हो, तो इस गेन की वजह से होने वाला जो लॉस है इसका भी इंपैक्ट कहीं ना कहीं आपके नॉन फ्री रिजर्व में आना चाहिए ना। तो वो बोलता है इसलिए तुम क्या कर सकते हो, इसलिए तुम उतना अमाउंट फ्री कर सकते हो, उतना अमाउंट एक नॉन फ्री रिजर्व से निकालकर एक फ्री रिजर्व में ट्रांसफर कर सकते हो, उतना अमाउंट आप एक नॉन फ्री रिजर्व से निकालकर एक फ्री रिजर्व में ट्रांसफर कर सकते हो। इससे होगा क्या, अपना रिटेन अर्निंग्स का बैलेंस 0.33 से बढ़ जाएगा, जो कि सही हो जाएगा ना फिर, क्योंकि आपने अननेसेसरी एक्स्ट्रा, अननेसेसरी तो नहीं बोलूंगा, बट आपने एक्स्ट्रा खर्चा बुक करके रखा था जिसकी वजह से मेरा रिटेन अर्निंग्स गिर गया था ना, तो वापस वो बढ़ा दोगे 0.33 से। ये लॉजिक है इसका, बराबर। वापस से बता दूं, लॉजिक क्या था? सिंपल, गेन आया तो गेन को ओसीआई में बुक किया, बराबर। तो उस गेन की वजह से होने वाला जो एक्सेस डेप्रीसिएशन है, कंपनी चाहे तो उसको फ्री कर सकती है उतने अमाउंट को, तो सरप्लस से निकालकर आरई में ट्रांसफर कर सकती है, सिंपल, बराबर। एक बात बता दूं आपको मैं, लॉजिक सिर्फ अभी के लिए काम आता है, एग्जाम में लॉजिक बीजिक कुछ याद नहीं आता है, ठीक है। लॉजिक अभी रेलिवेंट होता है सिर्फ लॉन्ग टर्म रिटेंशन के लिए, एग्जाम में आपको इतना ही याद रखना है, ये बात आप हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। और ये ऑप्शनल है, जिस कंपनी को ये भेदभाव फील हुआ वो कंपनी फॉलो करेगा, जिसको लगता है नहीं नहीं मेरे को तो झंझट नहीं करने का इतना, तो वो मत यूज कर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इसलिए ऑप्शनल रखा है। क्लियर ये पार्ट? अच्छा, एक और क्लैरिफिकेशन देना लास्ट, जब आप पीएनएल में ईयर टू में बुक करोगे डेप्रीसिएशन, इररिस्पेक्टिव आपने ये ऑप्शन चूज किया है कि नहीं किया है, इररिस्पेक्टिव ऑफ दैट पीएनएल में डेप्रीसिएशन 1.33 ही बुक करना। बेवकूफों की तरह यहां 1 मत बुक कर देना येड़े की तरह, यहां तो 1.33 ही बुक होएगा, ये तो एडजस्टमेंट एंट्री है, जो आप चाहो तो पास करो, नहीं चाहो तो मत पास करो, फर्क नहीं पड़ता, ध्यान रखना। Is this clear to everyone? Yes, चलो ध्यान रखना, हो गया। <coughs> This is known as excess depreciation. Okay, तो देखो क्या बोलता है, एक्सेस डेप्रीसिएशन कैसे निकालेगा, वो जो भी है, such excess can be transfer to retained earnings, this is optional. अच्छा, ये जो एक्सेस डेप्रीसिएशन है, एक और नोट लिख दो, ये सिर्फ तब रेलिवेंट है जब रीवैल्यूएशन गेन आ रहा होगा, लॉस वाले केस में रेलिवेंट नहीं है। This concept is relevant only in case of, only in case of revaluation gain. This is relevant only in case of revaluation gain. Clear? Absolutely clear, sir. मजा आ गया। इस पे एक क्वेश्चन देता हूं आपको, घर पे प्लीज ट्राई करके आना उस क्वेश्चन को, ठीक है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, I guess it is question number 5। जो मैंने आपको एग्जांपल दिया ना वो इसी क्वेश्चन के ऊपर बेस्ड है मेरे ख्याल से। एग्जांपल नंबर 5, बस इसमें एक लाइन ऐड कर देना क्वेश्चन में, ठीक है, इसमें लाइन ऐड कर देना बस। Compute excess depreciation and its treatment, assuming company opted to transfer excess depreciation. Assuming company opted to transfer excess depreciation. अभी ट्रांसफर कहां से कहां करना है वो तो आपको पता है, तो बस लाइन ऐड कर देना है। ये एक्चुअली लाइन यहां मिसिंग क्यों है? ये जब क्वेश्चन मॉडल में दिया गया ना तो रेलिवेंट कंसेप्ट के जस्ट नीचे दिया हुआ है, तो it is by default assume कि वो इसी बारे में बात कर रहा है, बट एग्जाम में आएगा तो क्लैरिटी ज्यादा रहती है क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, तो बस ऐड कर देना। Compute excess depreciation and its treatment assuming company opted for company opted to transfer excess depreciation. ठीक है, आज का अपन रेलिवेंट डिस्कशन यहीं स्टॉप करेंगे, लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती है। क्यों? एक मीठा मीठा प्यारा प्यारा रिवीजन हो जाए तो मैं बोलूं मजा नहीं आ जावे। मैं आपको अभी गारंटी देता हूं, जो भी तुमने पढ़ा है तुमको मैं सब याद करवाता हूं। देखो तुम कैसे याद करवाता हूं, यही तो मजा है। FR भी देखेगा है ना, एक के है भाई साहब, आओ इधर आओ, चलो एक रिवीजन हो जाएगा। Guys guys are you ready guys? चलो आ जाओ। So let's start the revision in 3 2 1 and go. सबसे पहला IND AS 16 नाम क्या है? नाम है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। सबसे पहला अपन ने पढ़ा था डेफिनेशन। डेफिनेशन किसका पढ़ा था अपन ने? पीपीई का पढ़ा था। क्या था पीपीई के डेफिनेशन में? वो बोलता है these are tangible items held for use, expected to be use for more than one period. अगर ये है तो वो पीपीई है। अब पीपीई में अपन ने एक और चीज पढ़ी थी, याद है वो बेरर प्लांट के बारे में? बेरर प्लांट के बारे में क्या था बेरर प्लांट? अरे याद है बायोलॉजिकल असेट का पहले अपन ने डिस्कशन किया था। वो बायोलॉजिकल असेट का मतलब क्या होता है? लिविंग प्लांट्स और अपन दोनों एनिमल्स, बराबर। अब लिविंग प्लांट्स के दो होते हैं बाइफर्केशन, बेरर नॉन बेरर। मतलब एक ऐसा प्लांट जिसका लाइफ है मोर देन 1 ईयर, उस प्लांट को हम 16 में ही कवर करेंगे। क्यों? क्योंकि ऐसा प्लांट जो एक साल से ज्यादा तुमको फल फ्रूट देने वाला है, फार्मर के लिए वो उसकी मशीन की तरह है। सिंपल, यस। उसके बाद था first point definition over. Second point was recognition criteria. हम किसी भी असेट को रिकॉर्ड कब करेंगे? जब वो दो कंडीशन मीट करेगा। सबसे पहला फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट और second cost can be measured reliably. ये दोनों कंडीशन मीट होएगा तो आप उस असेट को रिकॉर्ड कर लेना। गाइडेंस वाला पार्ट पेंडिंग है। उसके बाद था मेजरमेंट। अब मेजरमेंट होता है दो प्रकार का, एक होता है इनिशियल मेजरमेंट, एक होता है subsequent measurement. Initial measurement will always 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 be at cost, बराबर। अच्छा, अब कॉस्ट में क्या क्या आएगा? अगर आपने परचेस किया है तो purchase price less trade discount rebates, add non refundable taxes, add all the directly attributable expenses. इसमें टेस्टिंग वाला डिस्कशन याद है? टेस्टिंग का एक्सपेंस कैपिटलाइज करोगे, एक्सपेंस कमाते समय कुछ इनकम हुआ तो नेट कॉस्ट कैपिटलाइज करना। अच्छा, अगर आपकी इनकम एक्सीड कर गई तो खर्चे से, तो नेट इनकम असर की कॉस्ट से लेस कर देना। क्या क्या चीजें इंक्लूड नहीं करेगा? जो भी खर्चे असेट को रेडी करने में नेसेसरी नहीं है उसको इंक्लूड मत करना, ठीक है। उसके अलावा एक और चीज था, क्या था वो? अगर लैंड को पार्किंग साइट की तरह यूज कर रहे हो तो उसकी जो इनकम है वो जाएगी प्रॉफिट एंड लॉस में। फिर था कॉस्ट ऑफ डीकमीशनिंग, डिसमेंटलिंग। अब डीकमीशनिंग का मतलब क्या था? ऐसा खर्चा जो कुछ सालों के बाद इंकर करना है, तो कौन से वैल्यू पे कंसिडर करेंगे? कौन से वैल्यू पे कंसिडर करेंगे? आंसर करो, very good answer, present value पे कंसिडर करेंगे, बराबर। और क्योंकि आपने प्रेजेंट वैल्यू पे कंसिडर किया है, याद है एग्जांपल दिया था, अब कंसिडर तो कर लिया प्रेजेंट वैल्यू पे कॉस्ट के अंदर, है ना, लेकिन इंकर तो बाद में जाके 5 लाख ही करना है ना, तो प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर वैल्यू पे लेके जाना पड़ेगा। क्या बोलते हैं उसको प्यार से, क्या बोलते हैं उसको प्यार से? अनवाइंडिंग बोलते हैं। तो अनवाइंडिंग का टेबल बनाओ, ओपनिंग इंटरेस्ट क्लोजिंग, बस, बराबर। फिर अनवाइंडिंग की एंट्री क्या रहेगी, अनवाइंडिंग की एंट्री क्या रहेगी, जल्दी आंसर दो मुझे। अनवाइंडिंग की एंट्री क्या रहेगी? Interest to provision, interest to provision. तो अनवाइंडिंग का इफेक्ट गया पीएनएल में और एक तरफ बढ़ गया प्रोविजन, इसको पीपी के अमाउंट में कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, ठीक है। और लास्ट में जाके अपन ने पे ऑफ कर दिया। यह था डीकमीशनिंग के बारे में। उसके अलावा परचेज वाले केस में एक और चीज थी, अगर आपने कोई आइटम परचेज किया है और पैसा लेट देने वाले हो, अगर कोई आइटम परचेज किया और पैसा लेट देने वाले हो <coughs> तो उस केस में जो एक्स्ट्रा भर रहे हो उसको इंटरेस्ट कहेंगे, बराबर। उसको क्या कहेंगे? उसको इंटरेस्ट कहेंगे, ध्यान रखना। ओके, तो ये था अगर आपने असेट परचेज किया है तो। उसके बाद अगर आपने असेट सेल्फ कंस्ट्रक्ट किया है फिर क्या होगा? तो सेल्फ कंस्ट्रक्ट वाले केस में you will use the same principles as that of purchased asset, है ना। जो आपने प्रिंसिपल्स परचेज के लिए यूज किया सेम प्रिंसिपल आएगा, सिर्फ बोरिंग कॉस्ट भी ऐड हो जाएगा। बोरिंग कॉस्ट की बात अपन IND AS 23 में करेंगे। फिर आता है असेट एक्वायर किया बाय वे ऑफ एक्सचेंज। याद है क्या, अगर बार्टर में एक्वायर किया है तो एक होता है आने वाला असेट, एक होता है जाने वाला असेट। जो आउटगोइंग असेट है वो तो कैरिंग अमाउंट पे बाहर जाएगा। अब आता है इनकमिंग असेट को किस पर रिकॉर्ड करेंगे, तीन प्रेफरेंस है, fair value of asset given up plus cash paid, ये अवेलेबल नहीं है तो fair value of asset acquired, ये भी अवेलेबल नहीं है तो carrying amount of asset given up plus cash paid if any, बराबर, ध्यान रखना। उसके अलावा, उसके अलावा अगर आपके ट्रांजैक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस नहीं है, क्या नहीं है, कमर्शियल सब्सटेंस नहीं है, तो फिर एक ही प्रेफरेंस है, that is carrying amount of asset given up plus cash paid. ये ऐसा क्यों किया? क्योंकि वो चाहते हैं हम कोई प्रॉफिट बुकिंग ना करें। Very good answer Hema and Karishma, Karishma very good answer, ठीक है। ऐसा आंसर करते हुए चलने का चैट बॉक्स में मेरे को। आगे बढ़ो सर। उसके बाद एक्सचेंज की बात हो गई, फिर आता है आपने अगर असेट गवर्नमेंट ग्रांट में एक्वायर किया तब IND AS 20 में बात करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता subsequent measurement. Subsequent measurement will always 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 be at cost, बराबर, तो अपन उसको कॉस्ट पे रखेंगे। लेकिन एक और मॉडल दिया सबसीक्वेंट में, ऑलवेज मत बोलना क्योंकि एक और मॉडल अवेलेबल है, रीवैल्यूएशन मॉडल। तो इनिशियल में ऑलवेज एट कॉस्ट है, सबसीक्वेंट में ऑलवेज एट कॉस्ट नहीं है। ऑलवेज एट कॉस्ट के अलावा एक और मॉडल है रीवैल्यूएशन मॉडल। हाँ, तो कॉस्ट में क्या करते हैं अपन, कॉस्ट माइनस डेप्ट कैरिंग अमाउंट के ऊपर रखते हैं। रीवैल्यूएशन मॉडल में क्या करेंगे हम, पीपी, ओके, उसमें से लेस एक साल का डिप्रिसिएशन मिलेगा कैरिंग अमाउंट। अब उस साल की निकालते हैं फेयर वैल्यू, तो हम फेयर वैल्यू पे रखते हैं, जो भी गेन आता है वो उसी में चला जाता है, ठीक है। अब रीवैल्यूएशन मॉडल के लिए हमारे पास कुछ चीजें डिस्कस करने को। अच्छा, उसके अलावा जब भी, भी आप रिवैल करोगे ना तो अगले आने वाले सालों में डिप्रिसिएशन ये रिवाइज्ड फेयर वैल्यू पे आएगा, ध्यान रखना। हाँ, अब आता है रीवैल्यूएशन मॉडल में क्या क्या डिस्कस किया आपने, all five things we have discussed. First part frequency of revaluation, कितने बार रिवैल्यू करे, अगर वैल्यू में चेंजेस सिग्निफिकेंटली होता है तो साल में एक बार, अगर वैल्यू में चेंजेस सिग्निफिकेंटली नहीं होता है तो 3 से 5 साल में एक बार। उसके बाद ट्रीटमेंट ऑफ Cumulative depreciation on date of revaluation. अरे कितने ट्रीटमेंट है करने के लिए मेरे पास, मुझे याद नहीं आ रहा कितने ट्रीटमेंट है। अरे सर दो ट्रीटमेंट है, दो ट्रीटमेंट है, याद आ गया, याद आ गया। या तो एलिमिनेट कर देना या एलिमिनेट मत करना। अगर एलिमिनेट करोगे तब तो कारनामा बड़ा सिंपल है। कैसे करोगे एलिमिनेट? भाई डेप्रिसिएशन को करो बाहर, ग्रॉस ब्लॉक के अगेंस्ट, बराबर, और बस गेन को बुक कर लो, सिंपल। सेकंड, एलिमिनेट नहीं करना है, एलिमिनेट नहीं करना है तो मैंने कितने स्टेप बताए थे? अरे कितने स्टेप बताए थे सर? तीन स्टेप बताए थे। पहला था फाइंड द परसेंटेज गेन। कैसे? Gain divide by carrying amount मिलेगा परसेंटेज गेन। बस इसी गेन को दो अमाउंट पे अप्लाई कर देना, ग्रॉस ब्लॉक पे और डेप्रिसिएशन के ऊपर, और दोनों को इतने वैल्यू से इंक्रीज करेंगे तो ग्रॉस ब्लॉक को बढ़ाने के लिए डेबिट करेंगे, डेप्रिसिएशन को बढ़ाने के लिए क्रेडिट करेंगे, और बैलेंसिंग फिगर बाय डिफॉल्ट आपका रिवैल्यूएशन गेन आएगा। क्योंकि आपने लॉजिक भी डिस्कस किया था, इसका क्वेश्चन तो आप ही ने सॉल्व किया था, तो आपको आंसर भी आ गया था, मजा आ गया था, ठीक है। उसके बाद था revaluation to be applied to entire class of asset, same class पे सेम मॉडल लगाने का। उसके अलावा इंडस्ट्रियल बिल्डिंग, ऑफिस बिल्डिंग को अलग अलग क्लास मान सकते हो। उसके बाद था treatment of revaluation gain and loss. ये तो बहुत ही सिंपल था, जिंदगी में देखना कब रीवैल्यू कर रहे हो। अगर पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार रीवैल्यू कर रहे हो, गेन आया ओसीआई, लॉस आया पीएनएल। अगर सब्सिक्वेंटली रिवैल्यू कर रहे हो, गेन आया, तो डायरेक्टली ओसीआई मत बोलना, देखना पहले क्या था, अभी गेन पहले भी गेन, तो ये वाला गेन ओसीआई। अभी गेन पहले लॉस, तो पहले लॉस सेट ऑफ करना पड़ेगा, मतलब इस गेन को पहले to the extent of previous loss PNL में डालेंगे, जो भी बैलेंस गेन है वो ओसीआई में जाएगा। सेम लॉजिक फॉर लॉस, अगर अभी लॉस पहले लॉस तो ये वाला लॉस प्रॉफिट एंड लॉस, अभी लॉस पहले गेन तो इस लॉस को पहले गेन से एडजस्ट करो, मतलब इस लॉस को पहले ओसीआई में ट्रांसफर करो, जो भी एक्सेस लॉस है वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। इसका अपन एग्जांपल्स भी किए थे। और आखिरी एक पॉइंट था, अच्छा आखिरी के पहले एक और डिस्कस किया था, R N R. R N R में सिर्फ एक ही फर्क है, जब जिस आइटम पे आपने गेन वगैरह बुक किया था, जब वो आइटम बाहर चला जाएगा तो आर होगा तो क्या होगा, जो भी सरप्लस है वो पीएनएल में ट्रांसफर हो जाएगा, और एनआर होगा तो क्या होगा, जो भी सरप्लस है वो रिटेन्ड अर्निंग्स में ट्रांसफर हो जाएगा। सिंपल, ठीक है, इतना ध्यान रखना। पीपी वाले केस में एनआर वाला लॉजिक, लॉजिक एप्लीकेबल है। इसी के साथ लास्ट पॉइंट क्या बोलता है, transfer of surplus to retained earnings. अब यहाँ दो चीज है, एक तो कंपलसरी करना ही पड़ेगा, कब, जब पीपी बुक से बाहर हो जाएगा तब जितना भी सरप्लस का बैलेंस है वो आप रिटेन्ड अर्निंग्स में ट्रांसफर कर ही देना, ये तो आपने सीखा भी है एनआर वाले केस में। फिर आता है excess depreciation, this is optional. इसमें क्या होता है, जब आप रिवैल्यू नहीं कर रहे थे वो वाला डेप्रिसिएशन देखना, और जब रिवैल्यू कर रहे हो वो डेप्रिसिएशन देखना। आप चाहो तो जितना भी एक्सेस है उतना सरप्लस से निकालकर एक नॉन फ्री रिजर्व से निकालकर फ्री रिजर्व में ट्रांसफर कर सकते हो, आरई में ट्रांसफर कर सकते हो। ये ऑप्शनल है, और ये करने के बावजूद पीएनएल में तो डेप्रिसिएशन 1.33 ही बुक होएगा। और ध्यान रखना ये तब रेलिवेंट है जब आपको गेन आता रहेगा, तब लॉस वाले केस में रेलिवेंट नहीं है। तो इसी के साथ अपना आज का डिस्कशन होता है खत्म। एक क्वेश्चन मैंने दिया है, question number illustration number 5, practice करके आना, प्रैक्टिस किए बिना मत आना। उसके अलावा जितना मैंने पढ़ाया रिवाइज करना ही है। रिवाइज नहीं करोगे it is waste of time. मैं पहले ही बता दूं, a student who is going to clear and who will not clear, the only difference is going to be revision. आप किसी भी बच्चे से पूछ लो, पढ़ा था, वो बोलेगा मैंने पढ़ाई किया था फिर भी पास नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? एक बार पढ़ के सबका हो जाता है। Revision is the key. Revision is the difference between pass and fail. एकदम डायरेक्ट शब्दों में बोल रहा हूं, तो रिवाइज करके जरूर आना और मुझे उम्मीद है आप करोगे रिवाइज। मैं आपको रोज बोलूंगा रिवाइज करके आने के लिए, रोज आपको पूछूंगा भी नेक्स्ट डे रिवाइज किया कि नहीं किया। पहले चार पांच दिन सब करते हैं, आपको भी करना है। अब पास कौन होएगा? जो पांच दिन नहीं पूरे बैच में रिवाइज करेगा, ध्यान रखना, ठीक है। चलो, so till then thank you so much everyone, will wrap up this session, ठीक है। मैं सेशन एंड कर रहा हूँ, thank you so much, please revise and I hope आपको मजा आया रहेगा, आई होप आपको सब कुछ समझ आया रहेगा। दिल से पढ़ाने की कोशिश किया है, समझ आया तो बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। Thank you so much, see you, bye bye, take care. अच्छा अभी गाइस आपको कुछ भी क्वेरी है तो यू कैन आस्क मी, ठीक है। एक्सप्लेन एडमिन पर्पस इन पीपीई, एकदम सिंपल है। सपोज अभी मैं teaching करता हूँ तो मैंने स्टाफ रखा रखा है बहुत सारा, तो जो मेरा स्टाफ जो असेट यूज करेगा ना उसको बोलते हैं एडमिन पर्पस, ठीक है। Please show that question number five, ये है क्वेश्चन नंबर फाइव राहुल, ठीक है। चलो जिसका भी हो गया they can leave, okay. Yes Abhishek, आपके चैट विजिबल है, don't worry. What is the reason of difference between R and N R? Pranay मेरे ख्याल से ये पूछने का ट्राई कर रहे हैं, स्टैंडर्ड किस बेस पे क्लासीफाई करता है आर एन आर को, वो कहीं भी डिफाइन नहीं किया है, ठीक है। उसके लिए आपको फिर एकदम बड़ी बड़ी किताबें पढ़नी पड़ेगी जो लॉजिक वगैरह दिया हुआ रहेगा, बट अपने डिस्कशन के लिए वो रेलिवेंट नहीं है भाई, तुमको याद रखना है बस एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सर आपने कहा था कैश डिस्काउंट का ट्रीटमेंट पेमेंट में करते हैं, how explain with an example. वाह सिंपल है। अगर सपोज आपने कोई भी असेट खरीदा लाख रुपए का, ठीक है, और आपको डिस्काउंट कितने का मिला, आपको डिस्काउंट मिला सपोज टेन थाउजेंड रुपीज़ का, एक कैश डिस्काउंट मिला है, तो आपकी एंट्री क्या रहेगी? आप पीपीई को लाख रुपए पे रिकॉर्ड करोगे, लेकिन आपने कैश तो नाइन्टी थाउजेंड पे किया है, तो बाकी जो आपको डिस्काउंट मिला है वो अलग से देखिएगा पीएनएल में टेन थाउजेंड, ठीक है, okay. Sir one question, how revaluation, sir question one done by us, how revaluation gain be eighty, please clarify. Question. Dimple आप सॉल्ट एग्जांपल की बात कर रहे हो या इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात कर रहे हो, पहले वो क्लैरिफाई करो। अगर ट्वेंटी थ्री की बात कर रहे हो तो गेन का अमाउंट एटी है ही नहीं, थर्टी है। इंपेयरमेंट लॉस का डिस्कशन मोहित उसके स्पेसिफिक इंडेक्स में आएगा, इसलिए बात नहीं किया उसका, ठीक है। Sir I have doubt, asset is valued at cost initially but in subsequent it will always be at fair value, means revaluation model, why cost model is used? क्या Subsequently Hema, it is not always revaluation, company की मर्जी है, कंपनी चाहे तो कॉस्ट पे रखे, कंपनी चाहे तो रिवैल्यूएशन पे रखे, ठीक है। नेहा, रिमोट लाइकलीहुड का मतलब मैंने बताया था, जब खत्म हो जाएगा उसका लाइफ तब तो आप स्क्रैप की तरह बेच सकते हो ना। Um, what is the relevance of cost model? अरे किसी कंपनी को कॉस्ट पर रखना तो कॉस्ट पर रखेगा ना वो। Sir please decommissioning cost of asset used in production. Vasant वो चीज़ IND AS 2 में आएगा, यहाँ नहीं, ठीक है। एक बात बोल रहा हूँ वसंत, आपने मेरे ख्याल से ये क्वेरी बहुत बार पूछी मुझे, मैं क्यों नहीं आंसर कर रहा हूँ? मैंने क्या कहा था फर्स्ट डे पे, you have to trust me, है ना। तो अगर कोई भी आरटीपी का क्वेश्चन है मैं सब कराऊंगा, बट आपको उसके लिए भरोसा करना पड़ेगा मेरे ऊपर कि आकाश सर करवा देंगे। तो अगर मैं अभी उसको टेकअप नहीं कर रहा हूँ मतलब बाकी पूरा बैच रेडी नहीं है। आप वसंत पढ़ के आए हो ना FR, सब लोग पढ़ के नहीं आए ना FR, तो मैं तो ये मान के पढ़ाऊंगा ना कि किसी को कुछ नहीं आता है। अब अगर मैं ये मान के पढ़ाऊंगा लोगों को इन्वेंट्री भी पता है, पीपीए भी पता है और सब जो आप बोले वो डिस्कस कर लूंगा, तो लोगों के लिए तो बाउंसर हो जाएगा ना। तो वसंत वैसे उस केस में तो अपन थोड़े सेल्फिश लगेंगे ना ये मानकर, तो इसलिए थोड़ा भरोसा रखना वसंत, आ जाएगा वो चीज़, ठीक है। प्रोसेसिंग फी अली आप किस पे बोल रहे हो? लोन का प्रोसेसिंग फीस, तो वो भी कैपिटलाइज नहीं होएगा, ठीक है। ये 25% आप कह रहे हो डिम्पल, ये कैसे आया? सिंपल है ना, gain divide by the carrying amount, you get the percentage. अब इस परसेंटेज को कितने अमाउंट पे अप्लाई करना है? दो अमाउंट पे, एक ग्रॉस ब्लॉक के ऊपर और एक अक्यूमुलेटेड डिप्रिसिएशन के ऊपर। बस 50 और 20 अप्लाई किया। देखो एक बात तुमको हमेशा कहूंगा, तुम्हारे पास पढ़ने को 6 सब्जेक्ट है न्यू सिलेबस में, और हर सब्जेक्ट में there are more than 1000 concepts. एक कंसेप्ट पे अगर मैंने आपको स्पेसिफिक, अ, नॉलेज दिया है, स्टिक टू दैट। अगर आप एक्स्ट्रा डेप्थ में जाने का ट्राई करोगे ना, which is good if you have time, if you have time constraint, अपने आप को रिफ्रेन करो। रीजन बीइंग, डेप्थ में जाने के लिए अपन जा सकते हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर आपके पास 6 सब्जेक्ट है और 1000 कंसेप्ट है हर सब्जेक्ट में, मतलब 6000 कंसेप्ट हो गए, तुम समझो तो इतना कैसे याद रहेगा। तो stick to whatever we have discussed initially. जो डिटेल डिस्कशन है एक बार रिवाइज करोगे, दो बार रिवाइज करोगे, Queries आएगी, that is a better time of discussing it, right. चलो चलो मैं यूट्यूब स्ट्रीम एंड कर रहा हूँ, जो एप्लीकेशन पे वो डाउट पूछते रहना, ठीक है। मैं यूट्यूब की स्ट्रीम एंड कर रहा हूँ। Okay, so thank you so much everyone, YouTube वाले भी thank you so much, bye bye everyone, take care, see you.